दोस्तों ये एक ऐसी वीडियो होती है जिसके लिए सबसे ज़्यादा मैसेज मेरे पास में आते हैं कि सर ये वीडियो कब आ रही है, वीडियो कब आ रही है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर में पूरे महीने का एक जिस्ट आप लोगों को देखने को मिलता है, चाहे वो पॉलिटी हो, चाहे वो इकोनॉमी हो, चाहे वो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हो, चाहे हिस्ट्री ज्योग्राफी, जो भी इंपॉर्टेंट उसकी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन, जो भी आप लोगों से रिलेटेड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर में वो हो, तो मैक्सिमम चीज़ें जो होती हैं वो इसके अंदर आप लोगों को कवर होती नजर आती है। वीडियो की लेंथ थोड़ी ज़्यादा रहती है, इसलिए इसको सीरियस कैंडिडेट ही देखते हैं जो सीरियसली एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। एक तरीके से आप लोग समझ सकते हैं कि ये उन लोगों के लिए रहता है जो कि काफ़ी अच्छे से सीरियस होकर अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, पूरा उन्होंने अच्छे से करंट अफेयर देखा है, तो उनके लिए एक रिविजन का भी काम यहाँ पर ये करती है। तो टोटल बारह वीडियो हो जाती हैं साल की, जो कि एक अच्छे लेवल का एक कंटेंट आप लोगों के पास में रखती हैं, जिससे कि चीज़ों को आप लोग अच्छे लेवल पर लेकर चल सकते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर वीडियो है इसके अंदर में दिसंबर माह का कंप्लीट करंट अफेयर जो है वो मैं आप लोगों से यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। एक एक पॉइंट जो है वो क्रिस्टल क्लियर करते हुए चलेंगे और ये जो डिस्कशन होगा ये सेक्शन में डिवाइड होगा, ठीक है। जैसे कि आप लोगों पहले कवर, जैसे कि इंडेक्स कवर कर लिए, फिर पॉलिटी कवर कर ली, इकोनॉमी वाला सेक्शन कवर कर लिया, ज्योग्राफी साइंस एंड टेक वाला सेक्शन कवर कर लिया। तो इस तरीके से आप लोगों का सेक्शन देखने को मिलेगा। जो भी करंट में है वो मैं सारा कवर करता हुआ चलूंगा। तो ये काफ़ी प्यारी वीडियो है जो कि आप लोग अच्छे से टकटकी लगाकर देखिएगा। एक छोटा सा सुझाव है, रटने की कोशिश मत करना। जैसे मूवी देखते हैं ना आप लोग बैठ के, उसको रटते थोड़ी ना है कि यार ये डायलॉग आ गया, वाह इसको याद रख लेना है, ठीक है। तो ऐसे रटने की कोशिश मत करना, पहले फ्लो फ्लो में बस इसको सुनते हुए चलो आप लोग, क्योंकि इसके अंदर में एक महीने का पूरा आप लोगों को जिस्ट रहता है। तो अगर रटने बैठोगे तो इतना मटेरियल होता है इसके अंदर में कि आप लोगों का दिमाग जो होता है वो एग्जॉस्ट हो जाएगा। तो रटने की कोशिश कतई नहीं करनी है, समझने की कोशिश करनी है, और समझने वाली चीज़ें अक्सर इंसान रटता नहीं है और वो लंबे समय तक याद भी रहती हैं। तो ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि <clears throat> कई बार क्या करते हैं, कई सारे वीडियो स्टार्ट तो कर लेते हैं, पर जैसे ही आधी होती है, थोड़ी सी ज़्यादा होती है, वो फिर छोड़ छोड़ कर भागने लगते हैं। उनको लगता है यार इतना मटेरियल है, क्या क्या याद करेंगे, ठीक है। तो ये बेसिकली आप लोग सोच सकते हैं कि ये पेशेंस का भी काम है कि किसके अंदर धैर्य है। सिलेक्शन उसी का होता है जिसके अंदर धैर्य होता है। और नए साल में कम से कम ये भी आप लोग अपनी लाइफ में इंक्लूड करके चल सकते हैं कि और कुछ हो ना हो यार, धैर्य अपनी ज़िंदगी में जरूर लेकर आना है, ताकि आप लोग अपनी लाइफ को इंप्रूव कर सको। ओके, तो काफ़ी शानदार आज का ये डिस्कशन रहेगा। एक ही वीडियो में पूरा दिसंबर कवर करूंगा। पीछे की जो भी वीडियो छूटी हुई है उनको आप लोग जरूर देख लेना। हर साल का करंट अफेयर मैं अपलोड कर रहा हूँ, लगभग पिछले ढाई तीन साल से सारी पीछे की भी वीडियो आप लोगों को मिल जाएंगी। अगर आप लोग देखेंगे दो हज़ार इक्कीस की मिल जाएंगी और दो हज़ार बीस की भी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएंगी, और अब बाईस की होगी। तो इस तरीके से UPSC में अगर देखा जाए लगभग डेढ़ साल का करंट अफेयर पूछा जाता है, तो एटलीस्ट आप लोगों को डेढ़ साल का करंट अफेयर तो कवर करके जाना ही जाना होता है। बाकी इसके बाद में आप लोगों की श्रद्धा है, आप लोगों को इंटरेस्ट आता है तो और भी चीज़ें आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो काफ़ी डिटेल में डिस्कस करूंगा, अच्छे से एक एक पॉइंट कवर करते हुए चलेंगे। आप लोगों को नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है क्योंकि इस लेक्चर की पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाती है।
टेलीग्राम है study lover Veer के नाम से, जाकर आप लोग सर्च कर लेना। यहाँ पर डेढ़ लाख से भी ज़्यादा मेंबर यहाँ पर जुड़े हुए हैं। यहाँ पर सारी चीज़ें आप लोगों को इकट्ठी मिल जाती है। और इसी के साथ में अगर UPSC के आप लोग सीरियस कैंडिडेट हैं तो आप लोग आंसर राइटिंग ग्रुप भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आंसर आप लोगों के लिए क्वेश्चन पोस्ट किए जाते हैं और आप लोग वहां पर जाकर मैच कर सकते हैं बहुत सारे बच्चों के साथ में अपने आंसर को, ठीक है। तो ये कुछ ग्रुप हैं जो कि आप लोगों को फायदा पहुंचाएंगे। slv एक ऐसा ग्रुप है जहां पर नोट्स की फॉर्म में कई सारी चीजें आप लोगों को मिल जाती हैं। यहाँ पर आर्टिकल्स भी पोस्ट किए जाते हैं जो कि आप लोगों को काफी फायदा पहुंचाएंगे। इन तीनों ग्रुप के अलावा मैं कोई भी ग्रुप जो है वो ऑपरेट नहीं करता हूँ। ये तीन ग्रुप हैं, इसके अलावा किसी और ग्रुप में आप लोग जाते हैं तो ये आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि कई सारे ग्रुप में उल्टी सीधी हरकतें करते हुए पाए जाते हैं और यहाँ पर study lover Veer के नाम से उसको चलाते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को सतर्क रहना है इस चीज़ के लिए। तो ये थी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। आइए अब डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। तो अपनी पेटी बांध लीजिए, जो है हमारी फ्लाइट जो है, जो फ्लाइट जो है वो उड़ने वाली है, ठीक है। पूरा लैंड करेगी, पूरा अच्छे से डिस्कस करेंगे सारी चीज़ें और फिर तसल्ली में एक एक चीज़ें। पानी की बोतल लेके बैठ जाना, अगर आप लोग वन वो में वीडियो कंप्लीट करना चाहते हैं तो अच्छा है कि पानी की बोतल लेकर बैठिए ताकि चीज़ों को अच्छे से अंडरस्टैंड करते रहें, पानी पीते रहें तो माइंड का ऑक्सीजन लेवल आप लोगों का मेंटेन रहेगा। ओके, तो आइए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। I am Veer, welcome to study lover family. अक्सर ये जो सेक्शन है ये आप लोगों का जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है पेपर के अंदर में, जहां से पूछे जाते हैं रिपोर्ट, इंडेक्स या फिर अवार्ड से रिलेटेड जो न्यूज़ होती है तो वो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। और ये सेक्शन जो कि फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होता है वन डे टाइप एग्जाम में, तो इसके ऊपर मैं फोकस डालूंगा ताकि एक एक पॉइंट जो है वो आप लोगों का क्लियर होता हुआ चले। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है बहुत ज़्यादा है। डायरेक्ट आप लोगों से किसी रिपोर्ट के बारे में पूछा जाए अगर कि बताओ कि कौन सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने ये बताया कि दुनिया भर में 100 मिलियन से भी ज़्यादा लोगों को डिस्प्लेस किया गया है। डिस्प्लेस का मतलब क्या होता है कि एक जगह से दूसरी जगह पर उनको जाना पड़ गया, और वो भी फोर्सिबली, यानी कि अपनी मर्जी से नहीं, जबरदस्ती किसी न किसी रीजन से। नॉर्मली कोई इंसान एक जगह से दूसरी जगह पर क्यों जाता है? अक्सर आप लोगों ने देखा होगा, या तो एजुकेशन की बात आती है, या फिर एम्प्लॉयमेंट की बात आती है, या फिर कोई हेल्थ के बारे में भी अगर बात करें, अपना हेल्थ को अच्छा करने के लिए भी इंसान अक्सर एक जगह से दूसरी जगह पर माइग्रेट करता है। पर लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो है एजुकेशन और इसी के साथ में एम्प्लॉयमेंट। पर लेकिन लड़का और लड़की के लिए दोनों ही चीज़ें सही नहीं है। लड़कों के लिए तो अक्सर ये चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी, पर मेजर तौर पर अगर लड़कियों के डिस्प्लेसमेंट के बारे में आप लोगों से मैं बात करूं तो उनके लिए बहुत बड़ा रीज़न होता है एक जगह से दूसरी जगह पर जाने का, उनकी मैरिज यानी कि शादी। जहां पर शादी है होगी वहीं पर ही अक्सर लड़की जो है वो आप लोगों को जाती हुई नजर आती है। पर लेकिन मैं कुछ और तरीके के डिस्प्लेसमेंट के बारे में भी आप लोगों से बात करूंगा, जैसे कि इन्वायरमेंट की वजह से डिस्प्लेस हो गए लोग, वहां पर आसपास वाले रीजन में पानी भरना स्टार्ट हो गया, उसकी वजह से छोड़कर जाना पड़ गया। कहीं पर लड़ाई हो रही है, रसिया और यूक्रेन की लड़ाई जैसे, उसकी वजह से बहुत सारे लोग जो हैं इसको बोलते हैं वॉर की वजह से डिस्प्लेस हो जाना लोगों का, ये भी बहुत बड़ा रीज़न है। कॉन्फ्लिक्ट की वजह से यहाँ पर कोई एक रीजन को छोड़कर चले जाना, तो इन्वायरमेंट और वॉर की वजह से भी बहुत सारे लोग जो हैं वो दूसरे एरिया में जाते हुए नजर आते हैं। तो ये जो रिपोर्ट है किसके द्वारा प्रस्तुत की गई, तो यूएनडीपी के, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा ये रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है।
इसमें क्या बात की गई है कि अगर एंड में पहुंचे 2021 के तो 59 मिलियन जो लोग हैं वो फोर्सफुली यहाँ पर डिस्प्लेस किए गए फोर्सिबली। और यूक्रेन वॉर के पहले ये 6.5 मिलियन थे, यानी कि यूक्रेन वॉर ने इतने सारे लोगों को इधर उधर कर दिया। आप लोग समझ सकते हैं कितने सारे लोग तो हमारे देश के थे जो कि वहां से अपनी जान बचा कर आए, जैसे तैसे उनको निकाला गया। और 2050 तक का ये आंकड़ा 260 मिलियन होने वाला है, यानी कि अभी ये आंकड़ा 10 करोड़ है, 2050 तक का इसका डबल से भी ज्यादा है, यानी कि आप लोगों को यहां पर ये लगभग 21 करोड़ के करीब आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि सोचने के लिए मजबूर कर रहा है कि आने वाले टाइम में जो लोग एक जगह से दूसरी जगह पर जाते हैं उनको कैसे यहां पर देखा जाएगा। 48% यानी कि 48% तो ऐसे जो इंटरनली डिस्प्लेस होते हैं, यानी कि एक तरीके से कई जगह कम पैसा कमा रहे हैं दूसरी जगह चले गए। 24% जो हैं वो जहां से जाते हैं और जहां पर पहले थे जो चले जाते हैं दूसरी जगह पर, वो वहां पर जाकर सेम अपना अर्निंग नहीं कर पाते हैं। सोचो एक इंसान जो है यूक्रेन में वहां पर अपना स्टेब्लिशमेंट लेकर चल रहा था, उसको फोर्सफुली वहां से भागना पड़ गया लड़ाई की वजह से, और वो जाकर किसी पड़ोसी देश में रहने लगा, तो क्या ऐसा ही धंधा व्यापार वो स्टार्ट कर पाएगा? इसकी पॉसिबिलिटी बहुत कम है। अराउंड 30% लोग जो डिस्प्लेस होते हैं प्रोफेशनल रहते हैं, पर लेकिन वो अनएम्प्लॉयड रहते हैं, क्योंकि दूसरी जगह पर जाने में क्या गारंटी है कि जॉब मिल जाएगी। कोविड नाइन्टीन के चलते इतनी सारी बुरी कंडीशन हो चुकी है, ऑलरेडी लोग जो हैं वो अनएम्प्लॉयड घूम रहे हैं। तो ये जरूरी है, इसके बारे में आप लोग ध्यान रखिए कि बहुत बुरी कंडीशन यहाँ पर देखने को मिलती है। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन है ये तो हो गई रिपोर्ट के बारे में। तो अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बने रिपोर्ट के बारे में कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं, कि किसकी वजह से, कि यूक्रेन की वजह से दिक्कतें देखने को मिली, कौन कौन लोग क्या क्या दिक्कत में रहते हैं, तो वही बता दिया। अब ये रिपोर्ट प्रस्तुत कौन कर रहा है, तो टॉपिक तो कवर हो गया, टॉपिक के साथ में एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन भी आप लोगों की कवर हो जाएगी, जो क्या है, ये है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। यानी कि दुनिया में जहां जहां भी डेवलपमेंट कुछ हो रहा है उसको यहाँ पर चेक करने वाली ये ऑर्गेनाइजेशन है। और स्टार्टिंग में लगा यूनाइटेड नेशन, यानी कि यूएन का पार्ट भी है। तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये देखते हैं कि गरीबी कहाँ पर है, सस्टेनेबल इकोनॉमी को कैसे लेकर चलना है, कैसे ग्रोथ लाना है, कैसे लोगों का डेवलपमेंट करना है। तो इसलिए इससे याद रखिएगा यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के साथ में ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट ये ही प्रस्तुत करती है ऑर्गेनाइजेशन। इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को न्यूयॉर्क में देखने को मिलेगा और ये स्टेब्लिश की गई थी 22 नवंबर 1965 में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप लोगों से क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिए जाते हैं। तो इसके अंदर में अगर बात करें, ये एक तरीके से लार्जेस्ट यूएन की डेवलपमेंट एक एजेंसी एड है जो कि बहुत सारे देशों को सपोर्ट प्रोवाइड कराती है। तो इसका हेडक्वार्टर मैंने अभी बताया न्यूयॉर्क के अंदर देखने को मिलेगा। और इसकी जो ये रिपोर्ट है ये जरूर याद रखिएगा, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट इसके द्वारा प्रस्तुत की जाती है। तो इस तरीके से तैयार करते हुए चलेंगे, एक एक पॉइंट आप लोगों के माइंड में क्लियर रहेगा और कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए।
नेक्स्ट यहाँ पर बात की गई फ्यूचर ऑफ फूड, यानी कि जो खाना है उसका फ्यूचर क्या है, क्या सबका पेट हम लोग भर पाएंगे। इसके ऊपर एक स्टडी की गई फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो यहाँ पर पहले टॉपिक मैं कवर करता हूँ, फिर उसके बाद में एक ऑर्गेनाइजेशन आप लोगों की और कवर हो जाएगी, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। तो बोला यह गया कि आज की डेट में आप लोगों को पता है एक पर्टिकुलर एक जमीन का टुकड़ा है, इस जमीन के टुकड़े पर पहले खेती हो रही है, अब खेती होते होते बीच में क्या किया, खेती करनी बंद कर दी, इस पर इस पर कोई ना कोई बिल्डिंग खड़ी कर दी यहाँ पर लाकर। जैसे ही बिल्डिंग खड़ी हुई तो यहाँ पर एक ऐसी लैंड जो कि एग्रीकल्चर की जमीन थी, जहां पर ऑलरेडी जो एक तरीके से खेती बाड़ी की जा रही थी, अब वहां पर क्या हो गया, वहां पर एक बिल्डिंग खड़ी हो गई। तो इसका मतलब यह है कि खेती बाड़ी करने की जो जमीन है वो कम हो गई यहाँ पर, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। तो इसी के चलते आप लोग याद रखिएगा कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने जब ये एनालिसिस किया तो उसको पता चला कि जैसे जैसे अभी टाइम बढ़ रहा है तो पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, जो जमीन यानी कि जो लैंड है वो घटती जा रही है। इस तरीके से कैसे हम लोग इस जनता का पेट भर पाएंगे। तो अनसस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ रहेगा फ्यूचर में, एग्रीकल्चर सिस्टम को अगर ढंग से हम लोग लेकर नहीं चलेंगे। ये बात बताई गई फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। क्या होगा, गरीबी बढ़ेगी, भुखमरी बढ़ेगी, लोगों को खाने खाना नहीं मिलेगा, जियोपॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आएगी। जब खाना नहीं मिलता है और वहां पर उसका प्राइस बढ़ता है तो लोग जो है प्रोटेस्ट करते हैं। बहुत सारी चीज़ों की स्कार्सिटी कमी लगेगी, खाने की कमी लगेगी, आगे चलकर एक पीने लायक पानी की कमी लगेगी, बहुत सारी चीज़ें डिग्रेड हो रहे हैं रिसोर्सेज, जैसे ज़मीन हम लोग उसको पोल्यूट कर रहे हैं, हवा को पोल्यूट कर रहे हैं, पानी को पोल्यूट कर रहे हैं, हर जगह प्रदूषण फैला रहे हैं हम लोग, चाहे ज़मीन हो, चाहे हवा हो और चाहे पानी हो। इस तरीके से आने वाले टाइम में सही चीज़ें नहीं रहेंगी अगर इसी तरीके से बढ़ते रहे। क्लाइमेट चेंज के बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो ये तो एक ऐसा मुद्दा हो गया है, हम लोग खुद भी प्रतिज्ञा ले चुके हैं कि 2070 तक कार्बन एमिशन को जीरो करेंगे। और एग्रीकल्चर के ऊपर तो डायरेक्ट इंपैक्ट डालते हैं। टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ जाए किसी एरिया में तो जो खेती एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में होती है अब वो खेती वहां पर होनी बंद हो जाएगी, तो डायरेक्ट इंपैक्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो आने वाले टाइम में भूखे मरेंगे लोग अगर ये ऐसे ही चलता रहा। तो the future of food and agriculture अगर पूछा जाए तो drivers and triggers for transformation किसके द्वारा प्रस्तुत की गई है रिपोर्ट, तो ये की गई है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो इंपॉर्टेंट है, पहले तो आप लोग ये याद रखिएगा, ठीक है। अब एक ऑर्गेनाइजेशन भी आप लोगों की कवर हो जाएगी, इससे आप लोगों के डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं। जैसे फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ये अकेली रिपोर्ट नहीं प्रस्तुत करते हैं जो ऊपर बताया, ये इस तरीके से बहुत सारी रिपोर्ट आप लोगों को देखने को मिलेगी। The state of world fishery and aquaculture, ये report, state of the world forest report, state of the food security and nutrition report, the state of the food and agriculture, state of agriculture commodity और वर्ल्ड फूड प्राइस इंडेक्स, ये प्रस्तुत की जाती है। ये जो पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन है क्यूबिक कनाडा में इसका हेडक्वार्टर है। 16 अक्टूबर को ये बनाई गई थी, इसीलिए वर्ल्ड फूड डे भी हम लोग 16 अक्टूबर को ही सेलिब्रेट करते हैं। 1945 में इसको बनाया गया था, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक चीजें, हेडक्वार्टर इसका इटली में है, बनाया गया था कहां पर इसको, क्यूबिक कनाडा के अंदर में। मैंने शायद ये बोलते ना कि कनाडा में बनाया था, नहीं, बनाया गया था इसको बेसिकली बनाया गया था कनाडा में और हेडक्वार्टर है इसका इटली के अंदर, रोम के अंदर में। डायरेक्टर जनरल कौन है ये आप लोग बताइए। और इसका जो बेसिकली मोटो है लेट देयर बी ब्रेड, यानी कि कम से कम लोगों के पास में खाना होना चाहिए, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछूंगा, अभी एक देश के द्वारा अपने यहाँ पर वेंडिंग मशीन स्टार्ट की गई कि किसी को रोटी चाहिए तो कम से कम इंसान को खाने के लिए रोटी मिले, कौन से देश के द्वारा उसको स्टार्ट किया गया था ये आप लोगों को बताना है। तो देखता हूँ किस किस को याद है, जो रेगुलर वीडियो आती है उसमें मैंने आप लोग को डिटेल में पढ़ाया था। ये जो न्यूज़ कवर करने का बेसिक पर्पज यहाँ पर है कि एक ऑर्गेनाइजेशन और आप लोगों की कवर होगी और यहाँ पर रिपोर्ट है कि वर्ल्ड बैंक के द्वारा बताया गया कि अभी फिलहाल जो है वो ग्रोथ कैसा रहने वाला है। तो ग्रोथ तो देखो यार ये ऊपर नीचे होता रहता है, अभी इन्होंने बताया 6.6 होगा, कुछ दिनों बाद में दिखेगा कुछ और कंडीशन खराब हो गई, लॉकडाउन लग गया, तो फिर ये इसको बेसिकली घटाते हुए नजर आएंगे। कहीं पर मानसून कम हुआ, एक्सपोर्ट इंपोर्ट में कोई कमी आई, किसी के साथ में किसी की लड़ाई हो गई, या रसिया और यूक्रेन जैसी कोई कंडीशन बन गई, फिर घटाते बढ़ाते हुए नजर आएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, पर वर्ल्ड बैंक इंपॉर्टेंट है और इसके द्वारा कौन कौन सी रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है वो इंपॉर्टेंट है। जैसे कि the human capital index, world development report, ease of doing business, ये इसने रिपोर्ट प्रस्तुत करनी बंद कर दी क्योंकि इसके अंदर में बहुत सारी कमियां और खामियां देखने को मिल रही थी। ग्लोबल इकोनॉमी और प्रोस्पेक्ट ये यहां पर प्रस्तुत किया जा रहा है। तो ये चार रिपोर्ट के नाम याद रखिएगा क्योंकि ये पब्लिश बंद की गई अभी करनी, तो क्वेश्चन बन सकता है इस रिपोर्ट के बारे में भी कौन प्रस्तुत करता है, ठीक है। ये स्टेब्लिश की गई 1944 में ब्रेटन वुड, जो जो बेसिकली ब्रेटन वुड आप लोगों को कॉन्फ्रेंस देखने को मिलेगी जिसमें वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ दोनों बनाए गए थे। 189 मेंबर है, वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। तो ये बेसिक चीजें हैं। तो वर्ल्ड बैंक और ये आईएमएफ इसलिए बनाए गए ताकि दुनिया में जो एक तरीके से खासकर लोग जो हैं गरीबी की वजह से, भुखमरी की वजह से किसी की आपस में लड़ाई ना हो, चीजें एक तरीके से एक्सट्रीम लेवल पर न पहुंचे और सिचुएशन बनी रहे कि आगे चलकर वर्ल्ड वॉर जैसी सिचुएशन न बने, तो इसलिए यहाँ पर ये ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाती है, ठीक है। तो ये इसकी बेसिक इंफॉर्मेशन है आप लोगों के सामने। एक रिपोर्ट यहाँ पर मलेरिया के बारे में बताई डब्ल्यूएचओ के द्वारा, बोला गया कि मलेरिया के जो केसेस हैं और जो डेथ है वो स्टेबलाइज हो रही है कोविड नाइन्टीन डिसरप्शन के बाद में। यहाँ पर अब चीजें कुछ नॉर्मल होती है आप लोगों को नजर आ रही है। तो द वर्ल्ड मलेरिया रिपोर्ट किसके द्वारा प्रस्तुत की गई ये याद रखिएगा। ये रिपोर्ट प्रस्तुत की गई वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। मलेरिया एक मच्छर जनित बीमारी होती है जिसमें यहाँ पर जो डिजीज होती है वो बेसिकली आप लोगों की बॉडी में पहुंचती है, मॉस्किटो बोर्न जो ब्लड डिजीज जो कि प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ, ये स्प्रेड की जाती है फीमेल एनोफिलीज जो कि यहाँ पर मच्छर होता है उसके तरीके से, और ये काफी लार्ज स्केल पर हमारे रीजन में ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में देखने को मिलती है। अच्छी बात यह है कि इसको क्योर किया जा सकता है। ग्यारह देश ऐसे हैं जिनमें से पांच के ऊपर सबसे ज्यादा बर्डन रहता है, जैसे Democratic Republic of Congo, Ghana, India, Niger और यूनाइटेड रिपब्लिक ऑफ तंजानिया। तो यहाँ पर हालांकि जो डेथ है वो भी डिक्लाइन होता हुआ नजर आ रहा है। इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जो डेथ है यहाँ पर अगर आप लोग ध्यान से नोटिस करेंगे छह लाख उन्नीस हजार के करीब आप लोगों को यहाँ पर 2021 में, छह लाख पच्चीस दो हज़ार बाईस में, पांच लाख बेसिकली अड़सठ हजार दो हजार उन्नीस में, बीस में, ठीक है। तो ये 19, 20 और 21 का डेटा आप लोगों के सामने, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर कितने केसेस जो हैं वो अलग अलग रीजन में आप लोगों को देखने को मिलेगा मलेरिया के। ये डेथ है और ये केसेस है। तो केसेस बहुत ज़्यादा हुए, जैसे दो सौ सैंतालीस मिलियन 2021 में, 245 मिलियन 2020 में और 232 मिलियन 2019 में। डिफरेंट चीज़ क्या है यहाँ पर वो आप लोगों को देखने को मिलेगी कि यहाँ पर अगर रिपोर्ट के हिसाब से आप लोग बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा केसेस जो है 2021 में आए, पर लेकिन डेथ जो है 2021 में कम हुई है। 2000 अगर बात करें यहाँ पर, अगर आप लोग देखते हैं 2020 के कंपेयर में 20 में केस जो है वो कम है, पर लेकिन 20 में डेथ जो है वो ज़्यादा हुई है। तो ऐसे भी आप लोग यहाँ पर इसको समझ सकते हैं रिपोर्ट को कि क्या क्या दिक्कतें देखने को मिलती हैं। डब्ल्यू एच ओ एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके बारे में मैं बहुत बार आप लोगों को पढ़ा चुका हूं। आप लोगों को ये बताना है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो कि 7 अप्रैल को बेसिकली बनाई गई थी, तो वर्ल्ड हेल्थ डे जो है वो किस डेट में सेलिब्रेट किया जाता है। इसका एक आप लोगों को हेडक्वार्टर जो है रीजनल हेडक्वार्टर इंडिया में न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा। छह इसके रीजनल हेडक्वार्टर है, जैसे कि आप लोगों को पता है, जैसे यहाँ पर कोंगो के अंदर में है, अफ्रीका के अंदर में, यूरोप के अंदर में Denmark, South East Asia New Delhi के अंदर में, ईस्टर्न मेडिटेरेनियन इजिप्ट के अंदर में, वेस्टर्न पैसिफिक फिलीपीन के अंदर में और America Washington DC. World health report, global nutrition report, world vision report, ambient air quality report और world report on harnessing. Basically ये रिपोर्ट जो है इसके द्वारा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा प्रस्तुत की जाती है। तो रिपोर्ट ऐसी चीज है जहां से फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है। एक और बात यहां पर बताई गई अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कि एक्सट्रीम वेदर इवेंट जो होते हैं, कहीं बाढ़ आ गया, कहीं आप लोगों को यहां पर साइक्लोन देखने को मिल रहा है, कभी सुने हैं कि सुनामी वहां पर आ जाती है, ठीक है, तो इसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतें देखने को मिलती है। तो global analysis and the assessment of sanitation and drinking water जो रिपोर्ट है वो किसके द्वारा पब्लिश की गई, तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा प्रस्तुत की गई और इसी के साथ में यूएन वाटर के साथ में मिलकर, यानी कि इन दोनों ने ये रिपोर्ट प्रस्तुत की जिसके बारे में पता चला कि कहां कहां पर आज की डेट में साफ सफाई की कमी है और ड्रिंकिंग वाटर यानी कि पीने लायक पानी भी यहां पर नहीं मिल पा रहा है। तो ये बातें इस रिपोर्ट से निकलकर यहां पर आती हैं। और ये जो शब्द आप लोगों को देखने को मिल रहा है ना, इसको बोलते हैं वाटर सैनिटेशन एंड हाइजीन। तो वाटर इसका पानी हो गया, सैनिटेशन और हाइजीन साफ सफाई आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, अगर इनको हम लोग छोड़ दें बहुत सारी बीमारियां आप लोगों को लगती नजर आएंगी। तो इसलिए वाटर सैनिटेशन और हाइजीन जो है वो इंपॉर्टेंट चीज है, उसके ऊपर फोकस देना भी काफी ज्यादा जरूरी है। नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज आप लोगों को देखने को मिलेगी, खासकर जिसके बारे में कोई बातें नहीं करता है, जो एक बिलियन से भी ज्यादा जो पोरेस्ट कंट्री हैं लगभग लोग उनको इफेक्ट करती है। एक 49 कंट्री के अंदर में। 2.4 बिलियन लोग जो हैं उनको प्रॉपर साफ सफाई देखने को नहीं मिलती है, जिसकी वजह से बीमारी रहती है। प्रॉपर पानी नहीं मिल पाता है, सोर्स इधर उधर से पानी लेकर आना पड़ता है। और इसी के साथ में ओपन डेफिकेशन में लगभग 946 मिलियन लोग आप लोगों को, यानी कि चौरानवे करोड़ लोग दुनिया में खुले में शौच करते हैं आज की डेट में भी। हमारे देश में स्वच्छ भारत मिशन के बाद में चीज़ें कम हो गई हैं, पर लेकिन दुनिया में अभी भी केसेस देखने को मिलते हैं। तो वो जो यहाँ पर है यानी कि वाटर सैनिटेशन एंड हाइजीन, ये काफ़ी क्रिटिकल है, खासकर ऐसी बीमारियों को ठीक करने में जो कि आज के डेट में यहाँ पर इस गंदगी की वजह से फैलती हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल टोटल मिलाकर सत्रह हैं, उसमें से जो एक गोल है छठा, वो क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन के बारे में बात करता है। मैंने डिस्कस भी किए हैं आप लोगों से, तो जरूरी है यहाँ पर इस गोल के ऊपर फोकस देना। तो कितने सारे लोग क्या क्या प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं ये आप लोगों को यहाँ पर समझना पड़ेगा। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, कितने बच्चों की डेथ हो रही है यहाँ पर ईयरली, कितने यहाँ पर बेसिकली चीज़ें यहाँ पर खत्म हो रही हैं, तो ये सारा बताया इंडिया के अंदर में, और डायरिया की वजह से क्या क्या दिक्कतें देखने को मिल रही हैं। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो कि इंडिया के अंदर आप लोगों को दिक्कतें देखने को मिल रही है। अट्ठारह प्रतिशत वर्ल्ड की पॉपुलेशन हमारे पास में है, ये समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये समझिए यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। और पानी जो है लगभग ओनली चार परसेंट है दुनिया का, तो कैसे काम चलेगा। नियरली जो नियरली पाँच सौ मिलियन के करीब जो लोग हैं वो आप लोगों को यहाँ पर सूखे में रहते हुए देश के नजर आते हैं। तो कहाँ से हम लोग पानी लेकर आए? अपने देश की पॉपुलेशन में यहाँ पर बहुत सारी दिक्कतें देखने को मिल रही हैं। बीस प्रतिशत के करीब पॉपुलेशन जो है वो स्टेट के अंदर में रहती है जहां पर अभी भी डिक्लेयर किया गया कि ओपन डेफिकेशन फ्री, ठीक है। तो ऐसे यहाँ पर हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ओपन डेफिकेशन करते हैं। वन बाई फिफ्थ जो चाइल्ड है उनकी डेथ होती है डायरिया की वजह से, ये कंडीशन आप लोग देख, देख सकते हैं। और ये आज के डेट में बहुत बुरी कंडीशन है। ये अगर बात करेंगे आप लोग यहाँ पर तो इनके ऊपर फोकस देना जरूरी है। तो हेल्थ अगर सैनिटेशन सफाई सुरक्षा रहेगी तो ये सिचुएशन को हम लोग सुधार पाएंगे। तो कौन बताता है हेल्थ वगैरह के बारे में बातें? डब्ल्यू एच ओ। डब्ल्यू एच ओ के बारे में अभी मैंने आप लोगों को बताया था बेसिक इंफॉर्मेशन, ठीक है। एक इंडेक्स है जिसको बोलते हैं सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स, यानी कि सोसाइटी में कैसी प्रोग्रेस हो रही है उससे रिलेटेड इंडेक्स है। तो स्टेट और जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई गई है ई ए सी पी एम के द्वारा। ई ए सी पी एम क्या है अब आप लोगों को ये पता होना चाहिए। इसको बोलते हैं economic advisory council to prime minister, यानी कि एक इकोनॉमिक एडवाइजरी जो प्राइम मिनिस्टर को यहाँ पर एडवाइस करती है उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है। तो ये तीन बेसिक मुद्दों पर बात करती है। एक तो बेसिक ह्यूमन नीड क्या है, इसी के साथ में उनकी वेलबींग के बारे में और क्या-क्या उनके पास में अपॉर्चुनिटी है। तो इसमें पौंडीचेरी के द्वारा अभी यहाँ पर हमारे देश के अंदर में टॉप किया गया, ठीक है। लोवेस्ट झारखंड और बिहार में आप लोगों को देखने को मिला, जिनकी खस्ता हालत रहती है लोगों की, तो झारखंड और बिहार में सबसे ज्यादा खस्ता है इस रिपोर्ट के हिसाब से।
बेसिक ह्यूमन नीड जो है वो गोवा, पुदुचेरी और लक्षद्वीप, चंडीगढ़ में अच्छे से पूरी हुई। फाउंडेशन ऑफ वेल बीइंग में मिजोरम, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख और गोवा है। और इन्वायरमेंट क्वालिटी के हिसाब से मिजोरम, नागालैंड और मेघालय है। अपॉर्चुनिटी सबसे अच्छी तमिलनाडु में मिलती है। और टोटल टॉप बेस्ट परफॉर्मिंग में आप लोगों को अगर बात की जाए डिस्ट्रिक्ट में तो आइजोल मिजोरम, इसके सोलन हिमाचल प्रदेश और शिमला ये हिमाचल प्रदेश, तो ये टॉप परफॉर्मिंग डिस्ट्रिक्ट है। तो याद रखिएगा किसके द्वारा प्रस्तुत की गई, तीन एरिया को ये काउंट करके चलते हैं और कौन कौन यहां पर कहां पर है, ये एक बेसिक इंफॉर्मेशन मैंने आप लोगों को बता दी, ठीक है। तो ये हो गया इस टॉपिक का झटमंगनी पटबिहा। फूड के बारे में कि कौन भूखा है, कितने सारे लोग जो हैं उसके बारे में इनिशिएटिव स्टार्ट किए गए हैं हमारे देश के अंदर में। अगर कोई आप लोगों से पूछे तो एक ही स्लाइड के अंदर में बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई गई है। जैसे हमारे देश में इनिशिएटिव क्या है भूखमरी को और जो मेल न्यूट्रिशन यानी कि कुपोषण को मिटाने के लिए, तो ईट राइट इंडिया मूवमेंट, पोषण अभियान, प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना, food fortification, national food security act, mission Indradhanush, integrated child development scheme, amendment किया गया इसेंशियल कमोडिटी एक्ट के अंदर में, make India trans fat free, international year of millets, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, ठीक है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा हमारे इनिशिएटिव हैं। कुछ various report, world food programme जो है ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, future of food and agriculture by ये एफएओ के द्वारा, ग्लोबल हंगर इंडेक्स मैंने बताया था, state food security F S A F S S A I के द्वारा, और प्रोमिस एंड रियलिटी जो रिपोर्ट है यहाँ पर ये टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के तहत यहाँ पर बात की जाती है हमारे देश में। तो ये कुछ ऐसी बेसिक चीजें हैं जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। तो एक ही स्लाइड में इकट्ठे मिल गई एक जगह। हमारे देश में किस तरीके से सिटी कितनी सुंदर है और उनके लिए फाइनेंस के बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो उससे रिलेटेड यहाँ पर ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है। तो सिटी फाइनेंस रैंकिंग 2020-22 और इसी के साथ में सिटी ब्यूटी कंपटीशन, ये इसी से रिलेटेड है कि सिटी को कितना अच्छा हम लोग बना सकते हैं। क्योंकि सोचो अगर एक सिटी अच्छी होगी, दूसरी सिटी से जब कंपेयर करेंगे तो उनके अंदर भी कॉम्पिटिशन आएगा कि हाँ यार हमको भी अपनी सिटी जो है वो अच्छी बनानी है। तो इसके चलते एम ये है कि कैसे हम लोग इनको अच्छा लेकर चल सकते हैं। तो इसके चलते यहाँ पर इंप्लीमेंट की बात की जा रही है म्युनिसिपल फाइनेंस रिफॉर्म के बारे में। तो रिसोर्स मोबिलाइजेशन, एक्सपेंडिचर परफॉर्मेंस और फिस्कल गवर्नेंस, ये तीन एरिया तो कम से कम एटलीस्ट आप लोगों को याद रखने हैं, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है अगर आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जाएं। सिटी ब्यूटी कंपटीशन के बारे में जब आप लोगों से बात की जाती है तो ये एक तरीके से ब्यूटिफिकेशन की बात की जा रही है सिटी की, जैसे कि एक्सेसिबल है, एमिनिटीज है, एक्टिविटी, सुंदरता, इकोलॉजी, ये सारी चीजें देखी जाती है। आप लोग किसी सिटी में घूमने जाते हो तो आप लोगों को लगता है वाह यार कितना ग्रीनरी थी वहां पर, उसका ट्रांसपोर्टेशन यार कितना शानदार था, मतलब वहां पर सब कुछ साफ सफाई थी, कितनी क्लीन सिटी थी वो। तो ये आप लोग समझ सकते हैं। तो आप लोगों का एक परसेप्शन बनता है उस एरिया को देखकर जब हम लोग इस तरीके से बातें करते हैं। तो बेसिक है ये, कुछ भी कंफ्यूजन इसको लेकर नहीं होना चाहिए और अगर होगा तो उसको दूर करना है, ठीक है। तो ये है यहाँ पर इस रैंकिंग के बारे में बात की हमने।
साइंस एंड टेक्नोलॉजी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया होता है जहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं। अगर करंट कोई भी ऐसी चीज़ होती है न्यूज़ में जिसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, तो थोड़ा सा अच्छे से कवर करेंगे एक एक पॉइंट ताकि माइंड में क्लियर हो जाए। ओके, आप लोगों को पता है फीफा वर्ल्ड कप जो है एक ऐसा गेम होता है जो कि दुनिया में सबसे ज़्यादा लोगों के द्वारा देखा जाता है, यानी कि इससे ज़्यादा शायद ही कोई ऐसी चीज़ है जो गेम है जो दुनिया में देखा जाता है, जितना लार्ज स्केल पर फीफा वर्ल्ड कप देखा जाता है। किससे रिलेटेड होता है ये? तो ये फुटबॉल से रिलेटेड होता है। इस पर्टिकुलर वर्ल्ड कप के बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा। आप लोग बोलोगे सर आप तो बोले थे साइंस एंड टेक्नोलॉजी, ये गेम में स्पोर्ट में कहाँ पहुंच गए? <laughs> ठीक है, तो साइंस पर ही आ रहा हूँ अभी फिलहाल। पहले आप लोगों को ये बताना है कि फीफा वर्ल्ड कप किसके द्वारा जीता गया। ठीक है, मैं बता देता हूँ, हल्का क्वेश्चन है, अर्जेंटीना के द्वारा। थोड़ा सा टफ आप लोगों से पूछता हूँ, किसको हराकर यहाँ पर अर्जेंटीना जीता, ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिए। अभी क्या मैं बात करूंगा यहाँ पर, मैं बात करूंगा आप लोगों से SAOT के बारे में। फीफा के अंदर में अभी एक टेक्नोलॉजी यूज की गई जिसको बोला गया SAOT, यानी कि सेमी ऑटोमेटेड ऑफसाइड टेक्नोलॉजी। क्या थी मतलब ये? देखिए कई बार क्या रहता है, आप लोगों ने देखा होगा कि क्रिकेट के अंदर में जब कोई दिक्कत होती है तो थर्ड एम्पायर के बारे में बातें करते हैं कि हाँ भाई साहब बताओ, उसको टेक्नोलॉजी के थ्रू देखो। ऐसा ही इसके अंदर में एक सिस्टम क्रिएट किया जाता है ताकि चीज़ों को पहचाना जा सके। सबसे बड़ी बात तो यह है कि कोई त्रुटि ना देखने को मिले। और दूसरा देखिए, जब रात में कई मैच खेले जाते हैं तो कई बार कभी बॉल की परछाई तो कभी इंसान की परछाई आप लोगों को देखने को मिलती है, उसका भी थोड़ा सोल्यूशन निकाला जा सके। तो इसमें यहाँ पर कई बार सही से डिसीजन नहीं हो पाते हैं, तो यहाँ पर टोटल मिलाकर बारह कैमरे यहाँ पर लगाए जा रहे हैं। ठीक है, तो ये ये कैमरे जो है ताकि चीज़ों को ढंग से आइडेंटिफाई किए जा सके। तो ये एक तरीके से आप लोगों को कैमरे यहाँ पर देखने को मिलेंगे सेटअप, ताकि अलग अलग पॉइंट पे चीज़ों को आइडेंटिफाई किया जा सके। इसी के साथ में यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सॉफ्टवेयर भी यूज़ किए गए और बेहतरीन डिसीजन देने के लिए, ताकि सिचुएशन को जो है और बेहतर तरीके से यहाँ पर इंप्लीमेंट किया जा सके। तो छोटा सा क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लेंगे कि किस पर्टिकुलर गेम के अंदर में SAOT use किया गया, और इसकी फुल फॉर्म भी आप लोगों को पता रहेगी तो आसानी से आप लोग यहाँ पर बता पाएंगे। तो ये है सेमी ऑटोमेटेड ऑफसाइड टेक्नोलॉजी। तो इसके बारे में कम से कम एक हल्का सा आइडिया रखेगा और ज़्यादा टेक्निकल इशू में घुसने की जरूरत नहीं है, एक जनरल इन्फॉर्मेशन आप लोग इसके बारे में होनी चाहिए। ओके, साइंस एंड टेक में फिलहाल मून यानी कि चंदा मामा जो है वो बहुत ही फेवरेट बने हुए हैं सबके। जो भी देखो चंदा मामा के बारे में बात करता है। अभी यहाँ पर जो है जापान चंदा मामा के बारे में बात कर रहा है, इंडिया ऑलरेडी चंद्रयान मिशन पे चंदा मामा के बारे में बातें कर रहा था। अभी क्या मुद्दा हुआ है वो समझ लेते हैं। जापान के स्पेस जो है साइंटिस्ट उनके द्वारा यहाँ पर स्टार्टअप आई आई स्पेस जो है वो लॉन्च किया गया है यहाँ पर। ये पर्टिकुलर एक प्राइवेट ऑन लैंडर M1 आप लोगों को देखने को मिलेगा जो कि मून पर एक तरीके से छोड़ा जा रहा है। ये है बेसिकली किसके तहत यहाँ पर, ये हकुटो आर मिशन। तो आप लोगों से पूछे H A K U T O R mission, Hakuto R mission किसका है, तो याद रखिएगा जापान का है। इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है यहाँ पर, ये मिशन लॉन्च किया गया है स्पेस एक्स का जो फोल्कन नाइन रॉकेट है उससे, यानी कि स्पेस एक्स जो कि इलोन मस्क की कंपनी है उसके रॉकेट से इसको लॉन्च किया गया है। तो ये याद रखिएगा, ये चांद के ऊपर स्टडी यहां पर करेगा। तो बेसिकली मिनिमम फ्यूल में यहां पर ये भेजा गया है, मनी सेव की जाएगी यहां पर। स्लो और लो एनर्जी पाथ जो है वो इसके द्वारा फॉलो किया गया है। तो ये इसके फीचर है। <coughs> तो ये तो किसका मिशन हो गया, ये हो गया बेसिकली जापान का। हमारा कोई मिशन है? जी हाँ, चंद्रयान। चंद्रयान पहला भेजा था हम लोगों ने 2008-9 में, फिर अभी यहाँ पर भेजा दूसरा। ये किस साल में भेजा बताइएगा। अभी यहाँ पर अगर बात करें, कई सारे देश चंद्रमा पे यहाँ पर अपने पैर रख रहे हैं, जैसे कि यूएई के द्वारा यहाँ पर भेजा गया मून मिशन, ठीक है। इसी के साथ में नासा के द्वारा अर्थमेटिस जो यहाँ पर बेसिकली मिशन है जो रिसेंटली अभी न्यूज में था। लूनार इवैक्यूएशन सिस्टम एस ये यहाँ पर असेंबली यूएसए का, चेंग ई फाइव ये चाइना का। तो कई सारे मिशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। मून मिशन जो यूएई का है उसका नाम आप लोगों को बताना है, इसलिए मैंने नहीं लिखा है, बहुत बार डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है। तो उसको सर्च करना, देखता हूँ कौन कौन इसका सही आंसर देता है। ओके, तो इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए बस। एक बच्चे के अंदर क्या क्या चीजें हैं ये उसके पापा के अगर डीएनए को निकाला जाए तो पता लगाया जा सकता है। इसी के साथ में बच्चे का डीएनए लेकर ये पता लगाया जा सकता है कि उसका बाप कौन है। ऐसे ही यहां पर मैं आप लोगों से बात करूंगा एक एस्टेरॉयड के बारे में जिसको बोलते हैं यहां पर राइगू। ये जो एस्टेरॉयड है, पहले तो आप लोग ये पता होना चाहिए कि एस्टेरॉयड जो होता है वो क्या किस तरीके से आप लोगों को चीजें देखने को मिलती है। तो एस्टेरॉयड की जो स्ट्रक्चर है यहाँ पर क्रस्ट, मेंटल कोर कुछ ऐसे पैटर्न में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है। और एक एस्टेरॉयड बेल्ट जिसके बारे में अक्सर कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कहां पर पाई जाती है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगर आप लोगों से कोई क्वेश्चन पूछे तो ये आप लोगों से पूछा जा सकता है कि जो एस्टेरॉयड बेल्ट होती है वो किस किस के बीच में पाई जाती है, ठीक है। तो आप लोग बताइए किस किस के बीच में पाई जाती है। जैसे यहाँ पर मार्स हो गया, ठीक है, ऊपर क्या आप लोगों को देखने को मिल रहा है, यहाँ पर क्या हो गया, अगर इसके बारे में आप लोगों से पूछे क्वेश्चन का आंसर एक साइड से आप लोग बताइए। एस्टेरॉयड बेल्ट जो है वो काफी इंपॉर्टेंट होता है, जहां पर छोटे छोटे ये इस तरीके के टुकड़े पाए जाते हैं। उसमें से एक एस्टेरॉयड जो है वो अभी यहां पर हाथ लगा, डिस्कवर किया गया था 1999 में। तो अभी यहां पर ये बेसिकली LINER प्रोजेक्ट जिसको बोलते हैं Lincoln near earth asteroid research. देखिए अगर कोई एस्टेरॉयड हम लोग को मिल जाता है, इसका मतलब है कि कभी ना कभी पृथ्वी का पार्ट रहा होगा, टूटा फूटा होगा, तभी इधर उधर घूम रहा है। तो इससे हम लोग पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में एक एनालिसिस यहां पर कर सकते हैं, अर्थ के बारे में अंडरस्टैंडिंग हमारी बढ़ती है। तो एक एस्टेरॉयड जो होता है वो एक माइनर प्लैनेट होता है जो कि टूट कर इधर उधर चला गया, तो एक पर्टिकुलर समूह होता है उसका एक पार्ट आप लोग इसको बोल सकते हैं, ठीक है। इरेगुलर शेप में पाए जाते हैं यहाँ पर, जो कि आप लोग यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो अभी ये आप लोगों से पूछा जाए ये एस्टेरॉयड जो है ये पाया गया है, तो एस्टेरॉयड बेल्ट के बारे में कोई पूछे तो कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए, किस प्रोजेक्ट के तहत पता चला, कब इसको डिस्कवर किया गया था इस प्रोजेक्ट के द्वारा, और अभी यहाँ पर इसकी स्टडी के बारे में हम लोग बातें कर रहे हैं। ओके, केमिस्ट्री में दो शब्द आप लोगों ने कई बार सुने होंगे, एक को बोलते हैं फिजन और एक को बोलते हैं फ्यूजन। तो फिजन और फ्यूजन में डिफरेंस क्या है पहले आप लोग बताइए, फिर मैं आप लोगों को समझाता हूं ताकि आप लोगों के माइंड में इसको लेकर कोई भी डाउट न रहे।
अब तक अगर बात करें, हम लोग एक टेक्नोलॉजी पर काम करते हैं जिसको बोलते हैं फिजन। फिजन में क्या होता है, जो एक लार्ज एटम रहता है वो स्प्लिट हो जाता है यहाँ पर दो या फिर दो से ज्यादा एटम्स के अंदर में, यानी कि लार्ज जो रहेगा वो छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा, इसको फिजन बोलते हैं। जब यहाँ पर ये होता है इस तरीके का प्रोसीजर, तो यहाँ पर न्यूक्लियर एनर्जी आप लोगों को देखने को मिलती है, वो निकलती है और उसका इस्तेमाल हम लोग कई जगह करते हैं, कंट्रोल कर कर भी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, हमारे न्यूक्लियर पावर प्लांट के अंदर भी आप लोगों को देखने को मिलता है। पर लेकिन जब इसके दूसरी साइड में हम लोग जाएंगे, ये हो गया F I double S I O N, तो ये क्या हो गया, ये हो गया फिजन, यानी कि एक तरीके से चीजों का टूटना। पर लेकिन दूसरी साइड में एक शब्द होता है जिसको बोलते हैं फ्यूजन, तो यहां पर एफ यू होता है, तो आप लोग याद रख लीजिएगा इस तरीके से यहां पर आकर चीजें जो है वो जुड़ गई, ठीक है। तो ये फ्यूजन हो गया। फ्यूजन में क्या होता है कि यहां पर दो या फिर दो से ज्यादा लाइट एटम जो होते हैं वो आपस में आकर जुड़ जाते हैं, तो यहां पर फ्यूजन बनता है और इसमें न्यूट्रॉन निकलते हैं, हीलियम एनर्जी, और इसमें बहुत ही ज्यादा एनर्जी निकलती है। जैसे कई सारे जो बॉम्ब होते हैं वो फ्यूजन के ऊपर आप लोगों को काम करते हुए नजर आते हैं। तो फ्यूजन का कंट्रोल अब तक हमारे हाथ में नहीं दिखता था, इसलिए यहाँ पर हम लोग इसके बारे में बातें कर रहे हैं। इनके फ्यूजन जो है वो एक तरीके से काफ़ी लार्ज स्केल पर एक ऐसी चीज़ थी जो कि अनकंट्रोलेबल चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती थी। तो इसको कंट्रोल करना आने वाले टाइम में बहुत ही बेहतरीन चीज़ें आप लोगों को एनर्जी के फील्ड में यहाँ पर नजर आएंगी। तो इसके चलते यहाँ पर ये अभी न्यूज़ में है, ठीक है। तो इसके बारे में देखिए आप लोगों से पूछा है कि फ्यूजन और फ्यू, फ्यूजन और फ्यूजन, फिजन और फ्यूजन में डिफरेंस अगर आप लोगों से कोई पूछ ले तो सबसे पहले तो आप लोगों को हल्का सा कम से कम एटलीस्ट ये डिफरेंस ही पता होना चाहिए, क्योंकि इसके ऊपर कई सारे डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो आप लोगों को माइंड में क्लियर रहनी चाहिए, बेसिक होती हैं बेसिकली सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये थी कुछ बातें, तो इसके बारे में आइडिया रखिएगा। कैंसर एक ऐसी बीमारी है, अगर आप लोग इसके बारे में जानोगे तो इंसान जो है वो फ्रस्ट्रेट हो जाता है। कभी किसी कैंसर हॉस्पिटल में जाना, आप लोगों के चक्षु खुल जाएंगे। हर एक घंटे आधे घंटे पर किसी न किसी की डेथ होती है। इतने सारे कैंसर के पेशेंट जो हैं वो देश के अंदर में देखने को मिलते हैं। अभी हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पर कैंसर के बेसिकली इलाज के बारे में। तो यूके के जो साइंटिस्ट हैं उनके द्वारा यहाँ पर न्यू कैंसर थेरेपी के बारे में बात की गई और जिसमें यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है किसके बारे में, जीन थेरेपी के बारे में। ठीक है, बेसिकली होता क्या है, अगर मान लीजिए किसी बॉडी के अंदर में कहीं पर कैंसर हो रहा है तो इसका मतलब होता है कि वो सेल जो होती हैं वो मरना स्टार्ट हो जाती हैं और वो एक बहुत बुरी कंडीशन क्रिएट यहाँ पर कर देती हैं। तो जो यहाँ पर बात करूं आप लोगों से कैंसर के बारे में, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि इसका इस्तेमाल, इसको बेसिकली कंट्रोल किया जा सकता है किसकी हेल्प से, यहाँ पर वो आप लोगों को देखने को मिलेगा जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी की हेल्प से। तो यहाँ पर अगर कोई पर्टिकुलर जीन अगर बेकार हो रखा है उसको कट कर कर निकाल लिया जाए और फिर उसको हेल्दी जो डीएनए है उससे रिप्लेस कर दिया जाए, तो ये होता है जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी।
जैसे मैंने आप लोगों से डिस्कस भी किया था C R I S P R, तो ये कैसे वर्क करता है, तो पूरा प्रोसीजर है यहाँ पर किस तरीके से इसको कैंची बोलते हैं। बेसिकली ये जीन को कट करने का काम करते हैं। जो बेकार जीन है उसको यहाँ से रिप्लेस कर कर, जैसे ये वाला है पोर्शन, इसको यहाँ से रिप्लेस कर कर एक प्रॉपर सिस्टम यहाँ पर इसके तहत लाकर रख दिया। एक तरीके से बिल्कुल ऐसे ही है जैसे फल फ्रूट्स आप लोग लेकर आते हैं, हालांकि उसमें रिप्लेस नहीं किया जाता है, उसमें काट कर आप लोग फेंक देते हैं जो गंदा पार्ट होता है। तो ये इस तरीके से बेसिक है यहाँ पर, जो कि आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये कास नाइन जो सिस्टम है ये जीन एडिटिंग के लिए इस्तेमाल की जाने वाली टेक्नोलॉजी है, जिसके ऊपर क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है एग्जाम के अंदर में, अगर पुराने क्वेश्चन उठाकर आप लोग देखोगे तो, ठीक है। तो बेसिक है, पता होना चाहिए। एक शब्द आप लोगों ने सुना होगा एक्सोप्लैनेट, यानी कि जो हमारा प्लेनेटरी सिस्टम है, जो सोलर सिस्टम आप लोग बोलते हैं, उसके बाहर जो प्लैनेट आप लोगों को देखने को मिलते हैं एक्सोप्लैनेट की कैटेगरी में आते हैं। तो यहाँ पर रिसेंटली साइंटिस्ट के द्वारा वो बात की गई जा रही है, डिटेक्ट किए गए हैं दो वाटर वर्ल्ड, यहाँ पर लगभग 218 लाइट ईयर, लाइट ईयर याद रखिएगा, जब हम लोग यहाँ पर स्पेस में डिस्टेंस को काउंट करते हैं तो जैसे नॉर्मल हम लोग किलोमीटर काउंट करते हैं, ऐसे यहाँ पर लाइट ईयर हम लोग काउंट करते हैं स्पेस में जब चीज़ों को चेक करते हैं, तो लाइट ईयर यूनिट है यहाँ पर। तो लाइट ईयर की डेफिनेशन क्या होगी कि एक light year is a distance जो लाइट ट्रेवल करती है एक साल के अंदर में, यानी कि 365 दिन के अंदर में, तो उसको लाइट ईयर बेसिकली आप लोग बोलते हो यहाँ पर, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। वैसे अगर इस डिस्टेंस को आप लोग देखोगे तो ये बहुत ही एक ह्यूज डिस्टेंस होती है, यानी कि अगर मैं आप लोगों से बात करूं इसके बारे में, किलोमीटर में अगर आप लोग इसको काउंट करने की कोशिश करोगे तो one light year is equal to nine point five into ten to the power twelve kilometre आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये कितनी ह्यूज डिस्टेंस है, तो यहाँ पर इस डिस्टेंस पर आप लोगों को देखने को मिलेगा 218 से मल्टीप्लाई कर देना तो फिर ये इतनी डिस्टेंस आ जाएगी, जिसमें केपलर 138c और केपलर 138d, तो ये बेसिकली यहाँ पर ऑब्जर्व किए गए हैं, जिसमें यहाँ पर बताया जा रहा है कि इनको टू वाटर वर्ल्ड यहाँ पर इनको बोला जा रहा है, ठीक है। तो ये जो प्लैनेट है यहाँ पर 38 डेज लेते हैं कंप्लीट करने के लिए ऑर्बिट में अपना चक्कर। ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो कि आप लोगों के सामने है, पर दोनों के नाम एटलीस्ट आप लोगों को पता रहना चाहिए, जिसके बारे में मैंने आप लोगों से बातें की है। अगर मैं आप लोगों को बोलूँ कि आप लोगों को इतना दिनों तक जीना है तो आप लोग बोलोगे, मतलब पूछो कितने दिनों तक जीना है तो आप लोग बोलोगे सर ये भी कोई पूछने वाली बात है, जितना मन करे उतना जीने के लिए मिल जाए तो मजे आ जाए। अभी एक स्टडी की गई जो बनियान यानी कि जो बरगद का ट्री है उसके ऊपर, और ये स्टडी की गई Indian Institute of Science Education and Research के द्वारा भोपाल के अंदर में, और ये बताया गया कि जो यहाँ पर बरगद का जो पेड़ है वो इतने लंबे समय तक क्यों जीवित रह पाता है, यानी कि उसके अंदर में आसपास में जो बीमारी है उसके साथ में लड़ने की क्षमता है, सूखा हो जाए तो उसके साथ में लड़ने की क्षमता है।
और भी यहाँ पर अगर कोई प्रो जो नीचे अगर कोई पानी गंदा आ जाए तो उसको भी यहाँ पर वो टैकल करने की क्षमता अपने अंदर रखता है। तो ये इसके बारे में एक स्टडी की गई थी रिसेंटली अभी, जिनको नोबेल प्राइज मिला है मेडिसिन यहाँ पर अभी 2022 का, तो इनका नाम है यहाँ पर सवेंतो पाबो, ठीक है। तो यहाँ पर इनके द्वारा डिस्कवरी की गई है जीनोमिक, जो कि एक तरीके से ह्यूमन इवोल्यूशन के बारे में यहाँ पर बात करता है। इनकी अगर चीज़ों को कैसे बनाया गया उसके बारे में हम लोग एक बार स्टडी को समझ लें तो फिर हम लोग ये देख सकते हैं कि इसकी लाइफ जो होती है वो कैसे घटती है, कैसे इसकी लाइफ जो है बढ़ती है, जो ज़्यादा जीते हैं उसमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है, प्रकृति में जो पेड़ पौधे हैं उनकी लाइफ कैसी होती है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके बारे में हम लोग अपनी अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर सकते हैं। तो नोबेल प्राइज याद रखिएगा, एटलीस्ट जिस भी साल में आप लोग एग्जाम देने जाएं तो एटलीस्ट दो साल के नोबेल प्राइज आप लोगों को कवर करके जाने हैं। एक क्वेश्चन रखा हुआ मिल जाता है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे में, तो ऐसी चीज़ें जिसके बारे में पता है तो क्यों छोड़ के जाना है, तो टॉपिक को तैयार करके जाना है अच्छे से। डीप फेक टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थी अभी यहाँ पर। डीप फेक का मतलब क्या होता है? गहराई पर जाकर चीज़ों को फेक करना इस तरीके से कि अंडरस्टैंडिंग में ना लोगों की समझ में भी ना आए कि क्या फेक कर दिया है, तो डीप फेक कहते हैं। इसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी सारे आप लोगों को बेसिकली दिक्कतें देखने को मिलती हैं ऑल ओवर वर्ल्ड में। तो इसी के ऊपर काम करने की बात की जा रही है। खासकर चाइना ने प्लान किया कि इसको रेगुलेट किया जाएगा। इलेक्शन के टाइम पर मैनिपुलेशन, सोशल इंजीनियरिंग में ऑटोमेटिक डिसइंफॉर्मेशन अटैक किए जाते हैं, आइडेंटिटी थेफ्ट किए जाते हैं, किसी की चोरी कर लिया आइडेंटिटी उसका इस्तेमाल कर लिया, फाइनेंशियल फ्रॉड किए जाते हैं, गलत तरीके कॉल, सेलिब्रिटी की पोर्नोग्राफी, हल्का सा फेस चेंज किया और उसकी पोर्नोग्राफी बना देती है, लोगों को लगता है वही सेलिब्रिटी है। तो इस तरीके से इंसान की पर्सनल लाइफ भी डिस्ट्रॉय करने का काम करती है यहाँ पर डीप फेक। तो इसलिए इसके ऊपर काम करना जरूरी है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया जाता है काफी लार्ज स्केल पर चीजों को सिमिलर बनाने में, तो जरूरी है कि इसका सोल्यूशन यहाँ पर निकाला जाए। आप लोगों की क्या राय है इसके बारे में आप लोग बताएगा कि ये कितने अच्छे से रेगुलेट होने चाहिए, क्योंकि सोचो कि कोई पर्टिकुलर अगर लड़की है उसका फेस जो है चेंज किया और चेंज कर कर किसी पर्टिकुलर वीडियो के अंदर लगा दिया और वो पोर्नोग्राफी की वीडियो बेसिकली हो गई, पोर्न एक वीडियो बना दी वहां पर। सोचो उस लड़की की इमेज का क्या होगा, जबकि उसने कुछ नहीं किया है, पर लेकिन सोसाइटी में उसकी इमेज कितनी खराब होगी। और ये ऐसी चीज़ें वायरल इतनी जल्दी होती हैं जिसकी कुछ हद नहीं है। तो इनके ऊपर काम करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। तो चाइना ने बोला है कि इसको रेगुलेट किया जाएगा। अगर कोई आप लोगों से पूछे I D E X क्या है तो ये मत बोलना आयोडेक्स, ठीक है। <laughs> तो आयोडेक्स नहीं है यहाँ पर, ये इनोवेशन फॉर डिफेंस एक्सेलेंस है। यहाँ पर ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया था हमारे देश के अंदर में 2018 में, ताकि अपने देश को आत्मनिर्भर बनाया जा सके। इनोवेशन यानी कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर काम किया जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को इनोवेट करके डिफेंस एरोस्पेस में हम लोग काम करेंगे। 1.5 करोड़ से लेकर 10 करोड़ तक का यहाँ पर सपोर्ट प्रोवाइड कराने की बात की गई ताकि इंडिजिनस तरीके से हम लोग इनोवेशन कर सकें। यानी कि मोटे मोटे तौर पर बोलूँ तो डिफेंस के फील्ड में कैसे हम लोग स्टार्टअप बना सकते हैं उसकी एक नींव रखने की कोशिश इसके थ्रू यहाँ पर की गई है।
MSME micro small and medium enterprise यहाँ पर से लेकर प्रोटोटाइप तैयार करना। आप लोग खुद सोचो, आप लोग बोलो कि सर देश के अंदर में एजुकेशन सिस्टम को बिल्कुल चेंज करके रख देना है, तो मैं बोलूँ कि क्या करना है उसके लिए एक प्रॉपर एक प्रोटोटाइप तैयार करके लाओ, एक ड्राफ्ट तैयार करके लाओ, उसके बाद में फिर देखते हैं। तो ये समझ सकते हैं। पहला DISC जो है यहाँ पर ये लॉन्च किया गया था 2018 में बेंगलुरु के अंदर में, और इसी के चलते गवर्नमेंट के कई सारे और भी इनिशिएटिव है। फर्स्ट ये नेगेटिव एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं, ये बात की जाए है इंडिजनाइजेशन के बारे में, फिर पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन लिस्ट यहाँ पर, इसी के साथ में एफडीआई, इसी के साथ में डिफेंस एक्वाइजेशन और यहाँ पर डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर। तो ये सारे इनिशिएटिव है हमारे देश के, ताकि अपने देश के अंदर में फोकस कर सकें, अपने लोगों के बनाए हुए जो प्रोडक्ट हैं उनको एक्वायर कर सकें और उन्हीं को हम लोग इस्तेमाल कर सकें। तो अपनी ही चीज़ों पर फोकस करने की बात यहाँ पर की गई है। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर में कुछ ऐसी चीज़ें भी आप लोगों से अक्सर पूछ ली जाती हैं, तो कंफ्यूजन आना नहीं है, ठीक है। ये वाला जो सेक्शन है यहाँ पर हम लोग डिफेंस और इंटरनल सिक्योरिटी से रिलेटेड जो भी आर्टिकल होंगे, डिफेंस एक्सरसाइज वगैरह जो भी होंगी, उनके बारे में हम लोग यहाँ पर आर्टिकल कवर करने वाले हैं। तो कोई भी कंफ्यूजन इसको रिलेटेड नहीं होना चाहिए। कई सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग यहाँ से बनते हैं। NDA CDS की अगर तैयारी कर रहे हैं खासकर डिफेंस के मैटर में, तो बहुत ही और भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो जाता है, ठीक है। ज्वाइंट एक्सरसाइज यहाँ पर ये अग्नि वॉरियर अभी सिंगापुर के साथ में यहाँ पर देखने को मिली आर्म फोर्स, जिसके साथ में यहाँ पर महाराष्ट्र के अंदर में यहाँ पर ये चीजें यहाँ पर नजर आई। तो अगर कोई पूछे कि एक्सरसाइज अग्नि वॉरियर जो थी वो किस किस के बीच में थी, तो एक बायलेटरल एक्सरसाइज थी इंडिया और सिंगापुर के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखिएगा सिंगापुर के साथ में और भी एक्सरसाइज आप लोगों को देखने को मिलती है, जैसे बोल्ड कुरुक्षेत्रा army की है, joint military training air force की है, और ट्राइलेटरल जो यहाँ पर मैरीटाइम एक्सरसाइज है जिसको आप लोग यहाँ पर सिमटेक्स के नाम से जानते हैं, विद थाईलैंड भी यहाँ पर आ जाता है क्योंकि ट्राइलेटरल में तीन आगे, तो इंडिया, सिंगापुर और थाईलैंड, तो तीन देश यहाँ पर आगे, तो ये ट्राइलेटरल एक्सरसाइज बन जाती है। यानी कि बायलेटरल दो देश, ट्राइलेटरल, तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। और जब मल्टीलेटरल बोल देते हैं तो और भी सारे देश यहाँ पर आ जाते हैं, ठीक है। तो ये एक बेसिक इंफॉर्मेशन है इंडिया और सिंगापुर के बारे में पता होनी चाहिए। एक एक्सरसाइज जो कि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहती है, कई बार आप लोगों को यहाँ पर इसके बारे में कई सारी खबरें भी उड़ती हुई नजर आती हैं, क्योंकि नेपाल के ऊपर दबदबा रहता है चाइना का। तो सूर्य किरण जो एक्सरसाइज है उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। सूर्य किरण इंडिया और नेपाल के बीच में एक ज्वाइंट army ट्रेनिंग एक्सरसाइज आप लोगों को देखने को मिलेगी, ताकि इंडिया और नेपाल जो है आपस में मिलकर काम कर सकें, जंगल में कोई वॉरफेयर चलाना है वहां पर काम कर सकें, टेररिज्म को टैकल करना है वहां पर काम कर सकें, और कल को अगर कोई दिक्कत होती है तो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंट, डिजास्टर रिलीफ भी हम लोग काम कर सकें। सारे काम किसके हिसाब से किए जाते हैं, तो यूएन के मैंडेट के हिसाब से किए जाते हैं, यानी कि यूनाइटेड नेशन जो है उसके हिसाब से जो भी उसका मैंडेट है उसके हिसाब से हम लोग ये सारी एक्सरसाइज करते हुए नजर आते हैं। तो सूर्य किरण एक्सरसाइज किसके किसके बीच में, तो ये आप लोगों को इंडिया और बेसिकली किसके, नेपाल के बीच में आप लोगों को नजर आएंगी। तो बेसिक है, पता होना चाहिए, ठीक है।
ये एक्सरसाइज काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो रीजन है ये कई बार काफी ज्यादा आप लोगों को न्यूज में भी देखने को मिलता है। एक्सरसाइज बात की जा रही है कजहिंद के बारे में, K A Z I N D. तो पूछा जाए यहाँ पर किस किस के बीच में है, तो याद रखिएगा इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में है। कैसी एक्सरसाइज है? ये एक ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है। इंपॉर्टेंट क्या है, अब की बार मेघालय के अंदर में देखने को मिली 2022 में। देखिए एक तो ये है कि एक्सरसाइज है, दूसरा है कि हमारे देश में हो रही है बेसिकली, तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसके बारे में क्वेश्चन बनने के चांसेस आप लोगों से बन जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए कहता हूं कि इन चीजों के बारे में थोड़ा सा नाम याद रखते हैं। ये एक्सरसाइज इसी नाम से नहीं पुकारी जाती, स्टार्टिंग से इसका नाम था एक्सरसाइज प्रबल दोस्तक, तो ये था इसका नाम पहले 2016 में जब ये स्टार्ट की गई। फिर लगा कि एक्सरसाइज का नाम पसंद नहीं आ रहा है, 2018 में यहाँ पर कजहिंद इसका नाम कर दिया, यानी कि Kazakhstan K A Z I N D India 2018 में। तो एक ये एक मिलिट्री एक्सरसाइज है, दोनों कंट्री के बीच में कैसे रिलेशन रहते हैं, कैसे चीज़ों को लेकर चलता है, तो यहाँ पर एक दूसरे के साथ में कैसे मिलकर ऑपरेट कर सकते हैं, उसका एक एक प्रोग्राम एक आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिलता है। इंपॉर्टेंट है यार, इसके ऊपर स्टार लगा लेना, ठीक है। रीजन क्या है, ये आगे भी न्यूज़ में आएंगी और अभी भी न्यूज़ में आ रखी हैं। हमारे देश में एक प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट 75। तो सबसे पहले तो ये पूछे प्रोजेक्ट 75 का मतलब क्या है, तो हमारे देश में सबमरीन बना रहे हैं जिनको आप लोग पनडुब्बी बोलते हैं, तो पनडुब्बी बनाई जा रही है। इस पनडुब्बी के जो प्रोजेक्ट के अंदर में छह आप लोगों को पनडुब्बी देखने को मिलती है, कालावरी, खंडेरी, इसिक्रांज, वेला, वागिर और इसी के साथ में यहाँ पर यह है वागश्री, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर जो पनडुब्बी है हमारे देश में, ये बेसिकली अभी आज की डेट में 2017 में दिसंबर में आ चुकी है, 2019 में सितंबर में आ चुकी है, 20 में, 21 में, 22 में और 23 में आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिल रही है, जिसका नाम है वागश्री। तो यानी कि ये हमारे देश में कैसे हम लोग चीज़ों को डेवलप कर सकते हैं, ये पनडुब्बी वाला एरिया, उसके ऊपर यहाँ पर चीज़ें आप लोगों को नजर आ रही है। तो अपनी चीज़ों को हम लोग अपने हिसाब से लेकर चले जाएं, ये पूरा फोकस है, ठीक है। थोड़ा सा और डिटेल में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर याद रखिएगा ये जो पर्टिकुलर जो पनडुब्बी है यहाँ पर, ये मजगोंग डॉक शिप जो लिमिटेड है पीएसयू, उसके द्वारा यहाँ पर ये चीजें डेवलप की जा रही है, ठीक है। और ये जो है बेसिकली वागिर जो है, ये हम लोगों ने बेसिकली किसके साथ मिलकर काम करना स्टार्ट किया था, तो फर्स्ट जो वागिर थी यहाँ पर जो हमारे देश में आई थी, जिसके नाम पर अभी नई पनडुब्बी का भी नाम रखा गया, वो आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगी कि रसिया से हम लोग यहाँ पर उसको लेकर आए थे, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, पर लेकिन फिलहाल के टाइम पर जो ये प्रोजेक्ट आप लोगों के सामने चल रहा है, इसमें हमारा सपोर्ट जो है वो फ्रांस करता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि फ्रांस के साथ मिलकर यहाँ पर ये काम किया जा रहा है, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। कुछ और बेसिक इन्फॉर्मेशन जैसे कलावेरी क्लास सबमरीन हो गया, खंडेरी हो गया, आईएनएस क्रांज, वेला, वागिर या फिर यहाँ पर वागश्री। तो यहाँ पर ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है, कैसे कैसे क्या क्या इनका इस्तेमाल किया जा सकता है, तो कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड यहाँ पर करा दी है, ठीक है, ताकि रिविजन करो जब आप लोग तो आप लोग चीज़ों को याद रख सको।
एक एक्सरसाइज जो कि काफी ज्यादा न्यूज में थी वो थी चाइना और रशिया के बीच में ज्वाइंट नेवल एक्सरसाइज, वो भी कहां पर, ईस्ट चाइना सी में। वो भी किस टाइम पर, उस टाइम पर जब यहाँ पर बहुत सारी प्रॉब्लम एक देखने को मिल रही है, खासकर रशिया के इर्द गिर्द यूक्रेन के इशू को लेकर और भी रशिया का जो यहाँ पर एक तरीके से चिढ़ रहा है आज के डेट में यूएस से, वो सारी चीजें। ईस्ट चाइना सी यहाँ पर है, ऊपर साउथ कोरिया है, इधर जापान देखने को मिल रहा है, रशिया और चाइना यहाँ पर एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर ये काफी ज्यादा न्यूज में आ गया। तो यहाँ पर इन्वॉल्व हो रहा है यहाँ पर फायरिंग एक्सरसाइज, इसी के साथ में एंटी सबमरीन ड्रिल स्ट्रेंथन करने की बात की जा रही है, कैसे कोऑपरेट करेंगे एक दूसरे के साथ में नेवल फील्ड में। चाइना और रशिया एक न्यू एरा की स्ट्रेटजी पार्टनरशिप में यहाँ पर अभी जो है वो एंट्री कर रहे हैं। इंडिया की एक्सरसाइज विद चाइना और रशिया के बारे में बात करें तो exercise hand in hand army की है चाइना के साथ में, और एक्सरसाइज इंदिरा army की है रशिया के साथ में, और exercise T S E N T E R है ये army की रशिया के साथ में। ये वो बेसिक चीजें हैं जो कि आप लोग समझ सकते हैं, ये वो बेसिक चीजें हैं जहां से डायरेक्ट आप लोगों के लिए क्वेश्चन बन सकते हैं, तो इसके बारे में आप लोग कम से कम आइडिया जरूर रखिएगा। डिफेंस के मैटर में अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो एक परलय जो हमारे देश में सिस्टम है उसके बारे में याद रखिएगा। फर्स्ट कन्वेंशनल क्वाजी जो बैलिस्टिक मिसाइल है ये डेवलप की गई हमारे द्वारा, लगभग 150 से लेकर 500 किलोमीटर की रेंज आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है। ये हम लोगों ने अभी चाइना के बॉर्डर के पास में डिप्लॉय कर दी गई है, क्योंकि चाइना जो है कई बार बदतमीजी काटता रहता है, तो कल को कोई अगर उल्टी सीधी हरकतें देखने को मिले तो हम लोग सिचुएशन को यहाँ पर हैंडल कर सकें। तो परलय ये बेसिकली बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम के बारे में आप लोग याद रखिएगा। जिसको समझ में नहीं आता है बैलिस्टिक मिसाइल या फिर हाइपरसोनिक मिसाइल क्या होती है, तो ये बड़ा ही प्यारा सा एक एग्जाम्पल आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बैलिस्टिक मिसाइल क्या होती है, मान लीजिए कोई एक पर्टिकुलर टारगेट है, इस टारगेट को हिट करना है, तो जो बैलिस्टिक मिसाइल होती है पहले वो आउटर बेसिकली स्फीयर में जाती है, यानी कि एटमॉस्फेयर से बाहर निकलती है और फिर आके इस तरीके से यहाँ पर सिस्टम को हिट करती है। तो ये इसकी जो ट्रेजेक्ट्री होती है इसके बेस पर इसका नाम बैलिस्टिक मिसाइल रखा गया है। जो इन्वायरमेंट के अंदर अंदर ही यहाँ पर जैसे हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल जो है वो इन्वायरमेंट यानी कि एटमॉस्फेयर से बाहर ही नहीं जाती है, वो इसी तरीके से आकर हिट कर देती है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगी और ज़्यादा ताकतवर जो हाइपरसोनिक मिसाइल है ये और ज़्यादा फास्ट और ज़्यादा ताकतवर और इसके ऊपर कोई इंपैक्ट भी नहीं पड़ता है खासकर इन्वायरमेंट या फिर एटमॉस्फेयर का, तो इसकी वजह से ये और ज़्यादा इफेक्टिव टेक्नोलॉजी यहाँ पर मानी जाती है। ठीक है, तो ये भी आप लोग समझ सकते हैं। दोनों में डिफरेंस कोई पूछे बैलिस्टिक या फिर क्रूज मिसाइल में तो कौन सी आप लोगों को चाहिए, तो एक आंख बंद कर कर इंसान बोल देगा कि भाई साहब क्रूज मिसाइल चाहिए। ये एक तरीका बैलिस्टिक ट्रेजेक्टरी फॉलो करती है जैसे मैंने बताया, और यहाँ पर प्री डिटरमाइंड टारगेट रहता है, यानी कि जो भी डिसाइड कर दिया वो टारगेट रहेगा यहाँ पर, उसी पे जाके हिट करेगी। टारगेट को मोबाइल भी रखा जाए तो भी ये हिट कर देगी जाकर, यानी कि आगे पीछे भागो तो उसके पीछे भागेगी भाई साहब ये, ठीक है। Guided only during relatively brief period के लिए गाइडेड रहती है। ये एक सेल्फ नेविगेटिंग है भाई साहब, छोड़ दो बस, उसके बाद में उसको जाकर ना एक तरीके ना वो नहीं कहते मिल्खा सिंह ये ठुकेगी, ठीक है, तो भाई साहब ये ठुकेगा, ड्राइवर आगे उतर गया हवाई जहाज से, ठीक है।
हाई एल्टीट्यूड और इजी ट्रैक यहाँ पर इसका काफी एक्सट्रीम और लो एल्टीट्यूड ट्रेजेक्ट्री आप लोगों को देखने को मिलती है। काफी डिफिकल्ट है इसको ट्रैक करने में, इसको ट्रेस किया जा सकता है। यानी कि बैलिस्टिक मिसाइल अगर कोई यहाँ पर छोड़ रहा है उसको आसानी से ट्रेस किया जा सकता है, पर लेकिन अगर कोई यहाँ पर क्रूज मिसाइल छोड़ रहा है तो उसको ट्रेस करना जो है वो आसान नहीं होता है। तो ये बातें आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो दोनों में डिफरेंस भी अगर कोई आप लोगों से पूछे तो ये भी कंफ्यूजन आप लोगों का दूर हो गया, अब कुछ कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ओके दोस्तों, इन्वायरमेंट एक ऐसा एरिया होता है जहां से बड़ी फ्रीक्वेंटली आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बड़े ही प्यारे से क्वेश्चन यहाँ पर बन जाते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया होता है, खासकर जो UPSC का तो बड़ा फेवरेट एरिया होता है, तो अच्छे से यहाँ पर समझेंगे इसके बारे में, ठीक है। काजीरंगा बेसिकली नेशनल पार्क आप लोगों ने सुना होगा कई बार, कहाँ पर लोकेटेड है पहले तो आप लोग ये बताइए। अभी यहाँ पर क्यों न्यूज़ में है, क्योंकि इंडिया और फ्रांस के द्वारा एक पार्टनरशिप की गई थी यहाँ पर, और वो पार्टनरशिप जो है अभी रंग लेकर आई है काजीरंगा नेशनल पार्क के अंदर में। क्या है पार्टनरशिप, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। सिंगल लार्जेस्ट एक तरीके से ये अनडिस्टर्ब्ड एरिया आप लोगों को देखने को मिलेगा ब्रह्मपुत्रा वैली के अंदर में, ठीक है। ये पर्टिकुलर जो नेशनल पार्क है 1974 में ये नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया। टाइगर रिजर्व जो है 2007 से है यहाँ पर, और सबसे ज़्यादा आप लोगों को यहाँ पर बेसिकली डेंसिटी में टाइगर देखने को मिलते हैं प्रोटेक्टेड एरिया के अंदर में वर्ल्ड में अगर कहीं पर है तो। यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी है जो कि बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के द्वारा रिकॉग्नाइज किया गया है। और हर चौदह में से यहाँ पर अगर बात करें, यहाँ पर बेसिकली एक तरीके से होम है, हर नाइन में से, हर फोर्टीन में से नाइन जो स्पीसीज पाई जाती है यहाँ पर इस पर्टिकुलर सब कॉन्टिनेंट के अंदर में, तो उसको भी यहाँ पर रिकॉग्नाइज आप लोग कर सकते हैं। यानी कि काजीरंगा नेशनल पार्क जो है वो काफ़ी फेमस एरिया आप लोगों को देखने को मिलेगा। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इंडिया और फ्रांस जो है वो आपस में मिले किस पर्टिकुलर पर्पज के लिए और कब से प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया था। तो यहाँ पर फ्रांस के अंदर में बात करेंगे तो ए एफ डी है, जिसको बोलते हैं एजेंसी फ्रांस डे डेवलपमेंट। ये फ्रांस की एक एजेंसी है जिसके द्वारा यहाँ पर 80 यूरो हमारे देश को दिए गए, 80 मिलियन यूरो। यूरो जो है वो सिंबल है यूरोपियन, इसका बेसिकली यूरोपियन जो यूनियन की करेंसी का। इनके द्वारा 2014 में ये स्टार्ट किया गया था और इसका टारगेट था 2024 तक का कि यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, बेसिकली बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन का काम करेंगे। तो Assam project on forest and biodiversity conservation का काम इनके द्वारा स्टार्ट किया गया और काफ़ी हद तक यहाँ पर ये काफ़ी लार्ज स्केल को एरिया को प्रोटेक्ट करने में यहाँ पर एक तरीके से सक्सेसफुल भी रहे, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोगों से पूछा जा सकते हैं। अगर बात करें बिग फोर स्पीसीज, जैसे बिग फोर स्पीसीज मतलब आप लोगों से पूछा जाए राइनोज यानी कि जो एक सींग वाला गेंडा होता है, एलिफेंट जो कि हाथी आप लोगों को देखने को मिलता है, रॉयल बंगाल टाइगर और इसी के साथ में एशियाटिक वाटर बफेलो, ये बहुत ही बड़े बड़े प्राणी हैं जो कि धरती पर पाए जाते हैं। ये चारों के चारों आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है।
तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेशनल हाईवे जो 37 है वो आप लोगों को इसी के अंदर से होता हुआ भी यहाँ पर नजर आता है। इसी के साथ में जो पार्क है इसमें 250 के करीब सीजनल वाटर बॉडीज हैं, जो कि यहाँ पर दिपलू जो रिवर है वो भी इसके अंदर से होकर गुजरती है। तो ये सारी बातें आप लोगों की किसके बारे में की जा रही है, काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में। आसाम में यहाँ पर रायमोना, मानस, ओरेंग, नामेरी, दिब्रू सिको और यहाँ पर दिहांग पटकई, ये कई सारे और भी आप लोगों को यहाँ पर नेशनल पार्क देखने को मिल जाते हैं। छठवां और सातवां जो है 2021 में ऐड किए गए, जिसको रायमोना नेशनल पार्क और इसी के साथ में यहाँ पर दिहिंग पटकई नेशनल पार्क के नाम से आप लोग जानते हैं। तो ये है कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन जो कि आप लोग समझ सकते हैं अगर कल को क्वेश्चन बने तो। ओके, कोई चीज़ जो है वो आज की डेट में कितनी वनरेबल है, क्या उसकी कंडीशन है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड में है, वनरेबल कैटेगरी में है या फिर इंडेंजर्ड में है, तो एक लिस्ट होती है जिसके चलते पता चलता है, उसको बोलते हैं IUCN। इसका मतलब क्या होता है, International Union for Conservation of Nature. तो ये जो रेड लिस्ट होती है यहाँ पर, ये बताती है कि इस पर्टिकुलर पौधे को किस कैटेगरी में रखा गया है। तो अभी रिसेंटली तीन हिमालयन मेडिसिनल प्लांट, यानी कि जो मेडिसिन यानी कि दवाई के लिए इस्तेमाल किए जाते थे, उनको इस पर्टिकुलर लिस्ट के अंदर में डाल दिया गया है। तो इसके चलते यहाँ पर रिसेंटली अभी ये न्यूज़ में आया है, तो इसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है वो हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तीनों के तीनों प्लांट्स के पहले तो आप लोगों को नाम पता होना चाहिए, क्योंकि ये आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है। तो पहला जो प्लांट है इसका नाम है मीजोट्रोफिस पेलिटा। तो मीजोट्रोफिस पेलिटा जो है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, नॉर्मली उत्तराखंड में आप लोगों को देखने को मिलता है और इसको कॉमनली पटवा के नाम से जानते हैं अगर लोकल एरिया में आप लोग बोलें इसको। तो नाम क्या है यहाँ पर, ये है मीजोट्रोफिस पेलिटा, ठीक है। नेक्स्ट जो नाम आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा ये है फ्री टेलारिया, फ्री टेलारिया सिरोसा। तो फ्री टेलारिया सिरोसा जो है यहाँ पर ये ये बेसिकली हिमालयन रीजन में आप लोगों को देखने को मिलता है और इसको कॉमनली यहाँ पर बेसिकली फ्री टेलेरी के नाम से आप लोग जानते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये एक वनरेबल कैटेगरी में यहाँ पर इसको रखा गया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर मैच करने के लिए भी आप लोगों से पूछे जा सकते हैं किस किस को किस किस कैटेगरी में यहाँ पर रखा गया है। नेक्स्ट आप लोगों के सामने यहाँ पर इसका नाम है, इसको बोला गया है डिक्टालाई, डिक्टालाई बेसिकली डिक्टालोरिजा, ठीक है। तो डिक्टाइलोरिजा आप लोग इसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो डिक्टाइलोरिजा हतागिरिया, तो ये इसका नाम है। थोड़े से अटपटे नाम है पर लेकिन हल्का सा कम से कम आइडिया रहेगा, क्योंकि अक्सर ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आप लोगों से बने हैं और पूछे भी गए हैं। अक्सर ऐसे क्वेश्चन के आंसर बहुत ही कम लोग दे पाते हैं। अगर आप लोग अच्छे लेवल की प्रिपरेशन करके जाओगे तो आप लोग उन <coughs> बहुत कम लोगों में अपना नाम भी जो है यहाँ पर बेसिकली लिख पाओगे, ठीक है। तो इसके बारे में याद रखिएगा यहाँ पर इसको बेसिकली कॉमनली इसको यहाँ पर सलाम पेनिया के नाम से बेसिकली यहाँ पर इस पर्टिकुलर एरिया में जाना जाता है। इसी के साथ में हिंदकुश और हिमालयन वाले रीजन में ये है और इंडेंजर्ड कैटेगरी में इसको रखा गया है, ठीक है। तो तीनों के नाम जो है पता होने चाहिए और इसके साथ में किस किस कैटेगरी में आईयूसीएन की इनको रखा गया है, क्योंकि इनकी बेसिकली कैटेगरी जो डिसाइड की जाती है वो उनकी अवेलेबिलिटी के ऊपर डिसाइड की जाती है कि कितने यहाँ पर अवेलेबल हैं और आगे उनकी जान को कितना खतरा हो सकता है, ठीक है। ये कुछ ऐसे पॉइंट हैं, अगर आप लोगों को कोई क्वेश्चन देकर उसमें स्टेटमेंट दे दे कि ब्लैक कार्बन को रोकने के लिए क्या क्या किया गया है रिसेंटली अभी हमारी कंट्री में गवर्नमेंट के द्वारा, तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। पर उससे पहले आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि ब्लैक कार्बन क्या होता है। जैसे मैंने आप लोगों को उदाहरण देकर समझाया था जब ये टॉपिक मैंने रेगुलर वीडियो में आप लोगों से डिस्कस किया था कि मान लीजिए आप लोग आज के डेट में स्कूटर चलाते हैं, बाइक चलाते हैं, ट्रैक्टर चलाते हैं या फिर गाड़ी चलाते हैं, उसका जो साइलेंसर होता है उसके ऊपर उंगली फेर कर देखना तो आप लोगों को बहुत ही काली काली सी उसके ऊपर से एक काली सी नजर आएगी, वो ब्लैक कार्बन होता है। तो आप लोग समझ सकते हैं कि ब्लैक कार्बन जो होता है वो एक वेस्ट होता है जो कि कंप्लीटली बर्न नहीं हो पाता है फ्यूल, उसका एक वेस्ट बच जाता है जिसको सूट का नाम भी यहाँ पर दिया गया है। ये सूट वर्ड याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था प्रीलिम्स में, उसने ब्लैक कार्बन न लिखकर इसको सूट लिखा था। मैंने क्वेश्चन भी आप लोगों से इस टाइम पर डिस्कस किया था। तो ये जो सूट होता है ये सस्पेंडेड पार्टिकल एटमॉस्फेयर में जब आते हैं तो काफ़ी नेगेटिव इंपैक्ट डालते हैं, यानी कि ये इंसान की बॉडी के अंदर में जाते हैं, लंग्स में डालते हैं, उसको उसको बीमार कर देते हैं। आप लोग समझ सकते हैं। बादलों के ऊपर अगर ये इस तरीके के अगर कण चिपक जाएं जाकर तो ये इसको सूटी क्लाउड बोल देते हैं। इसका मतलब क्या हो गया, सोचो एक बादल है प्योर जो व्हाइट कलर का, उस बादल के ऊपर अगर कोई सूरज की रोशनी आकर पड़ेगी तो वो उसको रिफ्लेक्ट रिफ्लेक्ट कर देगा। पर लेकिन अगर यहाँ पर एक ऐसे बादल के ऊपर सूरज की रोशनी आकर पड़ेगी जो कि ब्लैक कार्बन या फिर सूट के साथ में मर्ज है, तो उस टाइम पर क्या कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी, उस टाइम पर यह कंडीशन देखने को मिलेगी कि वो उस पर्टिकुलर एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेगा, क्योंकि ब्लैक कार्बन जो रहता है वो एब्जॉर्ब करता है लाइट को, अक्सर आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है। इसके बारे में कहते हैं कि गर्मियों में अक्सर आप लोगों को लाइट कलर के कपड़े पहनने चाहिए, तो इसके पीछे का रीजन यही होता है ताकि गर्मी जो है वो कम लगे। तो यहाँ पर आप लोगों ने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा है जिसको मैंने पढ़ाया था आप लोगों को एल्बिडो का कॉन्सेप्ट। एल्बिडो क्या होता है, रिफ्लेक्शन जो भी होता है यहाँ पर लाइट का, उसको एल्बिडो बोलते हैं। जितना ज्यादा रिफ्लेक्शन उतनी ही ज्यादा एल्बिडो। तो यानी कि अगर यहाँ पर काला कलर होगा, काला काला सब जगह पहाड़ों पर जमा होगा, तो वो ज्यादा से ज्यादा यहाँ पर इसको सूरज की रोशनी को एब्जॉर्ब करेगा और उतना ही ज्यादा चीजें गर्म होगी और उतना ही ज्यादा बर्फ पिघलेगा, उतना ही ज्यादा समुद्र में चीजों का लेवल बढ़ेगा। तो ब्लैक कार्बन का पृथ्वी पर बढ़ने का मतलब यह है कि पृथ्वी पर इनडायरेक्ट वे में आप लोग बोल सकते हैं कि टेम्परेचर का बढ़ना, तो ये काफी खतरनाक है। तो इनको दूर करने के लिए प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, BS six emission norms, इसी के साथ में cleaner fuel, S A T A T scheme, managing crop residue, national clean air programme और city specific clean air programme और फेम स्कीम जो भी लेकर आई गई, ये सारे कहीं ना कहीं इन्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट के द्वारा चलाए गए प्रोग्राम है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में आप लोगों को कम से कम एटलीस्ट आइडिया होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन डायरेक्ट आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, हल्का सा आइडिया इसके बारे में आप लोग जरूर रखिएगा, ओके।
अभी रिसेंटली राजस्थान के अंदर में ताल जो चापर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है बेसिकली यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिल रही है। क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जा सकता है, पहले तो कहाँ पर लोकेटेड है, तो मैंने स्टार्टिंग में बता दिया ये राजस्थान के अंदर में है। इसके साइज को रिड्यूस करने की यहाँ पर बात की गई है। तो ये जो है आप लोगों को देखने को मिलेगी ग्रेट इंडियन थार डेजर्ट जो है बेसिकली उसके एरिया में आप लोगों को नजर आएगी। सेंचुरी में ये बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये बेसिकली जो एक तरीके से स्टेटस है सेंचुरी का उन्नीस सौ छियासठ में दिया गया। और इसके अंदर में जो आप लोगों को डिस्टिंग्विश शेल्टर देखने को मिलेगा ब्लैक बक का। ब्लैक बक क्या होते हैं, ये बड़े ही क्यूट से प्यारे से हिरन आप लोगों को यहाँ पर नजर आएंगे। तो ये इंडियन एंटीपोल के नाम से इसको जानते हैं और इंडिया और नेपाल वाले रीजन में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। स्टेट एनिमल है पंजाब और हरियाणा और आंध्र प्रदेश का, ये काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ब्लैक बक जो है तीन राज्य की स्टेट एनिमल है यहाँ पर। और इसी के साथ में यहाँ पर ये मेनली डे के टाइम पर आप लोग यहाँ पर एक्टिव रहते हैं, ठीक है। इनको जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के तहत यहाँ पर शेड्यूल वन में रखा गया है, आईयूसीएन में लीस्ट कंसर्न में और सीआईटीएस में अपेंडिक्स थर्ड में रखा गया है। यानी कि ऐसा नहीं कि इनकी खस्ता हालत हो रखी है, पर हाँ फिर भी एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड यहाँ पर कराया गया है, ये पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ से क्वेश्चन बन जाता है कई बार, ये काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है यार, ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो कि आप लोगों से एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके ऊपर स्टार लगा लेना और जितने स्टार लगाओगे उतने कम है। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 15 के बारे में बात की जा रही है और इसको Kunming Montreal global biodiversity framework बोला गया। मतलब क्या था इसका, 2021 में ये कनमिंग यानी कि चाइना के अंदर हुई थी, मॉन्ट्रियल कनाडा में 2022 में हुई। ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 15 के दो पार्ट थे यहाँ पर, ये एक आप लोग याद रखिएगा। इसको कंबाइन कर कर ये पूरी कॉन्फ्रेंस निकल कर आती है जिसमें 23 टारगेट टोटल रखे गए हैं। अब ये 23 के 23 तो मैं पढ़ने वाला हूं नहीं, पर हाँ याद रखिएगा कि किस तरीके से यहाँ पर जो इन्वायरमेंट को सुधारना है, कैसे आप लोगों को चीज़ों को यूटिलाइज करना है, कैसे अच्छी बायोडाइवर्सिटी हम लोग को लेकर आनी है, इकोसिस्टम को कैसे हम लोग को प्रोडक्टिव बनाना है, कैसे ह्यूमन को उसके अंदर इंटरफेयर करना चाहिए, कैसे टेक्निकल कोऑपरेशन है। तो यहाँ पर तीन पार्ट में डिवाइड किया, रिड्यूस करना है थ्रेट टू बायोडाइवर्सिटी, कैसे ह्यूमन की रिक्वायरमेंट को पूरा किया जाए सस्टेनेबल यूज तरीके से, यानी कि अपनी आवश्यकता भी होती रहे और चीज़ें भी मेंटेन रहे। और इसी के साथ में सॉल्यूशन क्या है, अगर यहाँ पर जो चीज़ें चल रही हैं उसका, तो इसको कैसे इंप्लीमेंट किया जाए। एक काफ़ी इंपॉर्टेंट बात जो आप लोग याद रखिएगा ये है थर्टी बेसिकली जो डील रही यहाँ पर थर्टी ऑफ द वर्ल्ड जो नेचर है उसको प्रोटेक्ट करने की बात की गई है और थर्टी परसेंट जो बेसिकली यहाँ पर वोटर को ढंग से देखने की बात की गई। तो थर्टी बाई थर्टी का कॉन्सेप्ट कहाँ से निकल कर आया, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी ये फिफ्टीन से यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिला। तो ये जरूर याद रखिएगा 2030 तक का इनका ये टारगेट है, जिसमें फंड भी इकट्ठा करने की बात की जा रही है काफी अच्छे लेवल पर, ताकि फंड जो है उसका ढंग से यूटिलाइजेशन किया जा सके। तो एटलीस्ट थर्टी परसेंट जो भी डिग्रेडेड जो टेरेस्ट्रियल एरिया है उसको ये प्रोटेक्ट करने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है। तो थर्टी परसेंट और यहाँ पर आप लोग यहाँ पर जो वाटर वगैरह आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये कुछ ऐसी चीजें हैं यार जहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोग ये बनते हैं, तो कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए इसके लिए, बेसिक माइंड में क्लैरिटी आप लोगों को लेकर चलनी है। यूरोप के अंदर में एक चीज आप लोगों ने अभी नोटिस की होगी, जब से रसिया और यूक्रेन के बीच में लड़ाई हुई तब से एनर्जी का क्राइसिस काफी बड़ा देखने को मिलता है। और आप लोगों ने सुना है कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है, तो यूरोप में ये कहावत जो है वो सक्सेस होती है यहाँ पर नजर आ रही है। वहां पर सैंड यानी कि रेत से बैटरी जो है वो बनाई जा रही है और ये अभी काफी शानदार एक्सपेरिमेंट किया। बोला जा रहा है कि अगर रेत से बैटरी बन जाती है तो यहाँ पर सॉल्यूशन निकल जाएगा बहुत सारी प्रॉब्लम्स का। तो सैंड से जो बैटरी यहाँ पर बनाई जाएगी उसका बेसिक पर्पज क्या होगा, कैसे यूज किया जाएगा। सबसे पहले तो विंड या फिर सोलर एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाएगी। थर्टी परसेंट तो उसमें से जो भी बिल्डिंग्स वगैरह है, घर वगैरह है, वहां पर उसका इस्तेमाल कर लेंगे। बाकी बचा हुआ जो है वो कहां पर जाएगा, उसको सत्तर प्रतिशत को जो सैंड है, रेत है, उसको गर्म करने में यूटिलाइज किया जाएगा साठ से लेके एक हजार डिग्री सेंटीग्रेड तक। इतना गर्म करने के बाद में यहाँ पर फिर उससे एनर्जी निकाली जाएगी, जो एनर्जी स्टोर रहेगी उसके अंदर, फिर यहाँ से उसको इस्तेमाल किया जाएगा, यानी कि टेम्परेचर बढ़ा जाएगा एक तरीके से आप लोग ऐसे यहाँ पर बोल सकते हैं, जिसके बेस पर फिर यहाँ से इसको इस्तेमाल किया जाएगा। तो ये काफी एक अच्छा एक इनोवेटिव सॉल्यूशन अभी आप लोगों को यूरोप के अंदर देखने को मिला, जो कि फिनलैंड देश है उसके द्वारा यहाँ पर यह आविष्कार किया गया। तो फिनलैंड के द्वारा ये काफी अच्छा ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली और एक साइंस टेक्नोलॉजी के अंदर भी आप लोग इसको कनेक्ट कर सकते हैं, ये आविष्कार यहाँ पर सामने निकल कर आया। ओके, ऑस्ट्रेलिया के अंदर में ग्रेट जो बैरियर रीफ आप लोगों को कोरल रीफ देखने को मिलते हैं, ये दुनिया के सबसे बड़े कोरल रीफ हैं। ग्रेट ऑस्ट्रेलिया के पास में जाएंगे तो यहां पर आप लोगों को ये नजर आ जाएंगे। दो हज़ार तीन सौ किलोमीटर ये आप लोगों को एरिया देखने को मिलता है। लगभग चार सौ के करीब डिफरेंट टाइप यहाँ पर कोरल आप लोगों को नजर आ जाते हैं। लगभग पंद्रह सौ के करीब यहाँ पर मछली की जातें देखने को मिलती हैं और भी कई सारे जीव जंतु आप लोगों को यहाँ पर नजर आते हैं। तो ये जो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है तो काफी एक तरीके से ये ऐसा एरिया है, अगर दिक्कत होती है तो काफी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, तो इसको प्रोटेक्ट करने की बात की जा रही है। कोविड नाइन्टीन के टाइम पर ये six point four point six billion US dollar annually tourism से और, और कई सारे लोगों को यहाँ पर लगभग साठ हजार लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे रहा था। डिग्रेड हो रहा था ये एरिया, तो अभी साइंटिस्ट ने कुछ एक्सपेरिमेंट किया कि ताकि इसको प्रोटेक्ट किया जा सके, इसकी वजह से ये न्यूज में यहाँ पर आ गया है। तो बेसिक इंफॉर्मेशन है ये, थोड़ा सा आइडियाज के बारे में आप लोग रख सकते हैं। बॉम्ब साइक्लोन आप लोगों ने कई बार सुना, तो ये बॉम्ब साइक्लोन रिसेंटली अभी काफी खतरनाक तरीका इंपैक्ट डालता हुआ नजर आया यूएसए और कनाडा के ऊपर। तो बॉम्ब साइक्लोन के बारे में अगर कोई आप लोगों से पूछे तो आप लोगों को इसके बारे में पता होना चाहिए बॉम्ब साइक्लोन कहां पर देखने को मिला। तो इंपैक्ट क्या है, हर एक लेवल पर आप लोगों को इसका इंपैक्ट नजर आएगा। यानी कि बॉम्ब साइक्लोन के बारे में अगर बात करें तो आप लोग यहां पर बोल सकते हैं कि बॉम्ब साइक्लोन के बारे में यहाँ पर कि वहां पे काफी ज्यादा बर्फबारी आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर स्टॉर्म, यहाँ पर फ्लड वगैरह काफी कुछ डैमेज होता हुआ भी आप लोगों को यहाँ पर नजर आता है। इसी के साथ में थंडर स्टॉर्म वगैरह, विंड डैमेज, मतलब बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है।
तो इसके बारे में आप लोग समझेंगे। यहाँ पर बॉम्ब साइक्लोन के बारे में अगर आप लोगों से पूछा जाए तो ये अभी काफी लार्ज स्केल पर इंपैक्ट डालता हुआ नजर आया। कहां पर? दो कंट्री पर, यूएसए और कनाडा के अंदर में। तो ये कुछ बेसिक चीजें इसके बारे में। बॉम्ब साइक्लोन वर्सेस अगर हुरिकेन के बारे में बात करें तो cold air rapidly weak hurricane देखने को मिलता है, ऐसा बहुत ताकतवर नहीं, ठीक है। बाकी बात करें तो इसेंशियल इंग्रेडिएंट्स जो है वो आप लोगों को बॉम्ब साइक्लोन में देखने को मिलते हैं। हुरिकेन जो है वो लेट होता है एक तरीके से, एक तरीके से ना हुरिकेन जो है वो फॉर्म होता है late spring to the early fall, जबकि बॉम्ब साइक्लोन जो होता है वो from the late fall to the early spring, यानी कि अपोजिट होता है बॉम्ब साइक्लोन और हुरिकेन। तो ऐसे कॉन्सेप्ट आप लोगों से कई बार पूछे जाते हैं। तो ये काफी खतरनाक इंपैक्ट अभी पड़ा, जो कि बेसिक इन्फॉर्मेशन आप लोग यहाँ पर इसके बारे में देख सकते हैं, ठीक है। हुरिकेन कैसे फॉर्म होता है ये आप लोगों को पता ही है, बीच में एक आई बनती है, वहां से एक पूरा सिस्टम जो क्रिएट होता है। तो वो जो यहाँ पर ओशन वाटर होता है उसके बारे में आप लोगों को मैंने पढ़ाया भी था यहाँ पर। बेसिकली यहाँ पर जब ये हुरिकेन वाला कॉन्सेप्ट पढ़ाया तो ये पूरा प्रोसीजर यहाँ पर समझाने की भी कोशिश की गई है। तो एक आइडिया कम से कम आप, आप लोग रखिएगा, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। पॉलिटी एक ऐसा एरिया होता है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट भी होता है और यहाँ से डायरेक्ट आप लोगों से क्वेश्चन तो पता ही होने चाहिए, पर लेकिन सोसाइटी में क्या चल रहा होता है उसके बारे में भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलती है और एक अंडरस्टैंडिंग आप लोगों की डेवलप होती है। जैसे कहीं पर कोई इलेक्शन हो गया तो उसके बारे में पता रहेगा इलेक्शन कैसे हो रहे हैं, किस तरीके से यहाँ पर गवर्नमेंट फॉर्म होती है, तो सारी चीज़ें आप लोग अंडरस्टैंड कर पाते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये टॉपिक हो जाता है। रिसेंटली अभी जब गुजरात में इलेक्शन आप लोगों को देखने को मिले थे उस टाइम पर यहाँ पर आम आदमी पार्टी जो है वो बहुत बुरी तरह हारी। ये शब्द अगर यूज़ किया जाए तो कोई गलत बात नहीं होगा, पर लेकिन एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी जो कि वहाँ पर अभी पैर जमाने वाली थी, वो पॉलिटिकल पार्टी अगर कुछ सीट भी निकाल कर लेकर आती है तो एक अच्छी बात भी आप लोग बोल सकते हो। पर लेकिन इससे ज़्यादा जो डिस्कशन किया गया वो ये नहीं कि हार जीत का, सबसे ज़्यादा डिस्कशन किया कि गुजरात के इलेक्शन के बाद में ये आम आदमी पार्टी जो है वो नेशनल पॉलिटिकल पार्टी बन चुकी है। मतलब इससे पहले यहाँ पर ये स्टेट कैटेगरी में आया करती थी, अब ये नेशनल लेवल की पॉलिटिकल पार्टी बन चुकी है। मतलब मतलब देश के अंदर में अब नौ ऐसी पॉलिटिकल पार्टी हैं जो कि नेशनल लेवल की पॉलिटिकल पार्टी बन चुकी है, जिसमें आम आदमी पार्टी का भी नाम जो है वो शुमार है। आम आदमी पार्टी 2022 में यहाँ पर ये बनी, 10 साल पहले लगभग बनाई गई थी। 10 साल बाद ये एक तरीके से बोल सकते हैं कि ये पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी का एक दायरा इसको मिला। क्यों? 2022 में हम लोग बैठे हुए हैं और 2000 बेसिकली 2022 आप लोग देखते हैं अभी यहाँ पर गया है, और 2012 में यहाँ पर ये पॉलिटिकल पार्टी जो है वो बनाई थी, ठीक है। ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस जो है ये 1998 की पार्टी है, ये बेसिकली 24 साल पुरानी है, ये बेसिकली आप लोग यहाँ पर देखते हैं। इसी के साथ में बहुजन जो समाज पार्टी, बहुजन जो यहाँ पर समाज पार्टी है बीएसपी, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा 1984 में यहाँ पर बनाई गई थी। भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर ये 1980s में बनाई गई थी, सेंट्रल लेवल की पार्टी है। कम्युनिस्ट पार्टी ये 1925 में बनाई गई, काफ़ी पुरानी है।
Communist party of India Marxist 1964 में बनाई गई। इंडियन नेशनल कांग्रेस ये सबसे पुरानी पॉलिटिकल पार्टी आप लोगों को देखने को मिलेगी 1885 में, 137 साल पुरानी है ये political party. National Congress party जो आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ये सेंटर आप लोग देखने को मिलेगा, ये बेसिकली बाद में इसमें से निकल कर ही आई, ठीक है, दूसरे वाली इसमें से, तो ये निकाल कर एक नई पॉलिटिकल पार्टी बनाई गई। और नेशनल जो पीपल्स पार्टी है यहाँ पर, ये आप लोगों को देखने को मिलेगी 2013 में एक नई पॉलिटिकल पार्टी यहाँ पर बनाई गई थी। तो टोटल मिलाकर यहाँ पर आज की डेट में नौ ऐसी रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी देश के अंदर में हो चुकी हैं जो कि सेंट्रल लेवल की हैं। ये यहाँ पर नेशनलिस्ट है और यहाँ पर ये बेसिकली नेशनल है, तो दोनों में कंफ्यूज मत होना। तो नेशनल इंडियन नेशनल कांग्रेस हो गया और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी है, तो दोनों के नाम में कंफ्यूज मत हो जाना आप लोग, ठीक है। अभी यहाँ पर आम आदमी पार्टी को नेशनल लेवल का दर्जा मिला है, तो नेशनल लेवल का दर्जा बनने के लिए क्या कंडीशन है और स्टेट लेवल का दर्जा देने के लिए क्या कंडीशन है, ये बड़े ही स्पष्ट शब्दों में आप लोगों के सामने लिखा हुआ है। वीडियो को पॉज करना, इसको बेसिकली थोड़ा सा एक बार नजर डाल लेना, क्योंकि नंबर ही है कि चार या चार से ज़्यादा स्टेट में रिकॉग्नाइज किया जाए। कैंडिडेट जो यहाँ पर अगर इलेक्शन हो रहे हैं तो एटलीस्ट सिक्स परसेंट वोट यहाँ पर वैलिड होनी चाहिए, इसके बारे में बात की जा रही है। एटलीस्ट दो बेसिकली यहाँ पर परसेंट जो है वो टोटल सीट लोकसभा की मिलनी चाहिए, या फिर यहाँ पर not less than three state के अंदर में, तो तब यहाँ पर एक नेशनल लेवल की पार्टी बनेगा। कुछ ऐसी ही कंडीशन यहाँ पर है, तो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो इंपॉर्टेंट है पर याद रखना, क्योंकि अभी पॉलिटिकल पार्टी को नेशनल लेवल का दर्जा दिया गया है तो क्वेश्चन बन सकता है। ये मत बोलना क्वेश्चन कहाँ से आ गया, पढ़ाया नहीं था, पढ़ाया, और ये पॉलिटी में भी चैप्टर कवर कर रखा है मैंने, ठीक है। दोस्तों कोऑपरेटिव सोसाइटी एक ऐसा टॉपिक है जो कि हमेशा आप लोगों को ये न्यूज़ में देखने को मिलेगा। नाम में ही आप लोग समझ सकते हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटी मतलब कोऑपरेशन करेंगे एक दूसरे के साथ मिलकर, एक ऐसा समाज, एक ऐसी सोसाइटी बनेंगे। ये कॉन्सेप्ट पे काम करता है जिसे बोलते हैं हेल्प ईच अदर, यानी कि एक दूसरे के साथ में मिलकर कैसे काम करना है उसके ऊपर यहाँ पर ये चलता है। तो कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या है, एक तरीका वॉलेंट्री एसोसिएशन है। यहाँ पर इंडिविजुअल आप लोग बोल सकते हैं, या इंडिविजुअल एक साथ में इकट्ठे आते हैं और एक कॉमन गोल वो तैयार करते हैं कि क्या क्या चीज़ें हम लोग को लेकर चलनी है। अचीवमेंट्स जो है उनका एक कॉमन इकोनॉमिक इंटरेस्ट रहता है, यानी कि एक पर्टिकुलर एरिया में वो काम करने को बेसिकली चीज़ों को आगे लेकर चलते हैं। अगर मैं आप लोगों से जुडिक्शन के बारे में बात करें तो सेवन्थ जो शेड्यूल है उसमें इसको संविधान के अंदर में रखा गया है, स्टेट लिस्ट के अंदर में। सेवन्थ शेड्यूल में आप लोगों को पता है तीन लिस्ट होती हैं, एक को यूनियन लिस्ट बोलते हैं, दूसरी को <clears throat> स्टेट लिस्ट और तीसरी को कॉन्करेंट। तो स्टेट लिस्ट के अंदर में रखा गया है, पर लेकिन अगर एक इस सोसाइटी किसी स्टेट के अंदर में है तो समझ में आता है। अब सोचो कि एक सोसाइटी जो है वो तीन चार स्टेट के अंदर में हो गई है, तो इससे क्या होगा, इससे अब ये होगा कि वो जो सोसाइटी तीन चार स्टेट के अंदर में चली गई है तो कहीं ना कहीं अब वो मल्टी एक एक तरीके से स्टेट सोसाइटी बन चुकी है, तो उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट भी एंट्री कर लेती है और मल्टी जो स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी है उसको यहाँ पर आप लोग फिर एक कॉन्करेंट लिस्ट वाले सब्जेक्ट में आप लोग समझ सकते हैं।
अगर बात करूं इस पर्टिकुलर सोसाइटी के चैप्टर के बारे में तो बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर ये। हमारे संविधान के अंदर में नाइन्टी सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया गया 2011 में, और पार्ट इलेवन बी के सॉरी नाइन बी के अंदर में यहाँ पर जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज को ऐड किया गया, ठीक है। ये कहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी, पार्ट नाइन बी के अंदर में। नाइन ए में क्या है, म्यूनसिपैलिटी है, नाइन में क्या है, पंचायत है। तो इसमें यहाँ पर आगे फिर इसको नाइन बी में क्या कर दिया यहाँ पर, ये आप लोगों को सिस्टम देखने को मिला है। Directive principle of state policy DPSP के अंदर अगर आप लोग जाएंगे तो आर्टिकल 43 बी में आप लोगों को ये सारी चीजें देखने को मिलती है, यानी कि सोसाइटी के बारे में ये डीपीएसपी में भी है। और कहां से बनाने की पावर आप लोगों को मिलती है, तो ये मैंने आप लोगों को बताया था कि आर्टिकल 19 के ए के अंदर में, जब आर्टिकल 19 के अंदर में आप लोग जाएंगे तो सी के अंदर में कोऑपरेटिव सोसाइटी आप लोगों को पार्ट थर्ड में फंडामेंटल राइट भी दिया गया है कि आप लोग कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है वो फॉर्म कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके ऊपर आप लोगों से कई बार क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं और इसके चलते आप लोग इसको डाउट में मत रखिएगा, ये टाइम टू टाइम न्यूज़ में भी रहता है। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, कोई भी डाउट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक जो है यहाँ पर हम लोग बात करेंगे कैग के बारे में, और कैग के साथ में डीआरडीओ आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो controller and auditor general of India, जिसको आप लोग कैग बोलते हैं, उसके द्वारा अभी यहाँ पर डीआरडीओ से रिलेटेड कुछ बातें बताई गई कि डीआरडीओ के कुछ प्रोजेक्ट थे जो उसके द्वारा कंप्लीट नहीं किए गए हैं। तो ओवरऑल जो इनएफिशिएंट मैनेजमेंट देखने को मिला डीआरडीओ का, प्रोडक्शन जो होना चाहिए, जिस तरीके से चीज़ें चलनी चाहिए वो नहीं यहाँ पर चल पाई। इसी के साथ में बहुत सारी चीज़ें डिले हैं यहाँ पर सैंक्शन करने में प्रोजेक्ट के। 178 में से 119 प्रोजेक्ट जो हैं वो ओरिजिनल शेड्यूल से भी पीछे काफ़ी चल रहे हैं। बहुत सारे केसेज ऐसे हैं जहां पर ओरिजिनल टाइम फ्रेमवर्क जो है बेसिकली वो फॉलो करने की बात की जाती है, पर लेकिन लैक ऑफ सिनर्जी देखने को मिल रही है सर्विसेज में और डीआरडीओ के बीच में। तो इसके चलते बहुत ज़्यादा यहाँ पर न्यूज़ में आ गया था, ठीक है। तो defence research and development organisation के बारे में कुछ बातें हैं जो आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जाए तो कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। डीआरडीओ जो है यहाँ पर defence research and development organisation जो है इसके बारे में आप लोग याद रखना, स्टैब्लिश किया गया था यहाँ पर ये 1958 में, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा और ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर आप लोगों को नजर आता है, ठीक है। बहुत सारे मिशन है देश के अंदर में, बहुत सारे काम करते हैं। तो defence research and development organisation ये बेसिक चीजें हैं जो आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये वो एरिया है जहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों के देखने को मिलते हैं। तो कोई भी कंफ्यूजन इससे रिलेटेड आप लोगों को नहीं होना चाहिए। कैग कौन से आर्टिकल में रखा गया है ये आप लोगों को बताना है, कैग के बारे में इंफॉर्मेशन आप लोगों को बतानी है, ठीक है। तो देखता हूँ कौन कौन सही आंसर इसका देता है, ठीक है। दोस्तों ये जो एरिया है यहाँ पर हम लोग गवर्नेंस से रिलेटेड जो टॉपिक है उनको हम लोग कवर करते हैं। वैसे कई सारे बच्चे बोले थे कि सर पॉलिटी और गवर्नेंस को एक साथ में कर दिया करो, क्योंकि दोनों के टॉपिक जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा है, एक तरीके से सिमिलर टाइप के टॉपिक देखने को मिलते हैं। कोई नहीं यार, फिर भी अपनी चीज़ें जो हैं वो सेपरेट लेकर चलते हैं। अगर लगेगा कि इस दिन बहुत ही कम टॉपिक है या फिर है नहीं तो उनको मर्ज कर दिया करेंगे, ठीक है। बाकी आप लोगों को एक सेपरेट सेक्शन रहता है गवर्नेंस का, तो उसको अच्छे से आप लोग यहाँ पर कवर कर सकते हैं। गवर्नेंस में ज़्यादा चीज़ें आती हैं एज कंपेयर टू पॉलिटी के, ठीक है। तो ये आप लोग समझिए, तो अच्छे से डिस्कस करेंगे।
काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है कि अगर बात करें हमारे देश के अंदर में जो बिहार राज्य है उसके अंदर जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिस है उसको पेपरलेस बनाने की बात की जा रही है, यानी कि सब कुछ यहाँ पर ऑनलाइन देखने को मिलेगा। तो इन्हें first in Bihar district office goes paperless, तो इसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो यहाँ पर जो सहरसा जो है वो फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट बन चुका है बिहार के अंदर में, जो कि एक पेपरलेस डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पेपरलेस का फायदा क्या है? अब मान लीजिए आप लोग ऑफिस में जाते हैं, वहाँ पर आप लोगों को अपना कोई डॉक्यूमेंट्स बनवाना है तो कुछ ना कुछ पैसे आप लोगों को देने पड़ते होंगे। आप लोगों ने ये चीज़ जरूर फील की होगी कि कुछ ना कुछ पैसा देकर ही काम होता है, तो उसको रोका जा सकेगा। तो इंडियन रेड टेपिज्म जो करप्शन देखने को मिलता है, तो उसके चलते ई ऑफिस इनिशिएटिव जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। ऐसा नहीं है कि हमारे देश में पहली बार यहाँ पर ये चीज़ें देखने को मिली है। अगर बात करेंगे आप लोग, ये ऑलरेडी इदुक्की डिस्ट्रिक्ट जो केरला में वो 2012 में पेपरलेस बन चुका है और बिहार जो है वो 2022 में बना। तो लगभग बार आप लोग देखते हैं लगभग 10 साल बाद यहाँ पर देखने को मिली। हैदराबाद जो है ऑलरेडी यहाँ पर 2016 में बन चुका है। तो इस तरीके से ये ऑलरेडी हमारे देश में प्रोजेक्ट चल रहे हैं, पर हाँ डिपेंडेंट रहता है स्टेट के ऊपर कि स्टेट इसको लेकर क्या एफर्ट डाल रहा है। तो गवर्नमेंट मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट है वो अपने हिसाब से डिसाइड कर लेते हैं कि कैसे कैसे उनको ये चीज़ें करनी है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, जो खासकर हम लोग डिजिटल इंडिया के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफिसेज अगर डिजिटल हो तो जो आम जनता है वो भी इन चीज़ों को समझेगी और इसको डिजिटल फॉर्म में एक्सेप्ट करना स्टार्ट करेगी, है कि नहीं? आप लोगों की क्या राय है? काफ़ी इंपॉर्टेंट एक टॉपिक आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं मिनिस्ट्री ऑफ पावर के बारे में, उसके द्वारा लॉन्च किया गया यहाँ पर प्रोक्योरमेंट ऑफ एग्रीगेटेड पावर, ये 4500 मेगावाट का देखने को मिल रहा है 5 साल में। तो ये शक्ति पॉलिसी के तहत यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो शक्ति पॉलिसी के बारे में आप लोग याद रखिएगा, पूछा जा सकता है आप लोगों से। तो scheme of harnessing and allocation कोयला ट्रांसपेरेंसी इन इंडिया, ये इसका नाम रखा गया है। यानी कि कोयला जो है वो बेसिकली कैसे उसका यूटिलाइजेशन करना है उसके ऊपर फोकस यहाँ पर किया जाएगा। तो किसकी स्कीम है यहाँ पर ये? तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर की स्कीम है, लॉन्च की गई थी 2017 में, एक तरीके से आगे आने वाले टाइम में, ताकि एक प्रॉपर सप्लाई मेंटेन रखी जा सके। अभी कोविड नाइन्टीन के टाइम पर बहुत सारी सप्लाई चेन जो है वो डिसरप्ट हो गई थी और भी कई सारे इश्यूज देखने को मिले थे जिसकी वजह से प्रॉपर हम लोग चीज़ों को इंप्लीमेंट नहीं कर पाए। तो उसी के चलते यहाँ पर ये प्रॉपर एक सिस्टम हम लोग लेकर आए थे। तो इसको आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं। कल को क्वेश्चन पूछा जाए इसके बारे में तो कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है अपने आप में, ठीक है। बेसिक है पर लेकिन इंपॉर्टेंट है। खासकर अगर कोयले की सप्लाई नहीं होगी तो आप लोग खुद सोचकर चलिए तो वहां पर इलेक्ट्रिसिटी कैसे हम लोग जनरेट कर पाएंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। एक पर्टिकुलर मुद्दा जो कि लगभग कई सालों से न्यूज़ में यहाँ पर चल रहा है, ये कुकी चिन रिफ्यूजी। तो यहाँ पर इंडिया और बांग्लादेश के द्वारा अभी यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट किया गया है ये कुकी चिन रिफ्यूजी को लेकर, जो कि यहाँ पर मिजोरम के अंदर एंटर किए हैं। अगर बात करें ये मिजो कम्युनिटी के साथ में एथनिक टाई इनकी आप लोगों को देखने को मिलेगी। वैसे चितगोंग जो हिल एरिया है वहां के साथ में यहाँ पर ये नॉर्मली कनेक्ट किया करते थे, ठीक है।
म्यांमार बॉर्डर जो कि त्रिपुरा के साथ में मिलता है और मिजोरम जो है, खासकर अगर आप लोग मैप में देखेंगे तो आप लोग चीज़ों को अंडरस्टैंड कर पाएंगे। जैसे देखिए यहाँ पर, तो ये हो गया बेसिकली त्रिपुरा, ठीक है, और ये हो गया मिजोरम। तो म्यांमार वाला एरिया जो है वो मिजोरम के साथ में यहाँ पर टेक कनेक्ट करते हैं। तो इस पर्टिकुलर रीजन में ये कोई ऐसे अगर कोई इंसिडेंट देखने को मिलता है तो कहीं ना कहीं वो एक इंपॉर्टेंट इंसिडेंट यहाँ पर हो जाता है। तो Myanmar on the south east, Tripura on the north, Mizoram जो है उसके ईस्ट में चितगोंग डिस्ट्रिक्ट है, वहां से ये काफी लार्ज स्केल पर लोग जो है वो यहाँ पर प्लान किए और जिसके चलते यहाँ पर ये इशू निकल कर आता है, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक है यहाँ पर, अगर पूछा जाए तो हल्का सा एटलीस्ट आप लोगों को तो पता होगा कि ऐसा कुछ चल रहा है, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिए कि कहाँ पर है ये इशू और ये किस तरीके से मुद्दा यहाँ पर देखने को मिलता है। कुछ डेटा है आप लोगों के लिए वैसे रिफ्यूजी से related, status of refugee in India. तो हमारे देश में पार्टीशन से पहले काफ़ी लोग पाकिस्तान से आए, तिब्बतन रिफ्यूजी आप लोगों को देखने को मिलते हैं। इसी के साथ में चकमा और हिजगोंग वे बांग्लादेश से आप लोगों को देखने को मिलते हैं। बांग्लादेशी रिफ्यूजी ये तो आप लोगों को पता ही 1965 और 1971 की वॉर के टाइम पे। श्रीलंका से तमिलियन रिफ्यूजी, रोहिंग्या कम्युनिटी म्यांमार से। तो ये ऐसे इशू हैं जहां से आप लोगों के लिए चीज़ें मैच करने के लिए भी आ जाती है, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना, तीन टर्म्स के बारे में मैं आप लोगों को बताता हूं यहाँ पर, रिफ्यूजी, माइग्रेंट और इसी के साथ में इंटरनेशनली डिस्प्लेस्ड पर्सन कौन से होते हैं। रिफ्यूजी का मतलब क्या होता है? ये वो पर्सन जिनको फोर्स किया जाता है एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए, जो अपने देश के अंदर में उनको प्रोसिक्यूशन से जो डर लगता है अपने देश के अंदर में, तो इसलिए वो भागते हैं वहां से छोड़कर, ठीक है। यानी कि अपनी जान बचाकर वहां से भाग जाना, उसको रिफ्यूजी कहते हैं। माइग्रेंट जो होता है वो अपना होम छोड़ते हैं कहीं और सेटल होने के लिए, बेटर अपॉर्चुनिटी के लिए। मतलब माइग्रेंट जो है वो कहीं ना कहीं रिफ्यूजी के कंपेयर में एक ज़्यादा पॉजिटिव टर्म है। आप लोग माइग्रेंट हो गए, कहीं पर जाकर रहने लगे, क्यों? क्योंकि फादर की जॉब थी वहां पर, ठीक है। <coughs> इस तरीके से समझ सकते हैं, एजुकेशन लेनी थी अच्छी तो आप लोग वहां पर जाकर माइग्रेंट हो गए, तो बेटर अपॉर्चुनिटी के लिए। इंटरनेशनली डिस्प्लेस्ड पर्सन जो होते हैं वो फोर्सफुली यहाँ पर जब अपने एक तरीके से forcefully has been forced to flee their home within their own country. तो यहाँ पर सॉरी इंटरनेशनली बोला था मैं इसको, इंटरनली डिस्प्लेस्ड पर्सन बोलते हैं, यानी कि बाहर किसी देश में भाग जाएं तो आप लोगों को देखने को मिलेगा, और यहाँ पर इंटरनली अपने ही देश के अंदर में अगर कोई कंडीशन देखने को मिले भागे वहां पर, तो ये कंडीशन नजर आएगी, यानी कि अपने ही देश में इंटरनली डिस्प्लेस्ड रिफ्यूजी कहीं बाहर छोड़कर भागे और माइग्रेंट तो अपने काम के लिए यहाँ पर जाना, तो ये आप लोग याद रखना। बैम्बो जो कि नॉर्मली आप लोगों को एक घास की कैटेगरी में इसको रखा गया है, बैम्बो जो है याद रखिएगा, बैम्बो को यहाँ पर ट्री नहीं माना जाता है, इसको ग्रास माना जाता है, इसीलिए बैम्बो को आप लोग काट सकते हैं आसानी से। बैम्बो एक ऐसा सेक्टर है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। तो नेशनल बैम्बो मिशन लॉन्च किया गया था 2018-19 में, और ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट जो है वो मिलकर काम करती है ताकि बैम्बो को यहाँ पर बूस्ट किया जा सके, और ये काफी इंपॉर्टेंट एरिया होता है। अगर आप लोग इसको ध्यान से देखोगे, बहुत सारे ऐसे सामान होते हैं जो कि बांस की लकड़ी से यहाँ पर बनाए जाते हैं, तो कई बार यहाँ पर ये किसानों की रोजी रोटी होती है, इसलिए ministry of agriculture and farmer welfare के अंडर में इसको रखा गया है। Status of the bamboo production in India अगर देखो तो इंडिया जो है वर्ल्ड में सेकंड लार्जेस्ट बैम्बो का प्रोड्यूस है आफ्टर चाइना, यानी कि पहले नंबर पर है चाइना, दूसरे नंबर पर है इंडिया।
80% जो बैम्बो फॉरेस्ट हैं वो एशिया के अंदर में इंडिया, चाइना और म्यांमार में आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। यानी कि आप लोगों को बहुत बड़ा प्रोडक्शन का एरिया इंडिया और चाइना ही देखने को मैक्सिमम मिल जाता है। इनिशिएटिव क्या है? बैम्बो क्लस्टर बनाए, एमएसपी में इनके हाइक किया गया, इसी के साथ में यहाँ पर रिमूव किया गया इसको ट्री से, ट्री पेड़ पौधे काटने की आज़ादी नहीं है तो घास की कैटेगरी में डाल दिया ताकि इसको आसानी से इस्तेमाल किया जा सके। फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो भी यहाँ पर इसको कई तरीके से इस्तेमाल करती हुई देखने को मिलती है। बाकी बेनिफिट क्या है बैम्बो के, अगर बात करें तो फास्टेस्ट ग्रोइंग प्लांट है ये, इसको काटोगे ना इतनी जल्दी जल्दी इसमें से पेड़ निकल कर आएंगे कि पता भी नहीं चलता है, तो इसलिए यहाँ पर ये काफ़ी अच्छे से इसको बढ़ते हुए भी आप लोग पाते हैं। इसके लिए कोई रिक्वायर नहीं है प्लांट करने की, एक बार लगा दिया तो लंबे समय तक चीज़ें जो हैं वो आप लोगों को चलती हुई यहाँ पर नजर आती हैं। एक बार लगा दो तो जो पेड़ होता है वो काफ़ी दिनों में लंबा होता है, पर लेकिन ये पाँच साल में इसको आराम से आप लोग हार्वेस्ट कर सकते हो। हंड्रेड परसेंट बायोडिग्रेडेबल है, अगर कोई प्रोडक्ट इसका बनाया जाता है तो आसानी से उसको बायोडिग्रेडेबल की कैटेगरी में आप लोग रख सकते हो। स्टोर किए जा सकते हैं अप टू सिक्स हंड्रेड टन जो कार्बन पर हेक्टेयर, और प्रोड्यूस करते हैं ऑक्सीजन, यानी कि एक तरीके से यहाँ पर ये एक तरीके से इन्वायरमेंट के लिए काफ़ी अच्छे हैं। ग्रास की कैटेगरी में इनको डाला गया है, ठीक है, तो ये 35 मीटर तक भी यहाँ पर लंबे हो जाते हैं। ये लगभग आप लोगों को देखने को मिले, काफ़ी अच्छी कैटेगरी में इसको देखोगे अगर आप लोग। बाकी यहाँ पर लगभग 30 सेंटीमीटर तक इनका डायमीटर हो जाता है। डायमीटर यानी कि एक तरीके से आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं जो कि आप लोगों की जो बेसिकली त्रिज्या होती है ना, ठीक है, तो उसका डबल आप लोग डायमीटर बोल देते हो, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर अगर बात करें जो बैम्बो है यानी कि जो बांस है वो लो कार्बन ऑल्टरनेटिव है यहाँ पर मटेरियल, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है एज कंपेयर टू जो दूसरे प्रोडक्ट होते हैं टिम्बर, सीमेंट और स्टील, जो कि इस्तेमाल किए जाते हैं कई बार घर वगैरह बनाने में, तो इसका इस्तेमाल किया जाएगा, तो यहाँ पर इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी है। नेच-, ये नेचुरल नाइट्रोजन को सोइल के अंदर से यहाँ पर निकालता है और कोई केमिकल भी ऐड नहीं करता है। कार्बन डाइऑक्साइड को 3.5% प्रतिशत मोर इफिशिएंटली यहाँ पर ये इन्वायरमेंट से हटाता है। तो इतनी सारी अच्छी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी जो कि आप लोग समझ सकते हैं। Global CO two emission by sector अगर आप लोग देखें यहाँ पर किसके द्वारा कितना एमिशन यहाँ पर किया जाता है, तो सबसे ज़्यादा जो एमिशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है वो है इंडस्ट्रीज से, ठीक है, फिर ट्रांसपोर्टेशन से, ठीक है, फिर दूसरे नंबर पर यहाँ पर बिल्डिंग जो ऑपरेशन, ठीक है, फिर यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन से देखने को मिलेगा, और बिल्डिंग मटेरियल जो कंस्ट्रक्शन के थ्रू यहाँ पर 11%। तो सोचो अगर यहाँ पर बैम्बो का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दिया तो कहीं ना कहीं ये वाला एमिशन जो है वो कम हो जाएगा और इन्वायरमेंट फ्रेंडली चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो है कि नहीं है इंपॉर्टेंट यहाँ पर, तो ऐसे आप लोग कनेक्ट करके देख सकते हैं। और सारे के सारे जो भी आइटम इससे बनाए जाते हैं ये कंप्लीटली बायोडिग्रेडेबल है, ये सबसे अच्छी बात आप लोगों को यहाँ पर इसकी देखने को मिलती है, तो इसलिए अप्रिशिएट करने लायक चीज़ है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा ई संजीवनी। संजीवनी नाम कहाँ से आता है? आप लोगों ने रामायण देखी है? बताओ किसने किसने देखी है? तो रामायण में आप लोगों ने देखा होगा लक्ष्मण के लिए बेसिकली हनुमान जी जो है वो संजीवनी लेकर आते हैं जान बचाने के लिए, तो उसी के नाम पर ये संजीवनी रखा गया है। तो यहाँ पर नेशनल टेलीमेडिसिन सर्विस जो है इंडिया के अंदर में ई संजीवनी, तो ये बेसिकली ये यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खासकर ऑनलाइन आप लोग कंसल्ट कर सकते हैं डॉक्टर के साथ में।
आसानी से। और आप लोगों के लिए कहीं ना कहीं एक तरीके से फिजिकली जब किसी इंसान के साथ में जाकर बातें करते हैं और आप लोग यहाँ पर डिजिटल प्लेटफॉर्म पर मिलते हैं तो दोनों में डिफरेंस आप लोगों को नजर आएगा। ये संजीवनी जो है कोहेसिव पार्ट है यहाँ पर आयुष्मान भारत, अगर बात करें डिजिटल हेल्थ मिशन का, तो इसके चलते आप लोग इसके बारे में समझ सकते हैं किससे रिलेटेड है यहाँ पर, ये बेसिक इंफॉर्मेशन है, ध्यान रखिएगा। ये एक ऐसी स्कीम है जो कि टाइम टू टाइम आप लोगों को न्यूज़ में देखने को मिलती है। वन डिस्ट्रिक्ट और वन प्रोडक्ट, एक डिस्ट्रिक्ट में से एक प्रोडक्ट फेमस कर देना है और ये इसकी वजह से यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी रहती है। तो डिस्ट्रिक्ट को एक्सपोर्ट हब बनाना है। मान लीजिए आप लोगों के डिस्ट्रिक्ट में जो है संतरे जो है वो काफ़ी अलग क्वालिटी के आते हैं, तो उसको आपके डिस्ट्रिक्ट का एक प्रोडक्ट बना देंगे और फिर उसको एक्सपोर्ट करना स्टार्ट कर देंगे। तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट जो है यहाँ पर ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, अडेप्ट की जा रही है यहाँ पर P F P M F M E, इसकी फुल फॉर्म आप लोग बताइए, बताइए क्या बेसिकली लिखी हुई तो यहीं पर ही। <laughs> अगर बात करें यहाँ पर ये एक चेन डेवलपमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा ढांचागत सपोर्ट प्रोवाइड करवाने के लिए, और इसका मतलब है प्रधानमंत्री formalisation of micro food processing enterprise, यानी कि जो भी माइक्रो फूड प्रोसेसिंग जो भी मन, जो भी यहाँ पर एक तरीके से एंटिटी है उसके ऊपर फोकस देना इनका मतलब है। लॉन्च किया गया था 2020 के अंदर में, और ये बात करेंगे तो इंप्लीमेंट करती है 5 ईयर 2024-25 तक का, ताकि जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है उसको यहाँ पर इंप्रूव किया जा सके। तो ये बहुत ही एक बेसिक सी चीज़ है जो कि आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, कोई भी कंफ्यूजन इसको लेकर आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। ये एक ऐसी न्यूज़ है जिसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। नेशनल ओवरसीज स्कॉलरशिप के बारे में बात की जा रही है। नेशनल ओवरसीज स्कॉलरशिप स्कीम जो है वो सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। एम है कि लो इनकम स्टूडेंट्स को यहाँ पर सपोर्ट प्रोवाइड कराया जा सके ताकि वो हायर एजुकेशन के लिए अगर बाहर पढ़ना चाहते हैं तो वो पढ़ सके। इसके तहत यहाँ पर फ्रेश जो है यहाँ पर अवार्ड दिया जाता है लगभग 125, जो इंप्लीमेंट की जाती है department of education person with disability के द्वारा, जो कि ministry of social justice and empowerment के अंदर में आती है। रिजर्वेशन 30% वुमेन के लिए है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि 60% मार्क होने चाहिए इक्विवेलेंट ग्रेड के अंदर में, तभी ये स्कॉलरशिप प्रोवाइड कराई जाएगी। तो ये आप लोग याद रखिएगा। एक और स्कीम यहाँ पर जो कि अभी रिसेंटली कई सारे एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन भी पूछे गए, ये है पीएम सेवा निधि। पीएम सेवा निधि जो है एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जो कि affordable working capital loan provide कराती है उन लोगों के लिए जो कि स्ट्रीट वेंडर होते हैं, यानी कि सड़कों पर जो बेसिकली अपना सामान बेचते हुए पाए जाते हैं, रेडी ठेले वाले, कोई गोलगप्पे वाला, कोई सब्जी वाला, कोई फल फ्रूट्स वाला, तो उनके लिए यहाँ पर दस हज़ार तक का ये एक लोन प्रोवाइड कराती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये इंटरेस्ट सब्सिडी जो है यहाँ पर सेवन परसेंट की मंथली कैश जो बैक अगर कोई देता है तो उसको इंसेंटिव भी मिलेगा। तो यहाँ पर समझ सकते हैं कि एक तरीका ये शॉर्ट टर्म में यहाँ पर बिना कोलेटरल के, यानी कुछ गिरवी नहीं रखना है और आप लोगों को लोन मिल जाएगा, ठीक है। टाइम पर पे करते हैं लोन तो उसके लिए भी गवर्नमेंट सपोर्ट प्रोवाइड करा रही है ताकि लोन को इफेक्टिवली पे भी किया जा सके, ऐसा नहीं कि वो एनपीए बन गया यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट बन गया। तो गवर्नमेंट का ये एक सपोर्ट आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा।
गंगा को क्लीन करना एक ऐसा मुद्दा है जो कि हर एक जो गवर्नमेंट आती है वो स्टार्ट करती है, पर लेकिन कोई कर नहीं पाती है। फिलहाल की गवर्नमेंट इसको लेकर काफ़ी सीरियस तरीके से लगी हुई है। तो जल शक्ति के चलते यहाँ पर जो मिनिस्ट्री है उसके द्वारा टेंथ एम्पावर टास्क फोर्स जो यहाँ पर अभी देखने को मिली, ताकि national mission for clean Ganga को इंप्लीमेंट किया जा सके। आज की बात नहीं है, national mission for clean Ganga जो है ये बेसिकली इंप्लीमेंट किया जाता है नेशनल गंगा काउंसिल के द्वारा, जो कि स्टैब्लिश की गई थी ट्वेल्थ अगस्त 2011 में under the society registration act 1860 के। ऑब्जेक्टिव क्या है? रिड्यूस करेगा पोल्यूशन और इंश्योर करेगा कि कैसे गंगा को रिजुनेट करना है, क्योंकि गंगा एक पवित्र रिवर की तरीके से देखी जाती है और इसकी पूजा की जाती है हमारे देश में। तो इतनी पवित्र रिवर को यहाँ पर जिसके साथ में लोगों की श्रद्धा जुड़ी हुई है, तो इसको साफ करना तो यहाँ पर बनता ही है। नमामि गंगे प्रोग्राम जो है वो इंटीग्रेटेड कंजर्वेशन मिशन था जो कि अप्रूव किया गया था जून 2014 में। दो ऑब्जेक्टिव थे, एक तो पोल्यूशन कैसे कम करना है और कैसे गंगा को फिर से रिजुनेट करना है, यानी कि जिंदा करना है, और ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर ऑपरेट कर रहा था। इंप्लीमेंट किया जाता है यहाँ पर जो नमामि गंगे को यहाँ पर स्टेट के साथ में मिलकर भी, क्योंकि जिन जिन राज्यों से गंगा होकर जा रही है उन राज्यों का पार्टिसिपेशन जरूरी है। अगर वो राज्य पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं तो फिर गंगा को क्लीन करने में हम लोगों को बहुत ही मेहनत लगेगी और क्लीन भी नहीं कर पाएंगे, इसलिए उन राज्य को साथ में लेकर चलना जरूरी है। तो किस किस राज्य से गंगा होकर जाती है, ये क्वेश्चन का आंसर बेसिकली आप लोगों को देना है। ओके, ये काफी इंपॉर्टेंट एक प्रोग्राम है जिसको यहाँ पर पीएम आदि आदर्श ग्राम योजना आप लोग बोलते हो, पीएमएएजीवाई। तो बेसिक इसका मतलब क्या है, यहाँ पर एक तरीके से मिटिगेट करेगा गैप और प्रोवाइड करेगा बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो विलेज एरिया है और ट्राइबल पॉपुलेशन बेसिकली यहाँ पर कवर करता है। ये एक सेंट्रल सेंट्रल जो शेड्यूल्ड ट्राइबल जो कंपोनेंट भी आप लोगों को देखने को मिलेगा इस स्कीम के अंदर में, जिनके लिए फंड अवेलेबल यहाँ पर कराता है। ठीक है, 2021 से लेकर 25-26 तक का ये इंप्लीमेंट की जाएगी ministry of minority ministry of tribal affair के द्वारा, जिसमें यहाँ पर फोकस किया जा रहा है कि एटलीस्ट 50% ऑफ जो यहाँ पर शेड्यूल्ड ट्राइब पॉपुलेशन जो है और 500 के करीब जो यहाँ पर शेड्यूल्ड ट्राइब अक्रॉस द जो स्टेट है यहाँ पर अंडर जो यहाँ पर स्टेट यूटी के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ताकि एनकरेज किया जा सके ढंग से चीज़ों को एक तरीके से यूज़ करने के लिए, रिसोर्सेज को यूज़ करने के लिए। जैसे कि रोड कनेक्टिविटी यहाँ पर लाई जाएगी, tele connectivity, telecom connectivity, school वगैरह, आंगनवाड़ी, हेल्थ, ड्रिंकिंग, इसके साथ में ड्रेनेज, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट। तो खासकर जो ट्राइबल कम्युनिटी वाले एरिया हैं उनको मोर डेवलप, एक तरीके से मोर प्रोडक्टिव बनाने की बात यहाँ पर की जा रही है, जिसकी वजह से इन एरिया का एक बेसिक डेवलपमेंट आप लोगों को होता हुआ नजर आएगा। तो अपने ही आप में काफी इंपॉर्टेंट है ये, खासकर अगर पूछा जाए कि कब लॉन्च की गई थी, किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च की गई थी, टारगेट कब से कब तक का है, तो ये बेसिक चीजें इसी के अंदर आप लोगों की सारी कवर हो जाती हैं। ओके, ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट प्रोग्राम हो जाता है प्रधानमंत्री नेशनल अप्रेंटिस मेला, जो कि कंडक्ट किया गया था अभी रिसेंटली one seventy one seven one ninety seven district के अंदर में। इसके बारे में आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं।
प्रधानमंत्री जो यहाँ पर नेशनल अप्रेंटिस मेला है, जिसको PMNAM बोला गया यहाँ पर, ये हर महीने होस्ट किया जाता है। नेशनल जो स्किल जो मिशन है बेसिकली उसके अंदर में आप लोगों को चीजें देखने को मिलेगी। देखिए सबसे बड़ी बात पता है क्या है, वो है स्किल डेवलपमेंट के बारे में हम लोग बात करते हैं। स्किल डेवलपमेंट एक ऐसा एरिया है जो कि यहाँ पर हमारे देश में खासकर जो काफी लो लेवल पर देखने को मिलता है। तो नेशनल स्किल डेवलपमेंट मिशन जो है उसके तहत यहाँ पर ये चीजें आप लोगों को देखने को मिलती है। तो यहाँ पर मंथली यहाँ पर लोग पार्टिसिपेट करते हैं, स्टूडेंट रहते हैं, जो पर्पज से यहाँ पर एक तरीके से प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराया जाता है। एनकरेज किया जाता है कंपनी को भी वो ज़्यादा से ज़्यादा अप्रेंटिस जो है वो उसको हायर करें, ताकि लोगों को एक वर्क एक्सपीरियंस के साथ साथ में कुछ अर्निंग का भी मौका यहाँ पर मिल सके। अप्रेंटिस अपॉर्चुनिटी इंडिया के अंदर में 10 लाख 2022 तक का बात की जा रही है और यहाँ पर 60 लाख जो है 2026 तक का आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, जो कि एक काफी इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव आप लोग बोल सकते हो। तो अपॉर्चुनिटी भी रहती है, अर्न भी कर सकते हैं। ऐसे नहीं जैसे विदेशों में कोई बच्चा पढ़ने के लिए जाता है तो वो वहां पर एजुकेशन के साथ साथ में उसको वर्किंग का भी थोड़ा सा एक, एक तरीके से हेल्प यहाँ पर मिल जाती है, ठीक है। तो उसी के साथ में कनेक्ट करके देख सकते हो। देश के अंदर में दोस्तों बहुत सारी ऐसी पॉलिसीज हैं जो कि स्किल डेवलपमेंट के बारे में बात करती हैं। जैसे कि ये सारी की सारी पॉलिसी हैं, ये किसी न किसी तरीके से किसी न किसी सेक्शन को कोई ना कोई स्किल प्रोवाइड कराती है और इसके बेस पर हमारे देश में काफ़ी अच्छा स्किल डेवलपमेंट का प्रोग्राम आप लोगों को देखने को मिलता है। तो स्किल डेवलपमेंट जो है वो एक रेस्पॉन्सिबिलिटी की तरीके से भी यहाँ पर लिया जाता है कि अच्छी स्किल रहेंगी तो अच्छे से चीज़ें जो हैं वो सही डायरेक्शन में चल पाएगी। और स्किल चैलेंज भी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है, जिसमें एक इन्वायरमेंट भी बनाया जाता है, ठीक है। इसके साथ में स्टूडेंट यहाँ पर आते हैं तो अपना वोकेशनल ट्रेनिंग टाइप में वो लेते हैं, एक क्वालिटी ट्रेनिंग उनको यहाँ पर मिल पाती है और वोकेशनल स्किल जो है यहाँ पर जैसे ही मिलती है तो फिर यहाँ पर उस स्किल को आगे बढ़ाया जा सकता है। यानी कि सबसे बड़ी बात क्या है, आज की डेट में आप लोग अपना ग्रेजुएशन कर लो, आप लोग पीएचडी कर लो, पर लेकिन आप लोग अगर कोई जॉब के लिए जाओगे तो वहाँ पर रिक्वायर्ड जो स्किल है वो फुलफिल नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए स्किल डेवलपमेंट के ऊपर एक फोकस देना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है ताकि चीज़ों को सही तरीके से आगे लेकर चला जा सके, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। ये एक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोग बोल सकते हैं, खासकर स्टेट के अंदर में, कि यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में फैमिली आईडी के बारे में बात की गई यहाँ पर अभी, जिसके चलते यहाँ पर कई सारी चीज़ें देखने को मिली। प्रपोज किया गया फैमिली पहचान पत्र, जैसे आप लोगों का आज के में आधार कार्ड है, कई सारे और कार्ड आप लोगों को देखने को मिलते हैं, ऐसे यहाँ पर फैमिली का पहचान पत्र है यहाँ पर। तो एक आइडेंटिटी कार्ड है यहाँ पर, यूनिक आठ नंबर इसके अंदर देखने को मिलेंगे। ऑल जो मेंबर है फैमिली के उनकी डिटेल्स यहाँ पर नजर आएगी और आधार कार्ड के साथ में बैंक अकाउंट के साथ में लिंक किया जाएगा। नो कंसेंट यहाँ पर बेसिकली एक तरीके से बात की जा रही है कि यहाँ पर कोई कंसेंट नहीं है, likely to attract a practical difficulties, यानी कि कई बार गवर्नमेंट अपनी चीज़ों को इंप्लीमेंट करने पर आ जाती है, कई बार यहाँ पर काउंट भी नहीं करती है जो बेसिकली लोकल एरिया में लोग रहते हैं।
हालांकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि पता रहता है कि कौन यहाँ का है और कौन बाहर का है। कई बार टेररिस्ट एक्टिविटीज़ जो होती हैं उसको भी कहीं ना कहीं कंट्रोल इसके थ्रू किया जाएगा। Haryana, Punjab, Uttar Pradesh, Rajasthan already family database तैयार करते हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ें भी हैं। इसके बेस पर स्कीम चलाई जा सकती है सोसाइटी के वेलफेयर के लिए, किस किस सोसाइटी में कितने बच्चे, कितने लोग, कितने पुरुष क्या क्या हैं यहाँ पर, कितनी महिला हैं, ये सारी चीज़ें जब डेटा रहता है तो गवर्नमेंट एक अच्छी स्कीम भी निकाल कर यहाँ पर ला पाती है। तो कुछ चीज़ें अच्छी हैं, कुछ चीज़ें बुरी हैं, उसके मिड पाथ निकाल के काम कर ले जाए तो ये बुद्धा वाला पाथ हो जाता है। तो इसके बारे में ये कुछ बेसिक चीज़ें हो गई, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है स्पर्श के बारे में। यह सिस्टम ऑफ पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन, तो रक्षा या फिर स्पर्श बेसिकली यहाँ पर ये बोला गया इसको एक तरीके से मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का ये प्रोग्राम है जिसमें डिफेंस सेक्रेटरी के द्वारा बोला गया सिस्टम फॉर पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन रक्षा। ये बेसिकली एक तरीके से पेंशन प्रोवाइड कराने का सिस्टम एक तरीके से डिफेंस पर्सनल को कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशन है जिसमें उनकी जो सैलरी है, उनकी जो पेंशन है वो सिस्टमेटिक वे में उनके अकाउंट तक यहाँ पर पहुंचाई जाएगी। तो प्रोग्राम का नाम किसके लिए है, पर्पज क्या है, किस मिनिस्ट्री के लिए है, किस मिनिस्ट्री के द्वारा यहाँ पर ये देखने को मिलता है, ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो याद रखना, ठीक है। ये मैप शायद आप लोगों को रट गया होगा, इतने बार ये मैप मैं आप लोगों को दिखा चुका हूँ। जब भी हम लोग ड्रग के मैनिक के बारे में बात करते हैं, यानी कि उसके खतरे के बारे में बात करते हैं, तो ये मैप आप लोगों को यहाँ पर नजर आता है जिसमें हम लोग गोल्डन क्रिसेंट, इसमें ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, और गोल्डन ट्रायंगल जिसमें बर्मा, थाईलैंड, लाओस और वियतनाम, ये सारे आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं। ये कहीं ना कहीं आप लोग ध्यान से अगर देखो, इसके बीच में हमारी प्यारी कंट्री पड़ती है, इधर से भी यहाँ पर एक तरीके से नशीले पदार्थ आ रहे हैं, इधर से भी आ रहे हैं, तो ये दिक्कत किसके ऊपर पड़ेगी, तो इंडियन जो यूथ हैं वो काफ़ी लार्ज स्केल पर इसके खतरे में नजर आते हैं। तो एर्नाकुलर जो यहाँ पर एरिया है, यहाँ पर हॉस्टल में, उसमें अभी यहाँ पर विजिलेंट रखे गए एक तरीके से, ताकि कॉलेज कैंपस के अंदर में कुछ ऐसी चीज़ों को यूज़ करने से रोका जा सके, यूथ के लिए अवेयरनेस फैलाई जा सके। और यहाँ पर ये खासकर हम लोग जो गोल्डन ट्रायंगल और गोल्डन क्रिसेंट के बीच में सैंडविच है, इसको जो आवागमन होता है इन सबका, उसको भी रोका जा सके, सीज किया जा सके। वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट 2022 में इंडिया फोर्थ लार्जेस्ट क्वांटिटी में ओपियम सीज की गई हमारे देश के अंदर में। समझ सकते हैं आप लोग यहाँ पर कि कितने लार्ज स्केल पर यह धंधा व्यापार आप लोगों को चलता हुआ नजर आता है। इनिशिएटिव बहुत सारे हैं, जैसे नारकोटिक कोऑर्डिनेशन सेंटर सीज करना, इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम, इसी के साथ में नेशनल ड्रग एब्यूज सर्वे, ये basically project sunrise, NDPS act है, नशा मुक्ति भारत है, बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम है पर लेकिन इन रियलिटी में आप लोगों को सोल्यूशन नहीं निकलता हुआ नजर आता है, क्योंकि कहाँ कहाँ तक चीज़ों को कंट्रोल किया जाए। आप लोग यहाँ पर ही देखिए, जैसे आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं हीरोइन कितनी स्मगल्ड की जा रही है हमारे देश में अगर बात करें, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं यार, एक कई तरीके के सिचुएशन आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात पता है क्या है, अफगानिस्तान से डायरेक्ट जो है वो मान लीजिए पंजाब के अंदर लेकर आई हमारे देश के अंदर में, हमारे देश के अंदर में इधर से लेकर आया गया माल मसाला, फिर यहाँ से ये माल मसाला जो है डायरेक्ट यूएसए, कनाडा और वेस्टर्न वर्ल्ड में जाता है। और कई बार यहाँ पर पहले श्रीलंका और श्रीलंका से फिर कुवैत जो है, खासकर जो जो यहाँ पर ये वाले देश, ये वाले देश नहीं है जो खाड़ी वाले देश आप लोगों को देखने को मिलेंगे, वहां पर भी ये सामान पहुंचता हुआ नजर आता है। इसलिए काफी भयानक ये सिचुएशन क्रिएट कर देता है। तो ये नशीला पदार्थ है जिसके बारे में फोकस देना जरूरी है।
और जब कोई ड्रग एब्यूज का शिकार बनता है, हेल्थ खराब होती है, लीगल एक्शन आते हैं, फाइनेंशियली काम खत्म हो जाता है, ऑक्यूपेशन इंसान ढंग से नहीं कर पाता है, सोसाइटी में उसकी बेइज्जती होती होती है। उन्हें कहते हैं कि आप लोगों ने गुत्थी का गाना सुना होगा, दारू पी के डिगना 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 है, वो वाली बात है। फैमिली में तो कंडीशन खराब होती है, कई बार आप लोगों ने देखा होगा अक्सर जो जो पुरुष होते हैं शराब दारू पीने वाले, तो कंडीशन काफ़ी ज़्यादा खराब हो जाती है। वुमेन जो होती है वो एक तरीके से डिपेंडेंट रहती है और सिचुएशन खराब हो जाती है। पर मिलियन पॉपुलेशन अगर बात करें इंडियन स्टेट में अंदर में केरला में सबसे ज़्यादा है ये एडिक्शन जो आप लोगों को देखने को मिलेगा। महाराष्ट्र, तमिलनाडु, मिजोरम, यहाँ पर त्रिपुरा, मिजोरम, मध्य प्रदेश और इंडिया के कंपेयर में अगर देखोगे तो केरला में काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पर ये, और जम्मू एंड कश्मीर में फिर भी इतना नहीं है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से वहाँ पर चीज़ें जो हैं होते हुए भी काफ़ी कम आप लोगों को देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो बेसिक है, थोड़ा सा याद रखिएगा इसके बारे में। एक बात मैं आप लोगों को फिर से बोल दूं, कई सारे लोग जो हैं इनको चीज़ों को रटने बैठ जाते हैं। रटना नहीं है चीज़ों को, ध्यान से सुनते रहिए और पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए और थोड़ा इनका रिविज़न करते रहिए। तो रिविज़न कर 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 ही चीज़ें जो हैं वो आप लोगों को याद रहेंगी, रटने से कभी भी चीज़ें याद नहीं रहने वाली, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है प्रधानमंत्री बेसिकली विरासत का संवर्धन, तो पीएम विकास इस स्कीम का नाम यहाँ पर रखा गया। अगर बात की जाए तो प्रधानमंत्री कौशल कौशल को काम जो कार्यक्रम था यहाँ पर आज की डेट में उसका नाम है प्रधानमंत्री विरासत का संवर्धन, यानी कि पुरानी एक स्कीम का नाम चेंज किया गया। तो यानी कि एक तरीके से <coughs> बोल सकते हैं कि पुरानी चीज़ों को यहाँ पर चेंज कर कर उसका एक नया नाम किया गया। और ये जो पर्टिकुलर स्कीम जो अभी आप लोगों के सामने है जिसका नाम रखा गया पीएम विकास, तो यानी कि एक तरीके से लोगों को यहाँ पर एक तरीके से जो कौशल लोग हैं, खासकर जो माइनॉरिटी कम्युनिटी से आते हैं, उसके ऊपर फोकस किया जाएगा। और इसमें जो आर्टिसन है यानी कि जो कारीगर हैं उनके ऊपर फोकस किया जाएगा पांच स्कीम के तहत में। जैसे यहाँ पर सीखो और सिखाओ, उस्ताद स्कीम, हमारी धरोहर, नई रोशनी और नई मंजिल। तो ये कई सारी स्कीम है जो ऑलरेडी लॉन्च की जा चुकी है, इनके ऊपर फोकस किया जाएगा। और कई सारे कंपोनेंट आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जैसे स्किल ट्रेनिंग हो गया, लीडरशिप एंटरप्रेन्योरशिप हो गया, एजुकेशनल और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो बहुत ही बेसिक सी चीज़ है ये, जिसके बारे में अगर आप लोगों को आइडिया रहेगा तो कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा और चीज़ें जो हैं वो ढंग से आप लोग अंडरस्टैंड कर पाएंगे, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन बने तो कंफ्यूजन आना नहीं है कि किस पर्टिकुलर स्कीम को चेंज किया गया, किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है, कौन से इसके कंपोनेंट है। कुछ बेसिक चीज़ें, सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देखते हैं, इनके सारा का सारा माल पानी जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथों से निकल कर आएगा। ओके, यहाँ पर बात की जा रही है इंडियन फुटवेयर और लेदर डेवलपमेंट प्रोग्राम के बारे में। तो जो यहाँ पर इंडियन फुटवेयर लेदर जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है, इसमें आप लोगों को इंडियन फुटवेयर लेदर एंड ये एक्सेसरीज डेवलपमेंट प्रोग्राम बेसिकली इसको बोला गया है। ये लेदर जो इंडस्ट्री है उसको कैसे प्रमोट करना है, उसको कैसे नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना है, इसके ऊपर ये फोकस किया गया है। लॉन्च किया गया था department for promotion of industry और इंटरनल ट्रेड के द्वारा, और ministry of commerce and industry के अंदर आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिलेगा।
वैसे अगर बोला जाए तो ये एक तरीका सेंटर सेक्टर स्कीम आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो कि आप लोग समझ सकते हैं कि एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट लेदर इंडस्ट्री के ऊपर फोकस देकर चल रही है, ताकि एक तो ढांचा बन सके, दूसरा इन्वायरमेंट से रिलेटेड जो भी कंसर्न है उसको देखा जा सके और लोगों के लिए इंप्लॉयमेंट भी जनरेट कर सके। यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो गया, दूसरा इन्वायरमेंट पर फोकस हो गया और तीसरा इंप्लॉयमेंट जनरेशन हो गया। तो ये सारी चीज़ें एक साथ यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। अगर बात करें हमारे देश में लेदर के बारे में तो ये कुछ ऐसे पॉइंट हैं जिनके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो इसीलिए इनके ऊपर स्टार लगा लेना। लगभग तीन प्रतिशत जो वर्ल्ड लेदर प्रोडक्शन है वो थर्टीन परसेंट सॉरी वो आप लोगों को इंडिया के अंदर देखने को मिलेगा। एनुअल प्रोडक्शन जो है वो थ्री बिलियन स्क्वायर फीट के करीब आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा। सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है फुटवेयर के और लेदर गारमेंट्स के इंडिया 2022 में। सेकंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है लेदर के जो भी गारमेंट्स होते हैं, जो सामान होते हैं, और फिफ्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है लेदर के जो गुड होते हैं, अगर वर्ल्ड में एक्सेसरीज या फिर गुड्स के बारे में आप लोग बात करें। और यूएस से सबसे ज़्यादा खरीदता है यहाँ पर, लगभग 25 परसेंट जो है वो लार्जेस्ट इंपोर्टर है दुनिया में यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। तो ये कुछ चीज़ें हैं, इससे रिलेटेड कुछ प्रोग्राम है जिनके ऑब्जेक्टिव क्या है, जैसे मैंने बताया अभी ढांचागत विकास होगा, इंप्लॉयमेंट जनरेशन होगा, स्किल डेवलपमेंट होगा। और इसके तहत यहाँ पर जो फाइनेंशियल आउटले है वो लगभग 1700 करोड़ रुपए का आप लोगों को नजर आएगा यहाँ पर, ठीक है। Indian footwear and development programme जो है 2021 से लेकर 26 तक है, ये यहाँ पर भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके चलते मॉडर्नाइज कैपेसिटी में हम लोग चीज़ों को डेवलप करेंगे। नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में भी कैसे हम लोग चीज़ों को डेवलप कर सकते हैं, और इसके लिए फाइनेंशियल आउटलेट जो है वो लगभग 500 करोड़ रुपए आप लोगों को अलग से देखने को मिलेगा। तो इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट सेक्टर के अंदर एक सब स्कीम आप लोग यहाँ पर इसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो कई बार क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं डायरेक्ट, तो कंफ्यूजन नहीं होगा, तो अच्छे से आप लोग चीज़ें अंडरस्टैंड कर पाओगे, ओके। ये बड़ी ही प्यारी सी स्कीम है, अगर क्वेश्चन पूछे तो ये मत बोलना कि क्वेश्चन ऐसा कहाँ से आ गया। बात की जा रही है दिशा के बारे में, D I S H A, designing innovation innovative basically solution for holistic access to justice, यानी कि एक तरीके से हर इस इंसान के पास में जस्टिस पहुंचना चाहिए, न्याय पहुंचना चाहिए। एक ऐसी स्कीम यहाँ पर <coughs> आप लोगों के सामने है। तो designing innovation solution for holistic access to justice, ये जो दिशा स्कीम है ये कॉम्प्रिहेंसिव, ये होलिस्टिक इंटीग्रेटेड सॉल्यूशन प्रोवाइड कराएगी ताकि पैन इंडिया लेवल पर लोगों को न्याय मिल सके, तो जस्टिस जो है वो लोगों तक पहुंच सके। तो ये पूरा फोकस यहां पर रहने वाला है। सिटीजन सेंट्रिक ये एक सिस्टम आप लोगों के सामने यहां पर निकल कर आ रहा है। इसके चलते अगर बात करें इस स्कीम के तहत आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर 99.54 लाख जो कैंडिडेट्स हैं वो इनरोल्ड हैं। इसी के साथ में जो इतने लगभग यहाँ पर 82.71 लाख जो हैं वो ट्रेन किए जा रहे हैं। इसी के साथ में यहाँ पर जो कैंडिडेट हैं उसको सर्टिफिकेट मिल चुका है 46.38। तो यहाँ पर डिजिटली लोगों को यहाँ पर एक तरीके से अवेयर किया जा रहा है और डिजिटल का इस्तेमाल करके हम लोग और सही से चीज़ों को आगे लेकर बढ़ पाएंगे। तो बेसिक है, कंफ्यूजियाना नहीं है।
ये काफी इंपॉर्टेंट मिशन जिसके ऊपर अक्सर क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा सकते हैं समुद्रयान के बारे में। गगनयान आप लोगों ने पढ़ा है, ऐसे ही यहाँ पर मत्स्य सी ए सिक्स थाउजेंड जो एक व्हीकल यहाँ पर बनाया गया जिसको आप लोग समुद्रयान बोल सकते हैं। और ये समुद्रयान मिशन के तहत यहाँ पर समुद्र के अंदर में जाकर बेसिकली एक तरीके से चीज़ों का पता लगाएगा, एक्सप्लोर करेगा जो पॉलीमेटिक पॉलीमेटेलिक नोड्यूल होते हैं, खासकर इसमें मैग्नीज आप लोगों को काफ़ी लार्ज स्केल पर देखने को मिलता है। सबसे पहले तो ये प्रोजेक्ट किसका है, तो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस का ये पायलट प्रोजेक्ट है। दूसरा यहाँ पर लगभग 6000 मीटर में अंदर गहराई रहेगी, बहत्तर जो घंटे के अंदर में यहाँ पर चीज़ों को पहुंचा जाएगा। इसी के साथ में यहाँ पर ये प्रोजेक्ट आगे आप लोगों को रियलिटी में देखने को मिलेगा लगभग 2024 तक का, ठीक है। और भी आप लोग यहाँ पर देखते हैं जब तक भी चीज़ें होंगी, अभी तो यहाँ पर खैर चीज़ें इंप्लीमेंट की जा रही हैं। और national institute of ocean technology जो है वो यहाँ पर इसको इंप्लीमेंट करने वाला है। पहले प्रोजेक्ट जो था वो बोला था कि यहाँ पर इस टाइम तक जो कंप्लीट किया जाएगा, पर अभी इसकी जो टाइम ड्यूरेशन है वो बढ़ा दी गई है, जिसकी वजह से आने वाले टाइम में अभी और थोड़ा सा टाइम लगता हुआ आप लोगों को यहाँ पर नजर आ सकता है इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के तहत में। हमारे देश की जो कोस्टल बाउंड्री है वो काफ़ी एक तरीके से आप लोग बड़ी बोल सकते हैं, लगभग आप लोग बोल सकते हैं 7500 किलोमीटर के करीब आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है। हालांकि सात ये अगर अगर पूरा देखिए नंबर मैं आप लोग कुछ बताने जा रहा हूँ, ये नंबर आप लोग याद रख लेना, चाहे इनको नोट डाउन भी आप लोग कर लेना, क्योंकि यहाँ से अक्सर क्वेश्चन भी आप लोगों के बन जाते हैं। ये चीज़ें आप लोग अगर समझोगे तो जैसे छोटे छोटे क्वेश्चन बनते हैं ना वनडे टाइप के एग्जाम में, तो खासकर और कई बार स्टेटमेंट देकर आप लोगों से पूछ ले आते हैं, तो वो चीज़ें भी आप लोग यहाँ पर समझ पाओगे, ठीक है। जैसे हमारी कंट्री की अगर टोटल बाउंड्री के बारे में मैं आप लोगों से बात करूं अलग अलग तरीके से, जैसे कि यहाँ पर 15,200 के करीब किलोमीटर जो है वो आप लोगों को हमारी जो है लैंड बाउंड्री देखने को मिलेगी। जैसे इधर पाकिस्तान हो गया, फिर आगे चलकर उधर आप लोग चाइना, ये सारा जो रीजन है, बांग्लादेश, म्यांमार, ये सब मिलाकर नेपाल वगैरह, भूटान, तो 15,200 किलोमीटर के करीब आप लोग की लैंड बाउंड्री है, ठीक है। जब बात करते हैं कोस्टल बाउंड्री के बारे में तो ये है 7,515 किलोमीटर के करीब आप लोगों को यहाँ पर कोस्टल बाउंड्री नजर आती है। तो ये टोटल बाउंड्री है हमारे देश की। तो सबसे पहले तो आप लोग ये याद रखिएगा। अभी यहाँ पर जो फोकस किया जा रहा है वो यहाँ पर हम लोग पानी के अंदर जा रहे हैं, तो अपनी कंट्री में सोचो हम लोग अपने आसपास की बाउंड्री के अंदर में कितना सारा हमारा जो इंडियन ओशन है उसमें हम लोग यहाँ पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने वाले हैं। रोबोटिक जो व्हीकल है उसको पानी के अंदर लेकर जाएंगे। और जो भी मैंने आप लोगों को बोला है पोली जो यहाँ पर मेटोलिक जो नोड्यूल का नाम यहाँ पर दिया है, इसके अंदर सबसे ज़्यादा मैग्नीज है, इसीलिए मैग्नीज के ऊपर फोकस रहता है। तो 92 के करीब इसमें मैग्नीज है, निकिल, कॉपर और कोबाल्ट थोड़ी थोड़ी मात्रा में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। एक क्रिल फिशरी है यहाँ पर, उसके ऊपर फोकस दिया जा रहा है कि यहाँ पर देखिए जाएंगे तो उसके पानी के अंदर, पर ऐसा नहीं कि <coughs> वहां पर <coughs> सॉरी यार, ऐसा नहीं कि वहाँ पर उसको बेसिकली नुकसान पहुँचा कर आएंगे, वहाँ पर सारी चीज़ें जो हैं वो सही तरीके से यूज़ की जाएगी ताकि इन्वायरमेंट को कोई नुकसान ना पहुँचे। तो इसके ऊपर पूरा फोकस आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देने वाला है, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ें हैं और कुछ और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर डाल दी है आप लोगों के लिए। अगर आप लोग बैठोगे खासकर रिविजन वगैरह करने तो ये चीज़ें कम से कम आप लोगों को पता रहेगी, आप लोग कंफ्यूजन में नहीं आओगे। ओके, राष्ट्रीय गोकुल मिशन ये रिसेंटली अभी यहाँ पर न्यूज़ में था। जब भी कोई ऐसी न्यूज़ आती है तो पुरानी स्कीम भी आप लोगों को यहाँ पर याद करनी है बेसिकली, ठीक है। बात की जा रही है राष्ट्रीय गोकुल मिशन के बारे में, तो यहाँ पर इसके अंदर राष्ट्रीय जो पशु जो एक तरीके से धन जो विकास योजना है वो हमारे देश में आप लोगों को देखने को मिलेगी। लगभग 2021 से लेकर 26 तक का कि इंडिजिनस जो ब्रीड है उसके ऊपर हम लोग फोकस देकर चलें। राष्ट्रीय गोकुल मिशन तो 2014 में यहाँ पर बेसिकली लॉन्च किया गया था। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम लोग डेवलप कर रहे हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ फिशरी एनिमल और हस्बेंड्री जो डेयरिंग है वो उसके अंदर आप लोगों को चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेगी कि कैसे हमारे जो दूध देने वाले पशु हैं उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है, इंडिजिनस ब्रीड यानी कि अपने देश की चीज़ों पर फोकस देकर चलना है। कई सारे इनिशिएटिव है, गोपाल रत्ना कामधेनु गोप, ये बेसिकली गोपा एक गोकुल ग्राम, इसी के साथ में नेशनल कामधेनु ब्रीडिंग सेंटर। तो ये कई सारे इनिशिएटिव हैं गवर्नमेंट के जो कि इन्हीं सब चीज़ों पर फोकस देने के लिए आप लोगों के सामने निकल कर आते हैं, ठीक है। तो कंफ्यूजन आना नहीं है, कंफ्यूजन होगा तो उसको दूर करना है। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है ई स्पोर्ट के बारे में। ई स्पोर्ट को गवर्नमेंट के द्वारा रिकॉग्नाइज कर लिया गया है। आखिर ये ई स्पोर्ट है क्या? तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा ई स्पोर्ट के बारे में एक कॉम्पिटिशन जो खासकर जो कॉम्पिटिटिव जो स्पोर्ट होता है जहां पर गेमर जो है वो फिजिकल और मेंटल एबिलिटी यूज करते हैं कम्पीट करने के लिए, ठीक है। वर्चुअल एक तरीके से जो यहाँ पर वेरियस गेम है इन द वर्चुअल और इलेक्ट्रॉनिक इन्वायरमेंट के अंदर में। तो यहाँ पर अभी रिसीव किया है supporting recognition in International Olympic Committee के अंदर भी। तो ये स्पोर्ट जो है वो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जो बेसिकली इवेंट था 2007 से, खासकर बात करें यहाँ पर ओ ओ सी ए के अंदर में, और यहाँ पर स्पोर्ट जो है उसके लिए मेडल था एशियन गेम 2022 के अंदर में भी। तो हमारे देश के अंदर में भी इसको एक्सेप्ट कर लिया गया है। Skillful strategic team work competitive एक तरीके से यहाँ पर प्रोफेशनल सक्सेस सेलिब्रिटी और यहाँ पर बिजनेस। तो ये फोकस यहाँ पर दिया जा रहा है कि किस तरीके से हम लोग यहाँ पर ये सारी चीज़ें हैं। तो एक स्पोर्ट भी जो खेला जाता है ना, ऐसा आसान नहीं होता है, तो सिस्टमेटिक वे में काम यहाँ पर चलता है, ठीक है। तो यहाँ पर एस डब्ल्यू ओ टी आप लोग देखते हैं, स्वेट जो एनालिसिस होता है, तो कितने सारे लोग इनको देख रहे हैं यहाँ पर, प्रोफेशनलिज्म यहाँ पर कैसा देखने को मिलता है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसी है यहाँ पर, कैसे यहाँ पर गेम जो है वो आप लोगों के सामने नजर आता है। तो सारा एनालिसिस किया जाता है, उसके बेस पर यहाँ पर चीजें निकल कर आती है। टॉप टेन अगर ई स्पोर्ट के बारे में आप लोग बात करें तो ये नाम है आप लोगों के सामने, आप लोगों में से कुछ तो इनको खेलते भी होंगे, बताइए इनमें से कौन सा आप लोगों ने खेला है। और यहाँ पर ये बेस तरीके से आप लोग देखते हैं कितने सारे लोग जो हैं इन सब चीज़ों के साथ में कनेक्टेड हैं। यहाँ पर 2019 की व्यूअरशिप है यहाँ पर 44.5 मिलियन, 21 मिलियन, 18 मिलियन। तो इतना ज़्यादा लोग जब कनेक्टेड हैं तो फिर यहाँ पर इसको रिकॉग्नाइज किया जा रहा है, तो ये अपने आप में एक बड़ी बात है।
जी ट्वेंटी वैसे तो आप लोगों ने बहुत कुछ सुना है जी ट्वेंटी के बारे में, पर यहाँ पर दो चीजें याद रखिएगा। एक तो सेफ ऑनलाइन कैंपेन जी ट्वेंटी के द्वारा लॉन्च किया गया और दूसरा यहाँ पर डिजिटल इनोवेशन अलायंस ये जी ट्वेंटी के द्वारा लॉन्च किया गया, जो कि सिक्स एरिया में काम करेगा, जैसे एजुकेशन, हेल्थ, एग्री एग्रीकल्चर, एक फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी खासकर, और सिक्योर इंफ्रास्ट्रक्चर और सर्कुलर इकोनॉमी। तो बेसिक फोकस क्या है कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाना है यहाँ पर, यानी कि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके चीज़ों को आगे लेकर चलना है, ये आप लोग यहाँ पर समझिएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अवेयरनेस फैलाना लोगों को कि कैसे इंटरनेट आप लोगों के लिए सेफ आप लोगों को यूटिलाइज करना है, यानी कि इंटरनेट को सही तरीके से आप लोगों को इस्तेमाल करना है। इंटरनेट का जो यूज़ होना चाहिए वो इफेक्टिव यूटिलाइजेशन इंटरनेट का होना चाहिए, ऐसे भी आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। तो ये बहुत ही बेसिक सी चीज़ें हैं यार, कल को अगर क्वेश्चन आप लोगों से बन जाता है तो इसके बारे में कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, ठीक है, कि किसके द्वारा क्या क्या प्रोजेक्ट यहाँ पर ये लॉन्च किए जा रहे हैं। ये काफ़ी डिटेल में टॉपिक मैंने आप लोगों को याद होगा डिस्कस किया था जब हम लोग रेगुलर वीडियो यहाँ पर देख रहे थे। तो बात की जा रही है फाउंडेशन स्टोन के लिए किसके बारे में, यह है प्रसाद प्रोजेक्ट, ठीक है। तो प्रसाद जो स्कीम है यहाँ पर कैसे हम लोग अपने लोकल एरिया में चीज़ों को डेवलप कर सकते हैं, ये स्कीम 2014-15 में लॉन्च की गई थी मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा। याद रखिएगा प्रसाद स्कीम के बारे में जब मैं क्वेश्चन भी आप लोगों को अटेम्प्ट कराया था तो मैंने बताया था कि ये मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की स्कीम है, ना कि ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की स्कीम है, तो कंफ्यूज मत हो जाना। भद्राचलम ग्रुप ऑफ टेम्पल जो कि रामायण से रिलेटेड है, यहाँ पर गोदावरी रिवर के लेफ्ट बैंक पर आप लोगों को देखने को मिलेगा तेलंगाना के अंदर में। और रामप्पा टेम्पल जिसको thirty ninth UNESCO world heritage site का दर्जा दिया गया, काकतिया किंग गणपति देव के जो यहाँ पर बेसिकली जिनका नाम था यहाँ पर रायचला रुद्रा, इनके द्वारा यहाँ पर ये चीजें बनाई गई थी लगभग 12 और 13 एडी में, ठीक है। तो इसके चलते यहाँ पर क्वेश्चन भी आप लोगों से बन सकता है। अभी क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछ लेता हूं कि हमारे देश में फोर्टीथ जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट कौन सी है, ये आप लोगों को बताना है, इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। ऑब्जेक्टिव क्या है, integrated development of identified pilgrimage and heritage destination. Implementing जो एजेंसी है यहाँ पर वो स्टेट और यूनियन टेरिटरी गवर्नमेंट आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। इंफॉर्मेशन कमिश्नर के बारे में बहुत सारी चीजें आप लोगों को पता है। हमारे देश में अगर बात करें आरटीआई यानी कि इंफॉर्मेशन कमिश्नर के बारे में कई सारे क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं। सबसे पहली बात तो आप लोग ये याद रखिएगा कि जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर है खासकर वो हमारी कंट्री में लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचाता है और लोगों को जो खासकर आर्टिकल 21 के तहत उनको चीजें जानने को मिलती है, राइट टू लाइफ है तो यहाँ पर चीजें पता चलेगी तो लोग जो है चीजों को अंडरस्टैंड कर पाएंगे। एक इंपॉर्टेंट मुद्दा जो आप लोगों को यहाँ पर याद रखना है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। आर्टिकल 19 का फर्स्ट का ए आप लोगों तक इंफॉर्मेशन पहचाने के बारे में, पहुंचाने के बारे में बात करता है।
तो अगर किसी इंसान को यहाँ पर इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही है तो आप लोग खुद सोचो यहाँ पर उस इंसान के जो बेसिकली फंडामेंटल राइट का हनन यहाँ पर हो रहा है। मतलब क्या हो गया, मतलब सीधा सीधा यहाँ पर ये हो गया कि अगर आप लोगों को जो इन्फॉर्मेशन चाहिए वो इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक नहीं पहुंच रही है तो आप लोगों का आर्टिकल 19 और आप लोगों का आर्टिकल 21 दोनों का हनन हो रहा है और आप लोग अपनी जिंदगी के सही डिसीजन यहाँ पर नहीं ले पाओगे। तो राइट टू इन्फॉर्मेशन लोगों का अधिकार है। तमिलनाडु इंफॉर्मेशन कमिश्नर के द्वारा अभी यहाँ पर बात की गई वर्स्ट परफॉर्मिंग जो आरटीआई जो रेस्पॉन्सिवनेस है बेसिकली उसके बारे में यहाँ पर बात की गई। तो सबसे बुरी परफॉर्मेंस यहाँ पर तमिलनाडु की और दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र की। कोई सोच भी नहीं सकता है कि ये इतने अच्छे डेवलप राज्य जो हैं इतना बुरा काम करेंगे इंफॉर्मेशन के मामले में। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन है जो कि आप लोग यहाँ पर याद रखते हैं। 2005 में हमारे देश में आरटीआई का कानून लाया गया था ताकि लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचाई जा सके। फिर 2019 में इसके अंदर कई सारे चेंजेस किए गए और आज की डेट में ये कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के नीचे काम करता हुआ नजर आएगा ऑफिस, ढंग से इंडिपेंडेंटली ऐसे काम नहीं करता है जिस पर्टिकुलर पर्पज के लिए इसको बनाया गया था। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं। तो वर्स्ट परफॉर्मिंग स्टेट कौन सा है, वो है तमिलनाडु, जो कि बिल्कुल भी इंफॉर्मेशन नहीं देता है यहाँ पर लोगों को, ठीक है, जबकि ये लोगों का अधिकार है, तो ये ध्यान रखिएगा। हेल्थ एक काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया है, खासकर अगर बात करें जब से कोविड नाइन्टीन देखने को मिला है तो ये टॉपिक आप लोगों को इसके बारे में कुछ ना कुछ क्वेश्चन आप लोगों से पूछ ले आते हैं, ठीक है। अभी रिसेंटली यहाँ पर साइंटिस्ट के द्वारा कई सारी बातें की गई, खासकर पचास हजार पुराने यहाँ पर ज़ोंबी वायरस के बारे में यहाँ पर बात की गई। तो ज़ोंबी वायरस जो कि नॉर्मली आप लोग ज़ोंबीज नहीं देखते, इनके ऊपर कई सारी मूवीज देखी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये इमर्ज हुआ बेसिकली यहाँ पर जो परमाफ्रोस्ट होता है, परमाफ्रोस्ट क्या होता है, जो आप लोगों ने ज्योग्राफी में इसके बारे में पढ़ा होगा, मैंने पढ़ा भी था आप लोगों को कि जो बर्फ होता है वो बेसिकली इस तरीके से नीचे बर्फ होता है और ऊपर उसके ऊपर एक जमीन जम चुकी होती है, ठीक है, यानी कि एक तरीके से जमीन की परत आ चुकी होती है। होती क्या है कंडीशन यहाँ पर, जैसे जैसे कोई इन्वायरमेंट में टेम्परेचर बढ़ता है तो यहाँ पर ये नीचे का बर्फ जो है वो पिघलने लगता है और फिर ये जमीन भी नीचे धंसने लगती है। तो इस तरीके के यहाँ पर जो ग्लोबल टेम्परेचर जैसे बढ़ा यहाँ पर, तो यहाँ पर इन्फेक्शियस कई सारे ऐसी चीज़ें देखने को मिली जो हेल्थ को नुकसान पहुंचा सकती है। तो पोटेंशियल इंपैक्ट है यहाँ पर, जो कि यहाँ पर हेल्थ डेंजर इसको बोला जा रहा है और बिलीव किया जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन की तरह ही काफ़ी कॉमन हो सकता है फ्यूचर के अंदर में, तो इसके ऊपर फोकस देना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। साइबेरियन परमाफ्रोस्ट से ये साइंटिस्ट को यहाँ पर इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिली। तो कहने का मतलब ये कि आगे बहुत सारी ऐसी बीमारियां देखने को मिलेगी जिनके बारे में हम लोगों ने कभी सोचा भी नहीं था, पर लेकिन जैसी सिचुएशन यहाँ पर नजर आ रही है हम लोगों को सतर्क हो जाना चाहिए, अपनी हेल्थ के बारे में खान पान के ऊपर ध्यान देना चाहिए, वरना प्रॉब्लम जो है वो आप लोगों को बढ़ती हुई नजर आएगी आने वाले टाइम में। दोस्तों ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि कई बार आप लोगों को न्यूज़ में देखने को मिलता है, रेयर डिजीज। रेयर डिजीज का मतलब जो कि ऐसी बीमारी जो नॉर्मली लोगों को नहीं देखने को मिलती हो, पर लेकिन किसी इंसान को अगर हो जाए ऐसी बीमारी तो फिर उसका क्या इलाज किया जाए। कई बार ऐसी बीमारी जो है उनका इलाज इतना महंगा होता है कि किसी नॉर्मल इंसान को हो जाए तो उसकी पांच पुश्तें जो हैं उसका इलाज करवाने में बिक जाए। तो इसलिए national policy for rare disease यहाँ पर लॉन्च किया गया एन पी आर डी 2021 में ministry of health and family welfare के द्वारा।
ताकि इंक्रीज किया जा सके फोकस इंडिजिनस रिसर्च और लोकल प्रोडक्शन के ऊपर उसकी जो वैक्सीन होती है और कॉस्ट को लोअर किया जा सके। इसी के साथ में जो डिटेक्ट किया जा सके अर्ली स्टेज में। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि रिसेंटली अभी कुछ ऐसी डिजीज देखने को मिली थी जिसमें यहाँ पर जब इलाज करवाने की बात आई तो करोड़ों खर्चा आ रहा था और वो एक मिडिल क्लास फैमिली से आने वाले इंसान थे, तो इसलिए यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होती है। खासकर डिफाइन करना अगर रेयर डिसीज़ को कि हज़ार में से <coughs> कोई एक आप लोगों को देखने को मिले, इसी के साथ में नंबर ऑफ जो लोग अफेक्ट होते हैं लगभग ढाई हज़ार में से कोई एक इंसान उस पर्टिकुलर बीमारी से अफेक्ट हो रहा है, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो इसके ऊपर फोकस देना भी जरूरी है क्योंकि जब होती हैं ये बीमारियां तो फिर कई सारे लोग जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशानी में पड़ जाते हैं। ओके, एक शब्द आप लोगों ने सुना होगा कि अंगदान महादान, तो ऑर्गन डोनेशन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक ऐसा एरिया है जिसके बारे में अवेयरनेस फैलाना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। और हमारे देश में ऑर्गन डोनेशन काफ़ी कम है, यानी कि आप लोग 0.52 पर मिलियन यहाँ पर देख सकते हैं पॉपुलेशन, जबकि सेम अगर स्पेन में आप लोग जाओगे तो ये 49.6 पर मिलियन आप लोगों को देखने को मिलेगा। यानी कि हमारे देश के कंपेयर में अगर आप लोग स्पेन में देखोगे तो कितना ज़्यादा है, हम लोग कहीं स्टैंड भी नहीं कर रहे हैं। जबकि अगर आप लोग देखोगे हमारे देश में 14.07 टोटल ऑर्गन 2021 में ये यहाँ पर बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेंगे, जो डोनर आप लोग यहाँ पर सामने निकल कर आए, लेस देन 16.77 ऑफ 2019 में। सबसे बड़ी बात यह है कि 12,000 के करीब 2021 में ओनली 1.7 लिटिल मोर देन यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो कि डिसीज डोनर थे यहाँ पर, यानी कि जिनकी डेथ हो जाती है। ज्योग्राफिकल काफ़ी सारी कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलती है, खासकर साउथ इंडिया में कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ पर <coughs> ये डोनेशन किया जाता है, पर नॉर्थ इंडिया में काफ़ी कम आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। और रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है लोगों की, कई आप लोगों को देखने को मिलेंगे किडनी के, हार्ट के कई सारे मरीज जो हैं उनकी डेथ होती है, पर लेकिन उनको टाइम पर डोन ऑर्गन जो है वो नहीं मिल पाता है, ठीक है। तो ये ऑर्गन डोनेशन के बारे में कुछ बातें हैं जो आप लोग याद रख सकते हैं। एक स्कीम है जिसका नाम है यहाँ पर आयुर स्वास्थ्य योजना। तो यहाँ पर ये सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है जिसमें आयुष और पब्लिक हेल्थ को साथ में रखकर यहाँ पर चल रहे हैं, अपग्रेड की जा रही है फैसिलिटी जो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, जिसमें यहाँ पर फाइनेंशियल और इसी के साथ में जो भी एलिजिबल ऑर्गेनाइजेशन है और इंस्टीट्यूशन है उनको साथ में लेकर यहाँ पर चला जाएगा। अदर कई सारी स्कीम है, नेशनल आयुष मिशन हो गई, कई सारे पोर्टल हैं यहाँ पर, आयुष एंटरप्रेन्योर प्रोग्राम हो गया, आयुष वेलनेस सेंटर हो गए, तो ये कई सारी चीज़ें हैं। जैसे संजीवनी के बारे में बात की जा रही है, ऐप के बारे में मैंने डिस्कस किया आप लोगों से किया था, तो ये कहीं ना कहीं हेल्थ सेक्टर को इम्प्रूव करने का काम करेंगे आने वाले टाइम पे। इसके ऊपर इनका फोकस आप लोगों को ज़्यादातर यहाँ पर नजर आएगा। इंटरनेशनल रिलेशन वाले टॉपिक से कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेंगे। अगर क्वेश्चन बन जाए तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, इसलिए इसके ऊपर हम लोग यहाँ पर नजर डालेंगे। जैसे कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पर। मंथली प्रेसिडेंसी जो है वो यूएनएससी यूएनएससी की यानी कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की, वो इंडिया के पास में आप लोगों को देखने को मिली रोटेशन बेसिस पर। ये जो आप लोगों को प्रेसिडेंसी मिली ये फर्स्ट दिसंबर से यहाँ पर हम लोगों को देखने को मिली, सेकंड टाइम इन टू ईयर। तो जो भी रोटेशन बेसिस पर यहाँ पर आती है तो उसमें हमारे पास में जब ये प्रेसिडेंसी आई हम लोगों ने फोकस दिया कैसे कि हम लोग टेररिज्म को एक बेसिकली जो मुद्दा है उसको रिफॉर्म कर सकते हैं। देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि जो टेररिज्म का एपी सेंटर है वो आप लोगों को हमारे पड़ोस में देखने को मिलेगा। ये स्टेटमेंट एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के द्वारा भी यूज की गई थी अभी रिसेंटली कि हमारे देश के पड़ोस में एपिसेंटर है, खासकर इनडायरेक्ट वे में बोला जाए तो समझ सकते हैं आप लोग, बताने की जरूरत नहीं है कि किस देश के बारे में वो बातें कर रहे थे। You, <coughs> यूएन चार्टर के अंदर में जो सिक्स ऑर्गन है, पांच ऑर्गन अगर बात करें यहाँ पर general assembly, trusteeship council, economic social council, international court and justice और सेक्रेटरिएट जो है, और यहाँ पर यूएन सिक्योरिटी काउंसिल जो बेसिकली ये काम करते हैं सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ से। पंद्रह मेंबर हैं, पांच परमानेंट कौन कौन से बताना और दस नॉन परमानेंट, जिसमें इंडिया भी नॉन परमानेंट मेंबर के तौर पर यहाँ पर अभी आप लोगों को देखने को मिल रहा है। ठीक है, नॉन परमानेंट मेंबर जो है वो इलेक्ट किए जाते हैं एवरी टू ईयर। तो हमारे पास में अभी आठवीं बार हम लोग नॉन परमानेंट मेंबर यहाँ पर इसके बने बेसिकली। ठीक है, तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोग समझ सकते हैं। बाकी कहाँ कहाँ से कौन कौन मेंबर आते हैं, तो परमानेंट मेंबर तो चाइना, फ्रांस, रसिया, यूके और यूएसए है। नॉन परमानेंट मेंबर कहाँ कहाँ से आते हैं आप लोगों को देखने को मिलेगा दस है, तीन अफ्रीका से, दो एशिया से, लैटिन अमेरिका से दो, वेस्टर्न यूरोप से दो, यूरोप से जो ईस्टर्न यूरोप से एक। तो ये मिलकर यहाँ पर काम करते हैं कैसे पीस एंड सिक्योरिटी को मेंटेन रखना है और कैसे इसका चार्टर इंप्लीमेंट करना है, उसके ऊपर इनका पूरा फोकस रहता है। ठीक है, इशू क्या है कि आप लोग देख सकते हैं कि रिलीवेंस जो है वो खत्म होता जा रहा है यूएनएससी का। इसके अंदर में मल्टीलेटरलिज्म आप लोगों को देखने को मिला तो उसकी कमी है यहाँ पर, कुछ ही देशों की पावर चलती है। लेस रिप्रेजेंटेटिव है, जैसे कि आप लोग देखने को मिलेगा अफ्रीका कॉन्टिनेंट जो कि इतना बड़ा है उससे कोई है ही नहीं है। वीटो पावर का मिसयूज होता है, कोई भी कंट्री जो है उसको अपने हिसाब से अपने लिए वीटो पावर का इस्तेमाल करती नजर आती है, ना कि जनता के लिए वीटो पावर का इस्तेमाल होता है। तो अपने पर्सनल गेन के लिए चीज़ों का इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा एक नेगेटिव और खतरनाक चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है। इसकी वजह से कहते हैं कि इसका रिलीवेंस जो है वो खत्म होता हुआ यहाँ पर जा रहा है। ठीक है, तो ये बड़ा ही एक बेसिक सा मुद्दा है यहाँ पर। कुछ और बेसिक चीज़ें अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊं, वैसे तो इंडिया जो यहाँ पर इलेक्ट हुआ अच्छी खासी वोट के साथ में, पर लेकिन सबसे ज़्यादा बार नॉन परमानेंट मेंबर कौन बना? जापान ग्यारह बार, ब्राजील दस बार, अर्जेंटीना नौ बार, इंडिया आठ बार। पाकिस्तान को भी भरपूर मौका मिला है, पाकिस्तान, कोलंबिया और इटली ये तीनों सात सात बार देखने को मिले और कनाडा छह बार। पर लेकिन जापान सबसे ज़्यादा बार यहाँ पर नॉन परमानेंट मेंबर के तौर पर आया है इलेक्ट होकर। ठीक है, तो यहाँ पर प्रॉपर इलेक्शन होते हैं, 193 मेंबर जो है वो वोट डालते हैं, उसके बाद में चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर फिर नजर आती है। तो आठवीं बार हम लोग यहाँ पर नॉन परमानेंट मेंबर बने, जो आप लोग यहाँ पर देख भी सकते हैं। ठीक है, सबसे पहली बार कब बने थे अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो बताइए जरूर, देखता हूँ कौन सही आंसर देता है।
इंडिया के पास में यहाँ पर अभी रिसेंटली वासानार एग्रीमेंट की चेयर आई है यहाँ पर जनवरी 2023 से। तो यहाँ पर हम लोग अगर बात करें वासानार जो यहाँ पर बेसिकली ये अरेंजमेंट है क्या, याद रखिएगा ये एग्रीमेंट नहीं है, वासानार अरेंजमेंट है। तो एक तरीके की व्यवस्था आप लोग इसको बोल सकते हैं। ये एक तरीके का कंट्रोल करता है एक्सपोर्ट पर, वॉलेंट्री कंट्रोल होता है, ऐसे नहीं कि कोई फोर्स कर रहा है, ताकि यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी बनाकर रखी जा सके। जो भी हथियार होते हैं, ठीक है, जो भी यहाँ पर ड्यूअल यूज की टेक्नोलॉजी होती है उनको किस तरीके से सही हाथों में पहुंचाना है, ये इसका फोकस रहता है। उन्नीस सौ छियानवे में बनाया गया था। वैसे मैक्सिमम नेटो मेंबर आप लोगों को देखने को मिलेंगे, 42 मेंबर हैं और इंडिया 2017 में इसका मेंबर बना। सेक्रेटरिएट वियना ऑस्ट्रिया के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो जिस ग्रुप के हम लोग मेंबर हैं उस ग्रुप के बारे में कुछ बातें याद रखना बनता है, ठीक है। कई सारे और एक्सपोर्ट कंट्रोल रिजीम है, जैसे मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल, ये एमटीसीआर है, ठीक है। तो इंडिया जो है इस ग्रुप का मेंबर बना 2016 में। ऑस्ट्रेलिया जो ग्रुप है यहाँ पर, तो ये याद रखिएगा इंडिया इसका मेंबर बना 2018 में, और यहाँ पर इसके लिए इंडिया काफी लंबे समय से जद्दोजहद कर रहा है, जिसको न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप बोलते हैं। इंडिया अब तक भी इसका मेंबर नहीं बना है, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन भी आप लोगों से कई बार पूछा जाता है। यहाँ पर कहीं ना कहीं ये एक ऐसे ग्रुप है जो कि यहाँ पर जब कि ग्रुप इस कंट्री के अंदर, यहाँ पर कोई इसके अंदर कंट्री आती है तो उसका ओहदा बढ़ जाता है, ठीक है, कि हाँ यार ये उसका पार्ट है। तो एक रेस्पॉन्सिबल सिटीजन का भी टैग यहाँ से मिलता है, ये रेस्पॉन्सिबल देश का भी टैग यहाँ से मिलता है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। कुछ दिनों पहले आप लोगों ने ये सुना होगा कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी जो है वो एशिया की सेंचुरी है, पर लेकिन वो सेंचुरी एशिया की तब होगी जब इंडिया और चाइना मिलकर काम करे, पर ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है। अभी यहाँ पर बोला जा रहा है कि नेक्स्ट जो यहाँ पर अभी जो फोकस रहने वाला है वो ग्लोबल साउथ पर रहने वाला है। जब ग्लोबल साउथ शब्द यूज किया जा रहा है तो लीस्ट डेवलप कंट्री है यहाँ पर अफ्रीका, साउथ अमेरिका, इंडिया और यहाँ पर जो आसियान कंट्री है इनके ऊपर फोकस जाता है। ग्लोबल नॉर्थ में जो है वो रेफर किया जाता है USA, Canada, Europe, Russia, Australia, New Zealand, पर लेकिन ग्लोबल साउथ में यहाँ पर एशिया, अफ्रीका और साउथ अमेरिका के देश आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो कि अंडर डेवलप कंट्री हैं, पर लेकिन पॉपुलेशन इनके पास में है, मार्केट काफी लार्ज स्केल पर इनके पास में देखने को मिलेगी, यंग जनरेशन इनके पास में देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर इंडिया जो है वो एक वॉइस बन सकता है ग्लोबल साउथ रिप्रेजेंट, जो ग्लोबल साउथ है उसको रिप्रेजेंट करने वाली, इसके बारे में यहाँ पर बातें की जाती हैं। तो काफी पॉजिटिव ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि आप लोग याद रख सकते हैं। ये एक ऐसी न्यूज़ है जिसके बारे में क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। बेसिकली अर्मीनिया जो है और इंडिया के रिलेशन को अभी 30 साल पूरे हुए, तो क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। डिप्लोमेटिक रिलेशन जो है वो 1992 में यहाँ पर स्टार्ट हुए, जैसे ही अर्मीनिया इंडिपेंडेंट कंट्री बना। पहले यूएसएसआर का पार्ट हुआ करता था अर्मीनिया भी और अजरबैजान भी। इंडिया की एम्बेसी यहाँ पर येरेवन में खोली गई 1999 में। ट्रीटी फ्रेंडशिप साइन की गई दोनों के बीच में 1995 में। अर्मीनिया के द्वारा साइन किए गए अभी यहाँ पर 40 मिलियन की आर्म्स डील इंडिया के साथ में रिसेंटली अभी।
जिसमें स्वास्तिक रडार भी थी यहाँ पर। इसी के साथ में अक्टूबर 2022 में यहाँ पर साइन किया गया था अर्मीनिया के द्वारा एक्सपोर्ट मिसाइल रॉकेट एम्यूनिशन के बारे में, जिसमें पिनाका और मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर भी थे। अर्मीनिया जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खासकर अगर बात करें यूरेशियन कॉरिडोर के लिए, तो इंडिया इसके साथ में रिलेशन को काफ़ी तवज्जो दे रहा है, जिसके चलते यहाँ पर कुछ ऐसा लोगो भी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिला कि थर्टी ईयर जो दोनों के डिप्लोमेटिक रिलेशन के, तो ये एक तरीका लोगो भी यहाँ पर सामने निकल कर आया। तो पूछ लेगी किस देश के साथ में अभी रिसेंटली थर्टी ईयर जो है यहाँ पर रिलेशन के, तो ये एक काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप लोगों के लिए हो सकता है, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये जो पर्टिकुलर टॉपिक है इकोनॉमी के सेक्शन में आप लोगों को देखने को मिलते हैं। वैसे तो हम लोग इन सेक्शन को डिवाइड कर लेते हैं, पर लेकिन बहुत सारी चीज़ें ना यार आप लोगों को ओवरलैप नजर आती है, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसे मत देखो कि इकोनॉमी का ये न्यूज़ है या फिर ये पर्टिकुलर जो है न्यूज़ पर्टिकुलर उस पेपर के अंदर में आता है। टॉपिक को आप लोग देखो और टॉपिक को प्रॉपर प्रिपेयर करो, ये मत देखो कि पर्टिकुलर कौन से सेक्शन में आप लोग उसको सेट बैठ सकते हो, क्योंकि जब क्वेश्चन बनेगा ना आप लोग कई बार हैरान रह जाओगे, वो क्वेश्चन किसी और सेक्शन का था और किसी और सेक्शन में उस क्वेश्चन को पूछ लिया गया थोड़ा सा डाइवर्ट करके, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना, ओके। बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये टॉपिक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा लॉन्च किया गया है एक पायलट प्रोजेक्ट ताकि इंडिया में डिजिटल रूपी को इंप्लीमेंट किया जा सके, यानी कि डिजिटल फॉर्म में। और यहाँ पर <coughs> जो रूपी की जो डेफिनेशन होती है R U P double E, इसके यहाँ पर चेंज किया गया आर यू पी आई, तो ये आप लोग याद रखिएगा। हमारी कंट्री में ये सिस्टम जो डेवलप किया गया है National Payment Corporation of India के द्वारा यहाँ पर ये डेवलप किया गया है, जिसके तहत में यहाँ पर इंसानों को यहाँ पर बेसिकली एसएमएस ये और या क्यूआर कोड के थ्रू यहाँ पर मोबाइल फ़ोन पर ये सिस्टम जो है ई रूपी प्रोवाइड कराया जाएगा। और कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हैं कि अकाउंट में आप लोगों को पैसा देखने को मिलेगा पर हाथों में आप लोग नहीं ले पाएंगे, ठीक है। तो हाथ तो आया पर मुंह न लगा <laughs> वो वाली बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारा पैसा हर साल जो है वो फिजिकल फॉर्म में जब पैसे छापे जाते हैं उसमें काफ़ी सारा बर्बाद होता है। और इसी के साथ में बहुत सारे नोट जो हैं फटे पुराने आप लोगों ने देखा होगा अक्सर भीग जाते हैं, कहीं गल जाते हैं, कहीं ये गंदे हो जाते हैं, उसकी वजह से बहुत सारा पैसा जो रिसाइकिल होता है उसमें भी पैसा खर्च होता है। सोचो यहाँ पर जब एक बैंक में पैसा दूसरे बैंक में ट्रांसफर किया जाता है तो यहाँ पर उसको ट्रांजेक्शन करने में कितना सारा लगता होगा, एक तरीके से फ्यूल वगैरह जब उसको गड्डी में भर भर कर ले जाया जाता है तो सिक्योरिटी के भी कई सारे कंसर्न यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो ये सारा पैसा बचाया जा सकेगा और सिस्टमेटिक वे में उसका इस्तेमाल हम लोग कर पाएंगे। ये चीज़ें सामने कैसे आई, कैसे के बारे में पहले किसी ने बात की थी। देखिए 2013 में RBI के द्वारा यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पर बोला था कि वर्चुअल करेंसीज के बारे में, कि वर्चुअल करेंसी को लेकर मुद्दे आए कई सारे, हालांकि ये कोर्ट में भी मैटर पहुंचा।
सुप्रीम कोर्ट ने तो बोला था कि RBI ने जो बोला कि क्रिप्टो करेंसी वगैरह उनको इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि इस्तेमाल किया जाएगा, उनको रेगुलेट करना है ना कि उनको बैन करना है। तो वर्चुअल करेंसी के ऊपर बहुत लंबे समय से बातें चल रही हैं, खासकर जब से क्रिप्टो करेंसी जो है वो मार्केट में आई। तो आप लोग बोल सकते हैं कि क्रिप्टो करेंसी ही यहाँ पर डिजिटल करेंसी का एक तरीके से जन्मदाता है, ऐसा बोल सकते हैं। क्योंकि जब सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई साहब रेगुलेट करना है, बंद नहीं करना है, तब लोगों की समझ में आया। पुराने टाइम पर अगर आप लोग जाओगे बार्टर सिस्टम था, फिर यहाँ पर काउ को एज ए करेंसी यूज किया गया, आगे चलकर गोल्ड, फिर आगे कॉइन, फिर रुपी करेंसी, फिर कार्ड आ गए, और अभी फिलहाल आप लोगों को ऑनलाइन यहाँ पर ट्रांजेक्शन होते हुए नजर आते हैं, कहीं पर भी बैठकर कहीं पर भी पैसा आप लोग ट्रांसफर कर देते हैं। तो फिलहाल इस तरीके का फॉर्म ऑफ मनी आप लोग के सामने यहाँ पर निकल कर आ रहा है। तो ये डिजिटल फॉर्म में सारी चीज़ें आप लोगों के सामने हैं। तो इसके फायदे हैं बहुत सारे और नुकसान भी हैं। अगर सिस्टम को सिक्योर ना कर पाएँ तो फिर वांदे लग जाते हैं, ठीक है। तो हर चीज़ के फायदे और नुकसान है, देखना आप लोग है कि आप लोगों को कैसे यूटिलाइज करना है। दोस्तों ये एक ऐसा टॉपिक है जहां से आप लोगों के लिए बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन बन जाता है। मजेदार बात बताऊंगा इसके बारे में। देखिए फिलहाल के टाइम पर जब से यूएसए के द्वारा यहाँ पर हरकतें की गई है अपने डॉलर को लेकर, रसिया ने और इंडिया ने बोला है कि रूबल और रुपी में हम लोग व्यापार करेंगे। रसिया की करेंसी जो रूबल है और हमारी रुपी, उसमें व्यापार देखने को मिलेगा। अभी यहाँ पर इंडिया और मालदीव के द्वारा, तो यहाँ पर एक तरीका मॉनेटरी अथॉरिटी के द्वारा जो साइन किया गया स्वैप जो पैक्ट, यहाँ पर इसमें बोला गया कि हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अपनी कंट्री की जो ट्रेडिंग है वो अपनी लोकल करेंसी में करेंगे। इससे फायदा क्या होता है, एक तो दूसरी कंट्री के ऊपर जो डिपेंडेंसी है वो यहाँ पर कम हो जाती है, उसकी अवेलेबिलिटी होती है नहीं होती है, उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट पड़ता है करेंसी के ऊपर, वो भी कहीं ना कहीं खत्म हो जाता है। और फिलहाल का जो यहाँ पर सार्क कंट्री के साथ भी हमारा कुछ ऐसा एग्रीमेंट था जो कि यहाँ पर पिक्चर में आया था, ठीक है, तो वो भी ऑपरेशनल आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है। तो करेंसी स्वैप का मतलब ये होता है कि अपनी लोकल करेंसी का इस्तेमाल आप लोगों को करना है चीज़ों को एक दूसरे के साथ में खरीदने और बेचने में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो जाता है, एक तरीके से अपनी करेंसी की भी वैल्यू बढ़ती हुई नजर आती है। अगर आप लोग South Asia Association Region Cooperation एक ग्रुप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो याद रखिएगा स्टेब्लिश किया गया था ये बेसिकली ढाका जो चार्टर है उसके तहत में इसका ढक्कन खोला गया बांग्लादेश के अंदर में 8 दिसंबर 1985 में। अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका ये देश है इसमें। पाकिस्तान और इंडिया की वजह से यहाँ पर सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर सही नहीं चल पाती हैं, क्योंकि दोनों की जो है बेसिकली एक तरीके से ना टांग अड़ी रहती है, और पाकिस्तान चाहता है कि चाइना भी आ जाए इसमें <laughs> समझ रहे हैं आप लोग, ठीक है। तो ये कंडीशन देखने को मिलती है। तो ये कुछ इश्यू है यहाँ पर जो इसके साथ में रहते हैं जिसकी वजह से आगे नहीं बढ़ पाता, और इसीलिए इंडिया फोकस देना स्टार्ट कर चुका है किसके ऊपर, बिम्स्टेक के ऊपर। क्यों? क्योंकि इसमें पाकिस्तान है ही नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर इसको <laughs> लेकर चलेंगे हम लोग। तो बिम्स्टेक में कौन है? Nepal, India, Bhutan, Bangladesh, Myanmar, Thailand और श्रीलंका। तो ये बेसिक क्वेश्चन आप लोगों से डिफरेंस के तौर पर भी कई बार पूछ लिया जाता है, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए।
डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से स्टेट पीसीएस के अंदर पूछा जा सकता है, अगर आप लोग स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं कि कौन से राज्य में रिसेंटली अभी जीआई टैग दिए गए पांच प्रोडक्ट को। तो याद रखिएगा यहाँ पर ये जीआई टैग दिए गए केरला के अंदर में पांच प्रोडक्ट को, जैसे बीन हो गया, रेड ग्राम्स हो गया, गार्लिक, सीसम और यहाँ पर मेलन, ठीक है। तो यहाँ पर ये कई सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जिनके तमिलनाडु के अंदर नाम उनके उनके हिसाब से यहाँ पर है, लोकल नेम जो है इनके पर, लेकिन आप लोग इसके बारे में इतना आइडिया जरूर रखिएगा कि कितने प्रोडक्ट को ये टैग दिया गया है अभी रिसेंटली। जीआई टैग को आप लोग ज्योग्राफिकल इंडिकेशन बोलते हैं, जिसको हिंदी में हम लोग भौगोलिक संकेतक के नाम से भी यहाँ पर जानते हैं। तो ये दर्जा देने का मतलब है कि उस प्रोडक्ट की इंपॉर्टेंस समझी गई, लोकल एरिया में उसको रिकॉग्नाइज किया गया, तो उसकी वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। RBI के द्वारा काफ़ी बड़ी बात बोली गई रिसेंटली अभी कि हमारे देश में एनपीए यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट जो है वो अभी डाउन हो गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता था। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह भी याद रखिएगा, जो कि आप लोगों से क्वेश्चन की फॉर्म में ही पूछा जा सकता है कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी जो रिपोर्ट है वो हमारे देश में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि RBI के द्वारा प्रस्तुत की जाती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों के लिए बन जाता है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि पूछे जा सकते हैं। एनपीए का मतलब ये होता है कि जो पैसा अब वापस नहीं आएगा, बेसिकली डूब चुका है, उसका इंटरेस्ट तो इंटरेस्ट वो मूल भी नहीं मिलेगा, तो उसको बोलते हैं कि ये नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हो चुका है, तो इसको हम लोग एनपीए बोलते हैं। ओके, ये पर्टिकुलर पोर्शन जो है वो आर्ट एंड कल्चर का है, जो कि करंट अफेयर के साथ में आप लोग कनेक्ट करके देख सकते हैं, और बैकग्राउंड में आप लोगों से कई बार यहाँ से क्वेश्चन भी बन जाते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर बात की जा रही है तमिलनाडु के द्वारा काफ़ी बड़ा एफर्ट डाला गया, फ्रांस के अंदर में बोली लगाई जा रही थी यहाँ पर हमारे देश में से चुराई गई स्टेचू नटराजा की, जो कि यहाँ पर लॉर्ड जो डांस कर रहे हैं यहाँ पर नटराजा, तो चोला स्कल्पचर के थ्रू यहाँ पर इनको बनाया गया। ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसके बेसिकली जो हाथ होते हैं उनको यहाँ पर ये एक तरीके से दिखाया जाता है कि हैंड जो है एक में फायर आप लोगों को देखने को मिलेगी, लेफ्ट हैंड में आप लोगों को जेस्चर करते हुए एक मुद्रा में आप लोग यहाँ पर नजर आते हैं, जो लोअर हाथ है यहाँ पर साल्वेशन के बारे में बातें करते हैं। तो इस पूरी पिक्चर को यहाँ पर डिफाइन किया गया है कि हेयर क्या मतलब है, यहाँ पर स्नेक क्या दिखाता है, लोटस क्या दिखाता है। तो कई बार ना यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन जाते हैं कि इसका क्या मतलब होता है। तो ये कुछ ऐसी बेसिक चीज़ें हैं, अगर इसके बारे में आप लोगों को पता रहेगा तो आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो कल्चर के पॉइंट ऑफ से इसके बारे में हल्का सा आइडिया कम से कम आप लोग रखिएगा, अगर क्वेश्चन बने तो कंफ्यूजन में नहीं आना है। ये कुछ ऐसे एरिया हैं जो रिसेंटली अभी यहाँ पर न्यूज़ में थे, जैसे यहाँ पर वडनगर टाउन हो गया, मोधेरा सन टेम्पल हो गया और यहाँ पर उनाकोटी ये पर्टिकुलर एरिया हो गया। तो दो तो गुजरात से हैं और एक आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा बेसिकली त्रिपुरा से। इनको अभी यूनेस्को की जो यहाँ पर टेंटेटिव लिस्ट में डाला गया है। टेंटेटिव लिस्ट का मतलब होता है कि आगे चलकर इनको परमानेंट लिस्ट में डाला जा सकता है, इनका एनालिसिस किया जाता है, प्रॉपर रिव्यू किया जाएगा और उसके बाद में यहाँ पर देखने को मिल सकता है, ठीक है। ये यहाँ पर जो बेसिकली पुष्पावती रिवर के किनारे पर देखने को मिलेगा सन टेम्पल मोधेरा गुजरात के अंदर में। कश्मीर में इसको आप लोग मार्तंड बोलते हैं सन टेम्पल, उड़ीसा में कोणार्क के नाम से आप लोग जानते हैं। चालुक्य डायनेस्टी जो भीमा है डायनेस्टी उसके द्वारा यहाँ पर ये बनाया गया, ठीक है।
ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, काफी पुराना हिस्टोरिक टाउन है वडनगर गुजरात के अंदर में, जो कि अपनी एक सांस्कृतिक को सहेज कर रखे हुए है अब तक भी, ठीक है। इसी के साथ में अगर त्रिपुरा के बारे में बात करें तो एंशिएंट यहाँ पर शिव वर्शिप की जाती है। बेसिकली जो स्ट्रक्चर है वो दीवारों पर इस तरीके से बनी हुई है पत्थरों को उकेर कर, तो उसकी वजह से ये काफी ज्यादा न्यूज में था रिसेंटली अभी, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो आप लोग समझ सकते हैं। पिक्चर भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जो मैंने बताया ना यहाँ पर उनाकोटी, तो यहाँ पर बेसिकली जो पत्थरों को उकेर कर उनके ऊपर ये चीजें बनाई गई हैं, तो इसकी वजह से काफी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि समझिएगा, ठीक है। तो कंफ्यूजन आना नहीं है। कुछ टॉपिक आप लोगों को ज्योग्राफी के अंदर यहाँ पर देखने को मिलेंगे जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। कुछ ज्योग्राफिकल कंडीशन है जो कि आप लोगों को बताने वाला हूं, करंट में न्यूज में है तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये एक परफेक्ट स्टॉर्म जिसको बोला गया यहाँ पर फुजीवारा इफेक्ट, तो ये आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि फुजीवारा इफेक्ट का मतलब क्या है। फुजीवारा इफेक्ट बेसिकली अगर आप लोगों को एक्सप्लेन किया जाए तो आप लोगों को यहाँ पर बताया जाएगा कि दो एक जैसे यहाँ पर ट्रॉपिकल साइक्लोन जब सेम टाइम पर सेम ओशन में ये यहाँ पर लगभग उनकी जो आइज हैं उसके बीच में लगभग 1400 किलोमीटर की अगर डिस्टेंस हो यहाँ पर, तो उस टाइम पर जो फॉर्म होते हैं वो साइक्लोन उनको बेसिकली फुजीवारा इफेक्ट बोला जाता है। यानी कि एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि सेम टाइम पर सेम जैसी इंटेंसिटी इंटेंसिटी अलग ही ऊपर नीचे हो सकती है, स्पीड उनकी अलग अलग हो सकती है, पर लेकिन सेम टाइम पर यहाँ पर आप लोगों को नजर आएंगे एक जैसे डिप्रेशन वाले एरिया में, ठीक है। तो यहाँ पर फ्यूजीवारा इफेक्ट बेसिकली इसको बोला जाता है। तो ये कॉन्सेप्ट का नाम कम से कम एटलीस्ट आप लोगों को पता होना चाहिए कि अगर क्वेश्चन पूछे तो ये कॉन्सेप्ट है क्या। तो फुजीवारा इफेक्ट जो है ये यहाँ पर अभी रिसेंटली न्यूज में था, जिसके बारे में आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। ये फुजीवारा इफेक्ट जो है यहाँ पर बेसिकली एक तरीका यहाँ पर आप लोग इसको बोल सकते हैं एक मतलब एक तरीके से यहाँ पर जो एक साइक्लोन की कैटेगरी में बेसिकली हालांकि इसको रखा जा सकता है, ठीक है, जहां पर इस तरीके से इंटरेक्शन आप लोगों को देखने को मिलता है। तो ये पर्टिकुलर अगर बात पूछी जाए आप लोगों से कि इसका मतलब क्या है और क्या है, ये कुछ बेसिक चीजें, तो बस एक आइडिया कम से कम आप लोग जरूर रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है कोस्टल रेड सैंड डून्स के बारे में। तो यहाँ पर साइंटिस्ट के द्वारा अर्ज किया गया गवर्नमेंट को कि प्रोटेक्ट किया जाए यहाँ पर कोस्टल एरिया में जो रेड सैंड है, कुछ ऐसे तरीके की आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिलेगी मिट्टी। कई बार क्या होता है कि यहाँ पर कई तरीके की चीजें हम लोग स्टार्ट कर देते हैं डेवलपमेंट करना और लोकल एरिया को भूल जाते हैं कि उसकी पॉपुलैरिटी है किस चीज़ के लिए। तो यहाँ पर ईरा मट्टी, ये यहाँ पर बेसिकली दबलू, ये आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा कहाँ पर, ये पर्टिकुलर एरिया में। और ये यहाँ पर ये ज्योग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा यहाँ पर एक तरीके से जियो हेरिटेज जीरो हेरिटेज साइट के तौर पर भी डिक्लेयर किया गया था। तेरी सैंड इन तमिलनाडु आप लोगों को देखने को मिलेगा। ईरा मट्टी जो डिब्रू यहाँ पर एक तरीके से विशाखापत्तनम में, ये साइट आप लोगों को ऐसी एक श्रीलंका में भी देखने को मिलती है। तो ऐसी चीजों को प्रोटेक्ट करना जरूरी है अगर क्वेश्चन बने तो फिर, ठीक है।
सिमेरू वोल्केनो काफी ज्यादा न्यूज में था, तो ये याद रखिएगा इसके बारे में। द ग्रेट माउंटेन भी इसको यहाँ पर बोला जाता है। ये पर्टिकुलर जो लोकेशन भी आप लोगों को यहाँ पर दिखाऊंगा, आप लोगों को देखने को मिलेगी इंडोनेशिया में, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने है इंडोनेशिया, तो यहाँ पर ये निकल कर आता है। तो ईस्टर्न जावा आइलैंड जो कि टॉलेस्ट जो वोल्केनो के तौर पर आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। जो कुछ बातें अगर मैं यहाँ पर इसके बारे में बताऊं <coughs> वोल्केनो इंडिया के बारे में, तो बैरन आइलैंड अंडमान निकोबार पर एक ओनली एक्टिव वोल्केनो है। ऐसे वैसे यहाँ पर अंडमान निकोबार पे, महाराष्ट्र में, गुजरात में ये कई सारे लेवल पर आप लोगों को और देखने को मिलेगा, पर एक्टिव अगर बात करें तो ये अकेला आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा। वोल्केनो वगैरह ये फटते हैं, ये सारी चीजें आप लोग समझ सकते हैं। तो रिंग ऑफ फायर का नाम आप लोग याद रखिएगा, इसको सरकम पैसिफिक बेल्ट भी बोलते हैं। और UPSC ने जब मेंस में क्वेश्चन पूछा था तो रिंग ऑफ फायर नहीं, उसने सरकम पैसिफिक बेल्ट नाम यूज कर दिया, ठीक है। तो आप लोगों को गुमराह करने के लिए पूरा जुगाड़ रखता है UPSC. अगर आप लोग जरा से भी चूकोगे अपनी चीजों से तो तुरंत UPSC आप लोगों को धर दबोचेगा, ठीक है। डायरेक्ट यहां पर क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है साइक्लोन मांडस के बारे में, तो याद रखिएगा ये सजेस्ट किया गया था नाम यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के द्वारा। अरेबियन सी में यहाँ पर ये साइक्लोन अभी आप लोगों को रिसेंटली देखने को मिला, जिसके चलते क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। साइक्लोन जो चांस है स्टॉर्म की क्रॉस करे ओवर अरेबियन सी, ये बोला गया क्रॉस कर सकता है अरेबियन सी में, ठीक है। वैसे यहाँ पर पर्टिकुलर रीजन आप लोग यहाँ पर इसके देख सकते हैं, साइक्लोन जहां पर ये इंपैक्ट डालता हुआ नजर आया। बेसिकली ये पिक्चर यहाँ पर गलत है, ये आप लोगों को अरेबियन सी में यहाँ पर बेसिकली अपना इंपैक्ट डालता, बेसिकली जो यहाँ पर क्या कहते हैं, जो आप लोगों को इंपैक्ट डालता हुआ नजर आया, ये कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हैं कि हमारी कंट्री में जो बे ऑफ बंगाल वाला रीजन है वहां पर भी इंपैक्ट डालता हुआ नजर आया। और बात की जा रही थी क्रॉस कर सकता है अरेबियन सी के साइड में भी, तो उसकी वजह से यहाँ पर ये न्यूज में था। तो हल्का सा आइडिया कम से कम इसके बारे में रखिएगा कि लोकेशन कहाँ पर थी। और बाकी ये आप लोगों को पता ही है ह्यूरिकन कहाँ पर बोला जाता है, नॉर्थ अमेरिका में। साइक्लोन जो है हम लोग को इंडिया वाले रीजन में, टाइफून जापान, और विली विली यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया वाले रीजन में, इन्हीं के नामों को हम लोग पुकारते हैं। जो टॉपिक है यहाँ पर वैसे तो ये पॉलिटी के अंदर भी कवर किया जा सकता, पर लेकिन सोसाइटी के तहत इसको इंक्लूड कर लिया क्योंकि वुमेन के बारे में बात की जा रही थी। कुछ ऐसे टॉपिक आप लोगों को देखने को मिलेंगे। यहाँ पर ऑल वुमेन बेंच जो है वो हियर करेगी मैटर सुप्रीम कोर्ट के अंदर में, तो state of women in judiciary, तो ये आप लोगों से पूछा जा सकता है। पहले 2013 में भी यहाँ पर ऐसी बेंच आप लोगों को देखने को मिली। हमारे देश में इतनी सारी जनता है, आज तक एक single chief justice of India नहीं बनी वुमेन, तो क्या वुमेन के अंदर इतनी कैपेबिलिटी नहीं है या फिर हम लोग तैयार नहीं है यहाँ पर वुमेन को एक पैट्रियार्कल समाज में स्थान देने के लिए। कई सारे देश ऐसे हैं जहां पर <coughs> अच्छी खासी रिप्रेजेंटेशन है वुमेन की। कनाडा में सबसे ज़्यादा है 44%, जर्मनी में लगभग 43%, फ्रांस में। तो इस तरीके से देख सकते हैं वो देश है जहां पर अच्छी खासी रिप्रेजेंटेशन है। हमारे यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन आप लोगों को ओनली 8% वुमेन की देखने को मिलेगी, जो कि अभी थोड़ी बढ़ रही है। वुमेन जजेस आज की डेट में अगर आप लोग देखें यहाँ पर कुछ राज्यों के अंदर में, तो बॉम्बे, दिल्ली, मद्रास, कोलकाता, गुजरात, कुछ डेटा थोड़ा पुराना हो सकता है पर यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन के बारे में बात करें तो बॉम्बे में यहाँ पर सबसे ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिली थी, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पर अगर आप लोग चीजें देखोगे, ये मैंने आप लोगों को बता दिया कि कहाँ कहाँ पर रिप्रेजेंटेशन है, तो हम लोग को भी काम करना चाहिए अपने देश के अंदर में ताकि वुमेन की रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाया जा सके, ठीक है। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन है, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए।
तो दोस्तों ये था पूरा वीडियो, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। और बताइए हमारे देश में अगर सुप्रीम कोर्ट में टोटल कितने जज हैं आज के डेट में देखा जाए। वीडियो कैसी लगी? इतनी सारी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, मैं आप लोगों को समझ सकता हूँ भावनाएं, सारी चीज़ें रटने बैठोगे तो कुछ याद नहीं होने वाला है। पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा टेलीग्राम पर, जाकर इसको डाउनलोड कर लेना। और इसी के साथ में सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि इन चीज़ों को टाइम टू टाइम आप लोग रिवाइज करते रहना, अगर रियलिटी में चाहते हो कि एग्जाम में इनको याद रखो, ठीक है। वीडियो थोड़ा सा पहले आराम से सुनना, फिर फास्ट पेस पर लगाकर थोड़ी वीडियो रिविजन कर सकते हो, और एक दो बार पीडीएफ के थ्रू आप लोग होकर गुजर जाना तो सारी चीज़ें लंबे समय तक याद रख पाओगे। और बेक एक छोटी सी बात बोलना चाहूँगा, अगर रेगुलर वीडियो आप लोग देख रहे हो ना तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी आसान हो जाती है, जो कि आप लोग रेगुलर वीडियो अगर फॉलो करते हो तो वो वीडियो फॉलो करो, ये वीडियो देखने में भी आप लोगों का मजा आएगा। तो मैं आशा करता हूँ आप लोगों ने चीज़ों को अच्छे से एंजॉय किया। कोई भी दिक्कत परेशानी हो तो बताना, उसको दूर किया जाएगा। नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ, तब तक अपना ध्यान रखिए और पुरानी वीडियो भी रिवाइज कर लेना। बेसिकली इस पूरे साल की वीडियो है आप लोगों के सामने मंथली बेसिस पर जो आप लोगों के सामने प्रोवाइड कराई गई है। तो ये था लेक्चर, फीडबैक जरूर देना जैसा भी लेक्चर लगता है। तो बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।